हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत बढ़िया रहोगे। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का GST रिवीजन सीरीज के अंदर। दोस्तों आज के इस सेशन के अंदर हम लोग रिवाइज करने वाले हैं हमारा reverse charge mechanism, tax invoice. Tax invoice में स्पेशली हम जो रिवाइज करेंगे वो रिवाइज करेंगे ई वे बिल और पेमेंट ऑफ टैक्स, राइट। ये तीनों टॉपिक्स हम लोग करेंगे और बहुत अच्छे तरीके से करेंगे सो that कि आप लोग को सारा का सारा चीजें रिकॉल हो जाए जो भी आपने क्लास के अंदर पढ़ा हुआ था। तो without wasting any time let's start with the revision. Let's start with the revision. Charge of GST. Charge of GST में दो चीजें आती हैं, एक आता है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म और एक आता है composition scheme. Section 9 and section number 10। Section number 10 composition scheme हमने कवर अप किया हुआ है। हमें रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म पढ़ना है। रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के लिए हमारे पास सेक्शन लगता है सेक्शन 9(3। सेक्शन 9(3 कहता है कि गवर्नमेंट के पास पावर है, वो कुछ सप्लाईज को नोटिफाई कर सकती है जिनके ऊपर टैक्स रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में रिसिपिएंट से कलेक्ट करा जाएगा। तो आपको पता है दो मैकेनिज्म होते हैं, एक होता है फॉरवर्ड चार्ज जिसमें हम सप्लायर से टैक्स रिकवर करते हैं और सप्लायर के पास पावर होती है कि वो अपने रिसिपिएंट से टैक्स का पैसा रिकवर करके गवर्नमेंट के पास जमा करेगा। This is forward charge. और रिवर्स चार्ज में क्या होता है कि जो सप्लायर होता है वो रिसिपिएंट से केवल अपनी सप्लाई का पैसा रिकवर करता है और रिसिपिएंट को उस सप्लाई पे जो टैक्स है वो डायरेक्टली गवर्नमेंट के पास जमा कराना होता है, इसलिए इसको रिवर्स चार्ज बोलते हैं। फॉरवर्ड चार्ज में रिसिपिएंट GST का पैसा सप्लायर को देता है और सप्लायर गवर्नमेंट के पास जमा कराता है। रिवर्स चार्ज में रिसिपिएंट डायरेक्टली पैसा क्या करता है, गवर्नमेंट के पास जमा करवाता है। नॉर्मली बाय डिफॉल्ट GST के अंदर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म ही लगता है, लेकिन कुछ नोटिफाइड सप्लाईज हैं उनके ऊपर हमारे पास रिवर्स चार्ज लगता है। अब सर सर्विसेज के ऊपर भी रिवर्स चार्ज लगता है और गुड्स के ऊपर भी रिवर्स चार्ज लगता है। गुड्स का रिवर्स चार्ज हमारे सिलेबस में नहीं है, हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ सर्विसेज का रिवर्स चार्ज इंपॉर्टेंट है, तो हम इसको अच्छे से करेंगे। सर यहां पर आपके लिए एक तरीके से समझने के लिए कुछ खास है नहीं, एक तरीके का कंप्लायंस बेस्ड चैप्टर है, थोड़ा सा रट्टाफिकेशन करना पड़ेगा कि भाई कौन सा सिनेरियो है जहां पर रिवर्स चार्ज लगता है। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आता है तो परेशान होने वाली कोई बात निकल कर नहीं आती है। चलिए शुरू करते हैं सर बात करना reverse charge. Reverse charge section 298 में डिफाइंड है, ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया कि रिवर्स चार्ज क्या होता है। अब हम बात करते हैं रिवर्स चार्ज ऑन सर्विसेज की। रिवर्स चार्ज ऑन सर्विसेज की सबसे पहली जो सर्विस यहां पर हम कवर करने वाले हैं वो है स्पॉन्सरशिप की सर्विस। स्पॉन्सरशिप की सर्विस क्या होती है कि सर जो सप्लायर होता है वो वो स्पॉन्सरशिप की सर्विसेज देता है, वो ब्रांड प्रमोशन करता है। जैसे कपिल शर्मा है, कपिल शर्मा जब अपने शो पर आते हैं तो सबसे पहले अपने ब्रांड्स का नाम लेते हैं जिन्होंने उनके शो को स्पॉन्सर किया है। तो यहां पर कपिल शर्मा उन ब्रांड्स को सर्विस दे रहे हैं, उनके ब्रांड्स का प्रमोशन कर रहे हैं। तो जो व्यक्ति स्पॉन्सरशिप रिसीव करता है, जो स्पॉन्सरशिप का पैसा रिसीव करता है वो सप्लायर होता है, और जो स्पॉन्सरशिप का पैसा देता है वो रिसिपिएंट होता है। जिसने पैसा दिया है उसके ब्रांड का प्रमोशन होता है, राइट। तो जैसे मान लो मैं सप्लायर हूं, मैं कपिल शर्मा हूं, मैं तो जसमीत हूं, पर कोई बात नहीं, तो मान लो कि मैं कपिल शर्मा हूं, मैं कपिल शर्मा हूं, मैं अपने शो पर आया और मैं बोलता हूं this show is presented by Ching Chinese, Lava phone, Hero, फलाना ढिमका, ये वो। तो जब मैंने नाम लिया इन ब्रांड्स का तो इनका प्रमोशन हुआ, पूरे नेशनल टीवी पर मैंने आके प्रमोशन किया, लाखों करोड़ों की जनता ये शो देखती है और उन सबको इस ब्रांड के बारे में पता लग रहा है, राइट। तो यहां पर स्पॉन्सरशिप की सर्विस कपिल शर्मा दे रहे हैं अपने जो ब्रांड्स हैं जिन्होंने पैसा दिया है स्पॉन्सरशिप का। तो कहता है कि सर्विस प्रोवाइडर कोई भी व्यक्ति हो सकता है, सर्विस प्रोवाइडर कोई भी व्यक्ति हो सकता है, मतलब वो इंडिविजुअल हो सकता है, वो कंपनी हो सकता है, वो पार्टनरशिप फर्म हो सकता है। लेकिन रिवर्स चार्ज हम तभी लगाएंगे जब रिसिपिएंट कौन होगा, बॉडी कॉर्पोरेट होगा या पार्टनरशिप फर्म होगा। मतलब अगर मैंने स्पॉन्सरशिप की सर्विसेज दी, मैंने अगर स्पॉन्सरशिप की सर्विसेज दी किसी इंडिविजुअल को तो रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा, फॉरवर्ड चार्ज लगेगा। मैंने स्पॉन्सरशिप की सर्विसेज दी किसी एचयूएफ को, तो यहां पर क्या होगा सर, यहां पे फॉरवर्ड चार्ज लगेगा। मैंने स्पॉन्सरशिप की सर्विसेज दी किसी एनजीओ को, किसी चैरिटेबल इंस्टीट्यूट को, तो वहां पर रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन अगर मैंने बॉडी कॉर्पोरेट को दी, मैंने पार्टनरशिप फर्म को दी, तो वहां पर क्या हो जाएगा, रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल हो जाएगा। यानी कि ये बॉडी कॉर्पोरेट और पार्टनरशिप फर्म रिवर्स चार्ज के अंदर स्पॉन्सरशिप सर्विसेज पे GST गवर्नमेंट को पे करेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट आता है गुड्स ट्रांसपोर्टेशन, जीटीए की सर्विस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली क्या होता है सर, नॉर्मली जो जीटीए की सर्विसेज होती है वो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में आती है। नॉर्मली जीटीए की सर्विसेज क्या होती है, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में आती है, और जो रिसिपिएंट होता है सर्विस का उसे क्या करना पड़ता है, टैक्स पे करना पड़ता है। अब अगर जीटीए ने अपनी सर्विस दी है किसी फैक्ट्री को, तो वो फैक्ट्री रिवर्स चार्ज में GST पे करेगी। जीटीए ने सर्विस दी है किसी सोसाइटी को, तो वो सोसाइटी रिवर्स चार्ज में GST पे करेगी। सर जीटीए ने सर्विस दी है किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को, तो वो कोऑपरेटिव सोसाइटी रिवर्स चार्ज में GST पे करेगी। एक बात समझना, सोसाइटीज का रजिस्ट्रेशन सोसाइटीज एक्ट में होना चाहिए, कोऑपरेटिव सोसाइटी किसी भी एक्ट में रजिस्टर्ड होनी चाहिए, या फिर जीटीए ने सर्विस दी है किसी ऐसे व्यक्ति को जो GST में रजिस्टर्ड है, मतलब GST में रजिस्टर्ड कोई इंडिविजुअल है, कोई एचयूएफ है, कोई एओपी है, कोई बीओआई है, कोई भी है, कोई भी व्यक्ति जो GST में रजिस्टर्ड है, अगर उसको जीटीए ने सर्विस दी तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म पे यहां पर क्या लग जाएगा, आपका रिसिपिएंट टैक्स पे करेगा।
सर किसी बॉडी कॉर्पोरेट को सर्विस दी, किसी पार्टनरशिप फर्म एओपी बीओआई को सर्विस दी, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को सर्विसेज दी, तो इस केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में ये लोग टैक्स पे करेंगे। तो अगर जीटीए ने किसी फैक्ट्री को सर्विसेज दी, किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को सर्विसेज दी, किसी भी रजिस्टर्ड पर्सन अंडर GST को सर्विसेज दी, किसी फैक्ट्री को सर्विसेज दी, किसी बॉडी कॉर्पोरेट को सर्विस दी, पार्टनरशिप फर्म एओपी बीओआई को सर्विस दी, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को दी, तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंदर ये लोग क्या करेंगे, GST पे करेंगे। सर रिसिपिएंट कौन होगा? कंसाइनर, <clears throat> कंसाइनर रिसिपिएंट माना जाएगा, कंसाइनर रिसिपिएंट माना जाएगा कि कंसाइनी रिसिपिएंट माना जाएगा? ये इंपॉर्टेंट है ना। रिसिपिएंट किसको मानोगे? कंसाइनर को रिसिपिएंट मानोगे ऑफ द जीटीए सर्विस कि कंसाइनी को रिसिपिएंट मानोगे ऑफ द जीटीए सर्विस? तो एक्ट कहता है कि हम रिसिपिएंट उसको मानेंगे, हम रिसिपिएंट उसको मानेंगे जिसको, जिसको फ्रेट पे करना है, जिसको फ्रेट पे करना है। अगर फ्रेट का पेमेंट, अगर फ्रेट का पेमेंट कंसाइनर को करना है तो रिसिपिएंट कंसाइनर है, कंसाइनर को रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में GST पे करना पड़ेगा। अगर जीटीए का फ्रेट कंसाइनी को पे करना है तो कंसाइनी रिसिपिएंट है और कंसाइनी रिवर्स चार्ज में क्या करेगा, GST पे करेगा। तो whosoever is liable to pay freight is the recipient of service. Whosoever is liable to pay freight is a recipient of service, and if recipient is this person and the recipient is factory, society, cooperative society, registered person under GST, body corporate, partnership firm, casual taxable person. If the recipient is this person, then reverse charge will be applicable and they have to pay GST under the reverse charge to the government. लेकिन, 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 लेकिन कह रहा है कि रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म एप्लीकेबल नहीं होगा, कोई भी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म एप्लीकेबल नहीं होगा अगर जीटीए ने सर्विस दी है किसी भी डिपार्टमेंट को, किसी भी एस्टेब्लिशमेंट को, और वो डिपार्टमेंट एस्टेब्लिशमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का है, स्टेट गवर्नमेंट का है, यूनियन टेरिटरी का है, यहां पे रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। तो क्या सर फॉरवर्ड चार्ज लगेगा? नहीं, एग्जेम्पशन पढ़ाई थी मैंने आपको। अगर, अगर जीटीए ने, अगर जीटीए ने किसी डिपार्टमेंट और एस्टेब्लिशमेंट को सर्विस दी है जो कि गवर्नमेंट की है, लोकल अथॉरिटी की है, तो वहां पे GST लगती ही नहीं है। अगर लोकल अथॉरिटी को सर्विसेज दी है जीटीए ने, लोकल अथॉरिटी को सर्विसेज दी है जीटीए ने, तो वो सर्विस भी आपकी क्या चलती है, वो सर्विस भी आपकी एग्जेम्प्ट रहती है। इसके बाद जीटीए ने किसी गवर्नमेंटल एजेंसी को सर्विस दी है जिसने GST में रजिस्ट्रेशन लिया है केवल और केवल टीडीएस काटने के लिए, केवल और केवल टीडीएस काटने के लिए, तो यहां पर भी आपका जीटीए का सर्विस क्या होता है, एग्जेम्प्ट होता है। तो जीटीए ने अगर सर्विसेज प्रोवाइड करी है किसी डिपार्टमेंट को, एस्टेब्लिशमेंट को, <clears throat> जो कि किसी सीजी, एसजी और यूनियन टेरिटरी की है, तो वहां पर आपका GST एग्जेम्प्ट है। जीटीए ने लोकल अथॉरिटी को सर्विसेज दी है, GST एग्जेम्प्ट है। जीटीए ने ऐसी गवर्नमेंटल एजेंसी को सर्विस दी है जिसने GST में रजिस्ट्रेशन लिया है केवल और केवल टीडीएस काटने के लिए सेक्शन 51 के अंदर, तो वहां पर भी GST आपका एग्जेम्प्ट है। अगर जीटीए ने किसी अनरजिस्टर्ड व्यक्ति को, जीटीए ने किसी अनरजिस्टर्ड व्यक्ति को सर्विसेज दी है, देन ऑल्सो आपकी जीटीए की सर्विसेज एग्जेम्प्ट है। ये पॉइंट हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ है एग्जेम्पशन में। जैसे मान लीजिए मुझे अपना घर शिफ्ट कर रहा हूं मैं, मैं नोएडा से जा रहा हूं पुणे, मैं नोएडा से जा रहा हूं पुणे, तो मैंने क्या किया, अपने घर का जो सामान है, अपना जो बेड है, अपना एसी है, अपना फ्रिज है, फर्नीचर है, डाइनिंग टेबल है, जितना भी मेरा घर का सामान है उसे मैं उसे मैं नोएडा से शिफ्ट कर रहा हूं किधर, पुणे में, राइट। तो ये मेरी पर्सनल पर्सनल सामान मेरा शिफ्ट हो रहा है, तो इस केस में मेरी सर्विसेज क्या हो जाएंगी, जीटीए की एग्जेम्प्ट हो जाएंगी। लेकिन अगर मैं ऑफिस का सामान शिफ्ट करवाता हूं, अगर मैं ऑफिस का सामान शिफ्ट कराता हूं, अपना स्टूडियो शिफ्ट करा रहा हूं फ्रॉम नोएडा टू पुणे, तो अब मैं रजिस्टर्ड व्यक्ति हूं, तो यहां पर रिवर्स चार्ज लग जाएगा। जीटीए की सर्विसेज पे मुझे क्या करना पड़ेगा, टैक्स पे करना पड़ेगा। तो घर का सामान अगर शिफ्ट हो रहा है, पर्सनल सामान शिफ्ट हो रहा है, तो एग्जेम्प्ट हो गई। लेकिन अगर ऑफिस का सामान शिफ्ट हो रहा है तो ये सर्विस क्या हो जाएगी, टैक्सेबल हो जाएगी। तो नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली आपके पास नॉर्मली आपके पास जीटीए की जो सर्विस होती है, नॉर्मली जो आपके पास जीटीए की सर्विस होती है वो रिवर्स चार्ज में आती है, और रिवर्स चार्ज में जो रिसिपिएंट होता है वो GST पे करता है, और रिवर्स चार्ज में जो GST का रेट होता है वो होता है फाइव परसेंट, वो रेट होता है फाइव परसेंट। लेकिन अगर जीटीए चाहे, जीटीए चाहे, जीटीए की मर्जी है, ऑप्शन है जीटीए के पास, जीटीए चाहे तो वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स खुद पे कर सकता है। जीटीए चाहे तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में खुद टैक्स पे कर सकता है। जीटीए खुद को रजिस्टर्ड करा ले GST के अंदर और वो फॉरवर्ड चार्ज में GST पे करे। नॉर्मली क्या है, नॉर्मली जीटीए की सर्विसेज रिवर्स चार्ज में आती है या तो एग्जेम्प्ट है। नॉर्मली जीटीए की सर्विसेज या तो रिवर्स चार्ज में है या तो एग्जेम्प्ट है, ठीक है, ये नॉर्मल प्रोसीजर है। लेकिन अगर जीटीए अपने आप को रजिस्टर करा लेता है तो जीटीए के पास एक ऑप्शन है कि वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में भी टैक्स दे सकता है। अब यहां पर भी दो GST के रेट लगते हैं। अगर हमारा जीटीए लिमिटेड आईटीसी लेता है तो उस केस में उस केस में GST का रेट पांच परसेंट लगता है। लिमिटेड आईटीसी का मतलब क्या है, एक तरीके से मानो जीटीए केवल इनपुट जीटीए की सर्विसेज पे आईटीसी लेगा और किसी पे आईटीसी नहीं लेगा।
अगर जीटीए अपना आईटीसी रिस्ट्रिक्ट कर रहा है तो पांच परसेंट का GST रेट लगेगा और फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में GST जीटीए पे करेगा। लेकिन अगर जीटीए अपना आईटीसी रिस्ट्रिक्ट करना नहीं चाहता, वो हर एक चीज का आईटीसी लेना चाहता है, वो जो भी इनपुट में सर्विसेज ले रहा है, जो भी इनपुट में गुड्स ले रहा है, उसका वो आईटीसी लेना चाहता है, तो फिर उसके ऊपर बारह परसेंट का रेट एप्लीकेबल होता है। तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में दो रेट लगेंगे, या तो बारह या तो पांच। पांच कब लगेगा? जब सर जीटीए अपना आईटीसी रिस्ट्रिक्ट कर रहा है। अगर जीटीए आईटीसी रिस्ट्रिक्ट कर रहा है तो पांच परसेंट के रेट से वो सामने वाले व्यक्ति से GST कलेक्ट करके गवर्नमेंट को दे देगा। लेकिन अगर जीटीए अपना आईटीसी रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा तो सामने वाले बंदे से वो बारह परसेंट का GST कलेक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट कर देगा। तो जीटीए के पास ऑप्शन है, चाहे तो वो रिवर्स चार्ज में जाए, चाहे तो वो फॉरवर्ड चार्ज के अंदर आ जाए। ठीक है मालिक, ये हो गई जीटीए की सर्विसेज कंप्लीट। अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग <clears throat> बात करते हैं हम लोग renting of immovable property. Renting of immovable property, अगर आपकी government, central government, state government, union territory, local authority, अगर ये रेंटिंग कर रही है, ये कोई ये कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी रेंट पे दे रही है, कोई लैंड बिल्डिंग किराए पर दे रही है, तो इस केस में रिवर्स चार्ज लगेगा अगर रिसिपिएंट रजिस्टर्ड है तो। अगर रिसिपिएंट एक बिजनेस एंटिटी है और वो रजिस्टर्ड है, वो रजिस्टर्ड है, अगर रिसिपिएंट रजिस्टर्ड है अंडर GST, तो उस केस में रिसिपिएंट को क्या करना पड़ेगा? रिसिपिएंट को रिसिपिएंट को रिसिपिएंट को रिवर्स चार्ज में टैक्स देना पड़ेगा। एक इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं यहां पर, राज की बात है, किसी को बताना नहीं, तुम्हारे और मेरे बीच की है ये बात, इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं। मुझे इस रजिस्टर्ड पर्सन का प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर नहीं देखना, मुझे इसके प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर नहीं देखना। प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर रिलेवेंट नहीं है। क्या रिलेवेंट है? रिलेवेंट है कि वो व्यक्ति GST में रजिस्टर्ड है कि नहीं। क्या रिलेवेंट है? वो व्यक्ति GST में रजिस्टर्ड है कि नहीं। जैसे मैं GST में रजिस्टर्ड हूं, मैं GST में रजिस्टर्ड हूं और मैंने गवर्नमेंट से कोई लैंड ले लिया किराए पर। सर आप उस लैंड पे क्या करोगे? बेटा मैं टेलीकम्युनिकेशन की सर्विसेज देता हूं, मैं उस लैंड पे टेलीकम्युनिकेशन टावर लगाऊंगा, मैं गवर्नमेंट को उसका रेंट दूंगा, उस लैंड पे मैं टेलीकम्युनिकेशन टावर लगाऊंगा। तो इस केस में अगर मैं रजिस्टर्ड हूं तो जो भी रेंट मैं गवर्नमेंट को पे कर रहा हूं, इस पर रिवर्स चार्ज के अंदर मुझे गवर्नमेंट को GST पे करनी पड़ेगी। मेरा पिछले साल का टर्नओवर पांच लाख था, दस लाख था, बीस लाख था, पच्चीस लाख था, कितना था, कोई फर्क नहीं पड़ता। प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर मैटर नहीं करता, मैटर क्या करता है कि मैं रजिस्टर्ड हूं कि नहीं।
अब जब हम यहां पर गवर्नमेंट की बात करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करते हैं, स्टेट गवर्नमेंट की बात करते हैं, लोकल अथॉरिटी की बात करते हैं, यूनियन टेरिटरी की बात करते हैं, तो इसके अंदर पार्लियामेंट भी इंक्लूड होता है, इसके अंदर स्टेट लेजिस्लेचर भी इंक्लूड होता है, इसके अंदर आपके कोर्ट और ट्रिब्यूनल भी इंक्लूड होते हैं, इसको याद रखना। तो मतलब अगर पार्लियामेंट ने, स्टेट असेंबली ने, स्टेट लेजिस्लेचर ने, कोर्ट ने, ट्रिब्यूनल ने अगर इमूवेबल प्रॉपर्टी की रेंटिंग करी है किसी रजिस्टर्ड व्यक्ति को, तो वहां पर भी रिवर्स चार्ज लगेगा। तो यहां पर अपन इंक्लूड करके चलेंगे पार्लियामेंट को, स्टेट लेजिस्लेचर को, कोर्ट को और ट्रिब्यूनल को। इसके बाद अगला पॉइंट आता है services by way of renting of residential dwelling to a registered person. Normally क्या होता है सर, नॉर्मली पहले ऐसा होता था कि अगर आप रेसिडेंशियल बिल्डिंग रेसिडेंशियल पर्पस के लिए let out करते थे तो ये एग्जेम्प्ट हुआ करती थी। रेसिडेंशियल बिल्डिंग अगर रेसिडेंशियल पर्पस के लिए let out हुआ करती थी तो ये एग्जेम्प्ट हुआ करती थी। अब यहां पर चेंज आ गया है। रेसिडेंशियल बिल्डिंग अगर रेसिडेंशियल पर्पस के लिए let out होती है किसी अनरजिस्टर्ड व्यक्ति को तो ये आपकी एग्जेम्प्ट रहती है। लेकिन अगर रेसिडेंशियल बिल्डिंग रेसिडेंशियल पर्पस के लिए let out होती है किसी रजिस्टर्ड व्यक्ति को, तो उस केस में आपका रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म एप्लीकेबल होता है और जो रजिस्टर्ड व्यक्ति होता है उसे यहां पर क्या करना पड़ता है, GST पे करना पड़ता है। सर अगर हमने कमर्शियल बिल्डिंग let out करी है, अगर आपने कमर्शियल बिल्डिंग let out करी है किसी अनरजिस्टर्ड व्यक्ति को या फिर किसी रजिस्टर्ड व्यक्ति को, तो ये आपकी टैक्सेबल होती है और यहां पे फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगता है। रेसिडेंशियल बिल्डिंग रेसिडेंशियल पर्पस के लिए let out हो रही है अनरजिस्टर्ड व्यक्ति को तो एग्जेम्प्ट है। रेसिडेंशियल बिल्डिंग रेसिडेंशियल पर्पस के लिए let out हो रही है किसी रजिस्टर्ड व्यक्ति को तो रिवर्स चार्ज में टैक्सेबल है। कमर्शियल बिल्डिंग अगर let out हो रही है किसी अनरजिस्टर्ड को या फिर रजिस्टर्ड को तो टैक्सेबल है अंडर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म। इसके बाद अगली सर्विस निकल कर आती है service by the director. Director किसी कंपनी को सर्विसेज देता है तो वो कंपनी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म पे टैक्स पे करेगी GST का। अब अगर डायरेक्टर कंपनी का एम्प्लॉय है और डायरेक्टर को सैलरी मिल रही है जिसपे सेक्शन 192 के अंदर टीडीएस कट रहा है, तो भाई सैलरी के ऊपर GST नहीं लगती। तो अगर हमने डायरेक्टर को जो रेम्यूनरेशन दी है, हमने जो डायरेक्टर को रेम्यूनरेशन दी है उस पे अगर टीडीएस सेक्शन 192 पे कटता है तो इसके ऊपर GST ही अट्रैक्ट नहीं होता, और अगर इसके ऊपर GST ही अट्रैक्ट नहीं होता तो रिवर्स चार्ज की बात ही नहीं आएगी। लेकिन अगर हमने डायरेक्टर को सिटिंग फीस दी है, डायरेक्टर को बोर्ड मीटिंग्स अटेंड करने के लिए हमने उसको सिटिंग फीस दी है, उस सिटिंग फीस के ऊपर आपका टीडीएस कटता है अंडर सेक्शन 194J, उसके ऊपर टीडीएस कटता है अंडर सेक्शन 194J। तो आपने जो आपने जो उसको सिटिंग फीस दी है वो उसकी प्रोफेशनल फीस है, वो उसकी प्रोफेशनल फीस है, ठीक है, वो उसकी प्रोफेशनल फीस है, उस प्रोफेशनल फीस के ऊपर GST लगती है और यहां पर GST रिवर्स चार्ज पे लगेगी और जो कंपनी है उसे क्या करना पड़ेगा, रिवर्स चार्ज के अंदर GST पे करके चलना पड़ेगा। तो डायरेक्टर को अगर कंपनी सैलरी दे रही है, क्योंकि डायरेक्टर फुल टाइम एम्प्लॉय भी है ऑर्गेनाइजेशन का, उसको जो सैलरी मिल रही है उस पर 192 पे टीडीएस कटता है, उसके ऊपर आपका रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि GST नहीं लगती है। लेकिन अगर प्रोफेशनल फीस दी जा रही है फॉर द बोर्ड मीटिंग्स, तो उस केस में 194 जे में टीडीएस कटता है और वो GST के एम्बिट में आता है और वहां पे रिवर्स चार्ज के अंदर कंपनी जो होगी वो टैक्स पे करके चलेगी। अगर इंश्योरेंस एजेंट किसी इंश्योरेंस कंपनी को सर्विसेज दे रहा है, क्लाइंट लेकर आ रहा है उसके पास, तो इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस एजेंट को कमीशन देती है। उस कमीशन के ऊपर एजेंट GST पे नहीं करेगा, उस कमीशन के ऊपर कंपनी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के ऊपर आपका GST पे करके चलेगी। इसी के तरीके से आपके पास आता है रिकवरी एजेंट की सर्विस। अगर रिकवरी एजेंट किसी बैंकिंग कंपनी को, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को या फिर किसी एनबीएफसी को सर्विसेज दे रहा है, रिकवरी एजेंट किसी बैंकिंग कंपनी को, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, किसी एनबीएफसी को सर्विसेज दे रहा है, किस बात की? इस बात की कि सर उनके लोन का पैसा रिकवर नहीं हो रहा था, वो रिकवरी एजेंट उस लोन के पैसे को रिकवर करके दे रहा है। तो ऐसे केस में भी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। रिकवरी एजेंट यहां पर टैक्स पे नहीं करेगा गवर्नमेंट को, वो बैंकिंग कंपनी, वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, वो एनबीएफसी क्या करेगी, गवर्नमेंट को टैक्स पे करेगी। अगर आप एक म्यूजिक कंपोजर हो, अगर आप एक फोटोग्राफर हो, आप एक आर्टिस्ट हो, ठीक है, आप एक म्यूजिक कंपोजर हो, लेट से आपने कोई गाना गाया और गाना गा के आपने टी सीरीज को राइट दे दिया कि भाई आप ये गाना जो है, आप ये जो गाना है वो यूट्यूब पे, स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप इसको डाल दो। स्पॉटिफाई पे डल गया, यूट्यूब म्यूजिक पे डल गया, अमेजन म्यूजिक पे डल गया और जितनी भी आपकी स्ट्रीमिंग ऐप्स हैं उनके ऊपर डल गया गाना, यूट्यूब पे डल गया गाना। अब यहां पर क्या होगा, स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स उस कंपनी को, टी सीरीज को पेमेंट करेंगे और टी सीरीज क्या करेगी, उसमें से रॉयल्टी जो सिंगर है, जो कंपोजर है, जो लिरिसिस्ट है, उसको क्या करेगी, उसको ये रॉयल्टी पे करेगी। तो सर यहां पर जो म्यूजिक कंपनी है, जो प्रोड्यूसर है, वो रॉयल्टी अगर पे कर रहा है किसी म्यूजिशियन को, किसी सिंगर को, किसी लिरिसिस्ट को, ठीक है, किसी भी किसी भी म्यूजिक कंपोजर को, तो उस रॉयल्टी के ऊपर रिवर्स चार्ज लगेगा और वो जो म्यूजिक कंपनी है, वो जो प्रोड्यूसर है, वो रिवर्स चार्ज में क्या करेगा, GST गवर्नमेंट को पे करके चलेगा। इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है सर, अगला पॉइंट आता है ऑथर्स के लिए। अगला पॉइंट आता है ऑथर्स के लिए। नॉर्मली अगर ऑथर ने कोई किताब लिखी है और उसको पब्लिश करने का कॉपीराइट, उसको पब्लिश करने का कॉपीराइट लेट से उसने किसी पब्लिशिंग हाउस को दे दिया। लेट से मैंने कोई किताब लिखी और मैंने उस किताब को पब्लिश करने का राइट एक X Y Z publishing house को दे दिया। तो पब्लिशिंग हाउस क्या करेगा सर, जब वो किताब बेचेगा वहां से जो भी पैसा कमाएगा उसमें से रॉयल्टी मुझको देगा। इस रॉयल्टी पे रिवर्स चार्ज लगता है, यानी कि जो पब्लिशिंग हाउस है उन्हें क्या करना पड़ेगा, रिवर्स चार्ज के अंदर GST गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा।
लेकिन यहां पर सरकार ने ऑथर को भी ऑप्शन दिया है कि ऑथर चाहे तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म पे GST पे कर सकता है। जैसे जीटीए वालों को ऑप्शन दिया था कि आप रजिस्ट्रेशन ले लो और फॉरवर्ड चार्ज में GST पे कर दो रिवर्स चार्ज की जगह पर, वैसे ही ऑथर को ऑप्शन दिया गया है कि आपने जो भी रॉयल्टी कमाई है बुक का कॉपीराइट किसी पब्लिशिंग हाउस को देकर, तो उस रॉयल्टी पे आप चाहो तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म पे टैक्स दे सकते हो। ऐसा क्यों? क्योंकि जो नए नए ऑथर्स होते हैं उनके लिए पब्लिशिंग हाउस पेन लेने को राजी नहीं होते। वो कहते हैं एक तो हम तुम्हारी किताब भी छापें और तुम्हारे लिए हम रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में GST भी पे करें, नहीं, ऐसा नहीं हो पाएगा। तो जो नए नए ऑथर्स हैं उनको प्रमोट करने के लिए, उनको उनको एक प्लेटफॉर्म मिले, उसके लिए सरकार ने ऑप्शन निकाल दिया कि भाई चलो एक काम करो, हम तुमको ऑप्शन देते हैं कि तुम फॉरवर्ड चार्ज में टैक्स पे कर दो। तो ऑथर अगर ऑथर अगर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स देना चाहता है तो ऑथर को सबसे पहले GST में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, GST में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा और उसे इनवॉइस रेस करनी पड़ेगी अपने पब्लिशिंग हाउस को रॉयल्टी के अमाउंट का, और इनवॉइस पे वो डिक्लेरेशन डालेगा कि वो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म पे टैक्सेस पे कर रहा है। तो जैसे मैंने मैंने फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म पे करने के लिए GST में रजिस्ट्रेशन ले लिया, तो जब मैं X Y Z publishing house को इनवॉइस रेस करूंगा अपने रॉयल्टी के पेमेंट के लिए, तो उस इनवॉइस पे एक डिक्लेरेशन डाल दूंगा that author has undertaken the responsibility to pay GST under the forward charge mechanism. अब मैंने जो ये ऑप्शन लिया है एफसीएम में टैक्स पे करने का, ये मुझे एक साल तक एक साल तक एक्सरसाइज करना है। तो आज मान लो एक अक्टूबर है, तो एक अक्टूबर 2023 से लेकर एक अक्टूबर 2024 तक मुझे ये ऑप्शन कैरी ऑन करना पड़ेगा। एक साल तक मुझे इस ऑप्शन के साथ रहना पड़ेगा। अगर आज मैंने एफसीएम ऑप्ट करा तो मुझे एक साल तक एफसीएम के अंदर ही इस रॉयल्टी पे GST गवर्नमेंट को देनी पड़ेगी। एक साल के बाद मैं अपना ऑप्शन रिवर्स कर सकता हूं और रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में जा सकता हूं। He has under uh, he has taken the registration under the CGST Act and filed a declaration in the form that he exercised the option to pay GST on the said services under the forward charge. आपको एक डिक्लेरेशन फाइल करनी पड़ेगी कि आप ऑप्ट कर रहे हो फॉरवर्ड चार्ज में GST पे करने के लिए और आप ये ऑप्शन विड्रॉ नहीं कर सकते एक साल तक। जब से आपने ये ऑप्शन एक्सरसाइज किया है वहां से एक साल तक आप इसे विड्रॉ नहीं कर सकते। इसके अलावा आप जो इनवॉइस रेज करोगे उसमें डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी। He makes a declaration on the invoice issued by him in the prescribed form to the publisher. तो जो पब्लिशर है उसको जब आप इनवॉइस रेज करोगे उसमें आपको डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी that author is paying tax under the forward charge mechanism. इसके बाद आता है transportation of a goods by a vessel from a place outside India up to the custom station of clearance in India. तो अगर इंडिया के बाहर से गुड्स इंडिया में आ रहे हैं, इंडिया के बाहर से गुड्स अगर इंडिया में आ रहे हैं तो उस ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर GST पे करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी इंपोर्टर का है। Not so important, we can skip this. इसके बाद आता है selling of financial product. Selling of financial product, तो बहुत सारे डायरेक्ट सेलिंग एजेंट होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग बैंक्स का, एनबीएफसीज का, क्या करते हैं, उनका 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 एक फाइनेंशियल प्रोडक्ट रहता है, उनका एक फाइनेंशियल प्रोडक्ट रहता है, उसको वो सेल करते हैं, उसको वो सेल करते हैं। फाइनेंशियल प्रोडक्ट क्या हो सकता है, कोई म्यूचुअल फंड। फाइनेंशियल प्रोडक्ट क्या हो सकता है, कोई इंश्योरेंस पॉलिसी। फाइनेंशियल प्रोडक्ट क्या हो सकता है, कोई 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 एन्युटी स्कीम, कोई इंश्योरेंस की स्कीम, कोई इन्वेस्टमेंट प्लान। तो सर अगर आप फाइनेंशियल प्रोडक्ट बेच रहे हो किसी भी बैंक का, किसी भी एनबीएफसी का, तो इस पर रिवर्स चार्ज लगेगा अगर हमारा डायरेक्ट सेलिंग एजेंट कौन है, एक इंडिविजुअल है। अगर एक इंडिविजुअल डायरेक्ट सेलिंग एजेंट, अगर एक इंडिविजुअल डायरेक्ट सेलिंग एजेंट किसी बैंक का, किसी भी एनबीएफसी का फाइनेंशियल प्रोडक्ट सेल कर रहा है जिसके लिए बैंक एनबीएफसी उसको कमीशन दे रही है, तो उस कमीशन के ऊपर रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल होगा और वो बैंक एनबीएफसी को रिवर्स चार्ज में GST पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर इंडिविजुअल डायरेक्ट सेलिंग एजेंट के अलावा कोई एजेंट है, इंडिविजुअल डायरेक्ट सेलिंग एजेंट के अलावा कोई एजेंट है, जैसे कोई बॉडी कॉर्पोरेट है, कोई पार्टनरशिप और एलएलपी है, तो इस केस में रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा, इस केस में फॉरवर्ड चार्ज ही लगेगा। आपने देखा होगा बहुत सारे बहुत सारे जो बैंक्स होते हैं वो दूसरी कंपनीज की इंश्योरेंस पॉलिसीज बेच रहे होते हैं, म्यूचुअल फंड्स बेच रहे होते हैं, इन्वेस्टमेंट प्लान्स बेच रहे होते हैं। तो जैसे अभी रिसेंटली मेरा इंडस इंड में बैंक खोला, अब बैंक अकाउंट ओपन करा, तो जब मैंने वहां पर बैंक अकाउंट ओपन करा तो उनका टाई अप आईसीआईसीआई के साथ है। तो इंडस इंड बैंक क्या कर रहा है, आईसीआईसीआई बैंक की जो इन्वेस्टमेंट प्लान्स है वो हमको बेचने की कोशिश कर रहा था। तो यहां पर आईसीआईसीआई बैंक क्या करता होगा, इंडस इंड को कमीशन देता होगा जितने भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट इंडस इंड बेचता होगा। अब क्योंकि इंडस इंड एक इंडिविजुअल नहीं है, वो एक बैंक है, मतलब एक बॉडी कॉर्पोरेट है, तो यहां पे रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। यहां पे इंडस इंड अपनी कमीशन पे आईसीआईसी आईसीआईसीआई से GST चार्ज करेगा और गवर्नमेंट को पे करेगा। लेकिन मान लो मैं मैं एक इंडिविजुअल हूं, मैंने आईसीआईसीआई के साथ टाई अप कर लिया और मैं उनकी पॉलिसी सेल कर रहा हूं, उनके इंश्योरेंस प्लान्स, उनका उनका इन्वेस्टमेंट प्लान्स, उनके जो अदर स्कीम्स है वो मैं सेल कर रहा हूं और मुझको कमीशन मिल रही है, तो इस केस में रिवर्स चार्ज लग जाएगा और आईसीआईसीआई बैंक को रिवर्स चार्ज में मेरी कमीशन पे GST गवर्नमेंट को पे करके चलना पड़ेगा। इसके बाद आता है सर्विसेज ऑफ आरबीआई, इसको रीड कर लेना, नॉट सो इंपॉर्टेंट। इसके बाद आता है सिक्योरिटी सर्विसेज, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। सिक्योरिटी सर्विसेज, सिक्योरिटी सर्विसेज क्या कहता है? Security services, any person other than a body corporate. Service provider कौन है? सर्विस प्रोवाइडर कोई भी पर्सन है other than a body corporate. किसको सर्विसेज दे रहा है? एक रजिस्टर्ड पर्सन को, located in the taxable territory.
कोई भी person other than body corporate security services दे रहा है किसी भी रजिस्टर्ड व्यक्ति को, तो वहां पर क्या लग जाएगा? रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। मान लीजिए मान लीजिए सिक्योरिटी सर्विसेज की बात करते हैं, सिक्योरिटी सर्विसेज की बात करते हैं। सिक्योरिटी सर्विसेज में मान लो सर्विस प्रोवाइडर कौन है, मान लो सर्विस प्रोवाइडर सर्विस प्रोवाइडर एक बॉडी कॉर्पोरेट है, सर्विस प्रोवाइडर एक बॉडी कॉर्पोरेट है, ठीक है जी। अब सर यहां पर जो रिसिपिएंट है, जो रिसिपिएंट है, अगर रिसिपिएंट अगर रिसिपिएंट रजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट अगर रजिस्टर्ड है तो यहां पर क्या हो जाएगा? रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। नहीं, यहां पर क्या लग जाएगा? यहां पर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। अगर रिसिपिएंट अनरजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट अगर अनरजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट अगर अनरजिस्टर्ड है तो अगेन अगेन क्या लग जाएगा सर? अगेन आपका फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लग जाएगा। लेकिन अगर सर्विस प्रोवाइडर बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है, सर्विस प्रोवाइडर एक कंपनी नहीं है, अदर पर्सन है, ये इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, पार्टनरशिप फर्म है, सिक्योरिटी सर्विसेज देने वाला व्यक्ति, सिक्योरिटी सर्विसेज देने वाला व्यक्ति बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है, तो ऐसे केस में क्या लगेगा? ऐसे केस में अगर रजिस्टर्ड व्यक्ति है, अगर रिसिपिएंट रजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट अगर रजिस्टर्ड है तो इस केस में क्या लग जाएगा सर? इस केस में आरसीएम लग जाएगा। और रिसिपिएंट अगर अनरजिस्टर्ड है, रिसिपिएंट अगर अनरजिस्टर्ड है तो ये आपकी फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में कवर हो जाएगी। ठीक है जी, ठीक है जी। चलिए, इसके बाद वो आपसे क्या बोलता है? इसके बाद वो बोलता है कि अगर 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 सिक्योरिटी सर्विसेज किसी डिपार्टमेंट और एस्टेब्लिशमेंट को दी गई है जो कि सीजी, एसजी, यूटी और लोकल अथॉरिटी की है, अगर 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 सर्विसेज, सिक्योरिटी सर्विसेज एक ऐसे डिपार्टमेंट और एस्टेब्लिशमेंट को दी गई है जो कि सीजी की है, एसजी की है और यूनियन टेरिटरी की है, तो उस केस में क्या लग जाएगा बेटा? उस केस में क्या लग जाएगा बेटा? उस केस में क्या लग जाएगा? एक्सेप्शन। सर ये एग्जेम्पशन में कवर है, यहां पे एग्जेम्पशन आ जाएगी। अगर लोकल अथॉरिटी को दी है तो एग्जेम्पशन आ जाएगी। सर ऐसे पर्सन को दी है जो टीडीएस काटता है अंडर सेक्शन 51, तो उस केस में एग्जेम्पशन आ जाएगी। अगर ऐसे व्यक्ति को दी है जो कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर टैक्स पे करता है तो वहां पर भी आपके पास क्या निकल कर आ जाएगी? एग्जेम्पशन निकल कर आ जाएगी। एवरीवन, वहां पर भी आपके पास एग्जेम्पशन निकल कर आ जाएगी।
ओके जी, चलिए इसके बाद अगला पॉइंट निकल कर आता है, अगला पॉइंट निकल कर आता है services provided by an agent of the business correspondent to the business correspondent. अगर एक बिजनेस करस्पॉन्डेंट दूसरे बिजनेस करस्पॉन्डेंट को सर्विसेज दे रहा है, एक बिजनेस करस्पॉन्डेंट दूसरे बिजनेस करस्पॉन्डेंट को सर्विसेज दे रहा है, तो यहां पर रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल हो जाएगा। Services provided by an agent of the business correspondent to the business correspondent, services provided by the agent of business correspondent to the business correspondent, reverse charge लग जाएगा। और जो बिजनेस करस्पॉन्डेंट है उसे क्या करना पड़ेगा, रिवर्स चार्ज के अंदर GST पे करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए एसबीआई है, एसबीआई है, एसबीआई ने मुझे as a business correspondent appoint किया हुआ है, एसबीआई ने मुझे as a business correspondent appoint किया हुआ है और मैंने आगे आपको बिजनेस करस्पॉन्डेंट अपॉइंट कर लिया है, मैंने आगे आपको बिजनेस करस्पॉन्डेंट अपॉइंट कर लिया है। तो मान लीजिए, मान लीजिए, मान लीजिए मैं हूं मिस्टर एक्स, मान लीजिए मैं हूं मिस्टर एक्स और आप हो मिस्टर वाई, आप हो मिस्टर वाई। तो यहां पर क्या होगा सर, यहां पर इसने जो इसको सर्विसेज दी हैं, मिस्टर एक्स ने जो मिस्टर वाई को सर्विसेज दी हैं, इन सर्विसेज के ऊपर क्या लगा देना है बेटा जी, इन सर्विसेज के ऊपर लगा देना है आपको रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म। क्या बोल रहा है, एजेंट ऑफ बिजनेस करस्पॉन्डेंट ने जो बिजनेस करस्पॉन्डेंट को सर्विस दी है, एजेंट मतलब जो बिजनेस करस्पॉन्डेंट को सर्विस दे रहा है, जो बिजनेस करस्पॉन्डेंट को सर्विस दे रहा है, बिजनेस करस्पॉन्डेंट बैंक को सर्विस दे रहा है और ये सर्विस को पूरा करने के लिए इसने एक दूसरे बिजनेस करस्पॉन्डेंट की हेल्प ली है। मिस्टर एक्स ने एसबीआई के साथ बिजनेस करस्पॉन्डेंट का कॉन्ट्रैक्ट किया है, अब अपनी सर्विसेज देने के लिए उसने वाई की सर्विसेज ली है, तो वाई एक्स को सर्विस दे रहा है और एक्स एसबीआई को सर्विसेज दे रहा है। तो वाई ने जो एक्स को सर्विसेज दी है, वाई ने जो एक्स को सर्विसेज दी है बिजनेस करस्पॉन्डेंट की, वो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में कवर हो जाएगा। Services provided by the business facilitator to the banking company. अगर आप बैंकिंग कंपनी के बिजनेस फैसिलिटेटर हो तो यहां पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और जो बैंकिंग कंपनी होगी वो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करेगी। यहां पर आपकी जो बैंकिंग कंपनी होगी वो आपके पास रिवर्स चार्ज के अंदर GST पे करेगी। ठीक है, इसके बाद आता है renting of motor car. Renting of motor car को भी हम चार्ट से करेंगे। रेंटिंग ऑफ मोटर कार, अगर आपने किसी को मोटर कार रेंट पर करी है, अगर आपने किसी को मोटर कार रेंट पर करी है और यहां पर आपके पास जो फ्यूल है वो भी आपने, वो भी आपने इंक्लूड करा है। Services by way of renting of any motor vehicle design to carry the passenger where the cost of fuel is included. मतलब मैंने आपको गाड़ी दी है, गाड़ी के अंदर फ्यूल का पैसा भी इंक्लूडेड है। तो आप मेरे पास आए कार लेने के लिए किराए पर, तो मैंने आपको कार दी और कार के साथ मैंने पेट्रोल उसमें डालकर दिया, मतलब आपको पेट्रोल डलवाने की जरूरत नहीं है। रेंटिंग के अंदर फ्यूल डलवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी सर्विस प्रोवाइडर की है। तो मैं आपको कार भी दे रहा हूं और मैं आपको फ्यूल भी दे रहा हूं, मैं आपको कार भी दे रहा हूं, मैं आपको फ्यूल भी दे रहा हूं। मतलब कार के अंदर पेट्रोल डीजल डलवा कर आपको कार दी जाएगी, आपको पेट्रोल डीजल नहीं डलवाना है। तो क्या बोल रहा है, कह रहा है कि सर अगर आपने रेंटिंग करी है मोटर व्हीकल की जिसपे पैसेंजर्स को बिठाकर लेके जाया जाता है, जिसपे पैसेंजर्स को बिठाकर लेके जाया जाता है, उस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा, उस केस में क्या होगा? ठीक है, तो यहां पर, यहां पर, यहां पर, यहां पर आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं। एक आपके पास रिवर्स चार्ज होता है और एक आपके पास फॉरवर्ड चार्ज होता है। एक आपके पास रिवर्स चार्ज होता है, एक आपके पास फॉरवर्ड चार्ज होता है। रिवर्स चार्ज में GST 5% की लगती है, रिवर्स चार्ज में GST आपके पास 5% की लगती है और फॉरवर्ड चार्ज के अंदर आपके पास GST 12% की लगती है। रिवर्स चार्ज के अंदर GST 5% की लगती है और फॉरवर्ड चार्ज के अंदर आपके पास 12% का GST एप्लीकेबल होता है। अब वो क्या कह रहा है, जरा प्लीज ध्यान से सुनना, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना। अगर मान लो मैंने आपको मोटर व्हीकल किराए पर दिया, मैंने आपको मोटर व्हीकल किराए पर दिया और मैं फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म का ऑप्शन ऑप्ट कर रहा हूं, मैं फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म का ऑप्शन ऑप्ट करके चल रहा हूं, तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में क्या होगा, बोलो सर, ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में क्या होगा? देखिए, ऐसे केस में फॉरवर्ड चार्ज लगेगा और 12% का GST मैं पे करके चलूंगा, 12% का GST मैं पे करके चलूंगा। लेकिन अगर हमारा सप्लायर एक बॉडी कॉर्पोरेट है, हमारा सप्लायर एक बॉडी कॉर्पोरेट है और वो लिमिटेड आईटीसी ले रहा है, हमारा सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट है और वो लिमिटेड आईटीसी ले रहा है, तो 5% का GST लगेगा और फॉरवर्ड चार्ज के अंदर GST एप्लीकेबल होगा। अगर मैं एक नॉर्मल रजिस्टर्ड व्यक्ति हूं, पूरा का पूरा आईटीसी क्लेम करना चाहता हूं, जैसे जीटीए में हो रहा था, जैसे जीटीए में हो रहा था, अगर मैं अपना आईटीसी पूरा क्लेम करना चाहता हूं, रिस्ट्रिक्टेड आईटीसी नहीं चाहता, तो मैं अपने आप को GST में रजिस्टर कराऊंगा। फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में 12% का GST लगेगा जो कि सप्लायर पे करेगा।
लेकिन अगर मैं रिस्ट्रिक्टेड आईटीसी लेता हूं, मैं अगर रिस्ट्रिक्टेड आईटीसी लेता हूं, आईटीसी सिर्फ किसकी चीज का ले रहा हूं, जो मैंने इनपुट में मोटर व्हीकल रेंट करी है, आउटपुट में मोटर व्हीकल रेंट करने के लिए केवल उसका आईटीसी ले रहा हूं। इनपुट में मोटर व्हीकल रेंट पे ली है, आउटपुट में मोटर व्हीकल रेंट पे देने के लिए सिर्फ इसका आईटीसी ले रहा हूं, इसके अलावा और किसी चीज का आईटीसी नहीं ले रहा, और मैं बॉडी कॉर्पोरेट हूं तो पांच परसेंट से फॉरवर्ड चार्ज के अंदर GST लगेगा। और अगर मैं बॉडी कॉर्पोरेट नहीं हूं, मैं बॉडी कॉर्पोरेट नहीं हूं, रिसिपिएंट जो है वो बॉडी कॉर्पोरेट है, रिसिपिएंट जो है वो बॉडी कॉर्पोरेट है तो रिवर्स चार्ज लगेगा, और रिसिपिएंट अगर बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है तो फॉरवर्ड चार्ज लगेगा और GST पे करना पड़ेगा पांच परसेंट से। सर हमको नहीं समझ रहा, हमको नहीं जम रहा, आप हमको समझाओ कहना क्या चाह रहे हो। देखो सबसे पहले तो आपको यह समझना है, सबसे पहले तो आपको यह समझना है कि आप, आप जो सप्लायर है, जो सप्लायर है वो विलिंग है to take full ITC, supplier is willing to take full ITC. अगर सप्लायर फुल आईटीसी लेना चाहता है, जो मोटर व्हीकल किराए पर दे रहा है, अगर वो सप्लायर फुल आईटीसी लेना चाहता है तो ऐसे केस में हमेशा फॉरवर्ड चार्ज लगता है। और किस रेट से टैक्स लगता है सर? फॉरवर्ड चार्ज लगता है और GST लगती है बारह परसेंट से। ठीक है सर। इसके बाद अगला पॉइंट आता है, अगला पॉइंट आता है supplier is not willing to take the full ITC. Supplier full ITC लेना नहीं चाहता, that is only avail, only avail ITC of inward supply of renting of motor vehicle. जो इनवर्ड सप्लाई है मोटर व्हीकल की, उसकी रेंटिंग का केवल आईटीसी लेना चाहता है। तो बेटा आपको चेक करना पड़ेगा, आपको चेक करना पड़ेगा सप्लायर कौन है, सप्लायर कौन है। अगर आपका सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट है तो बेटा इस केस में फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और आपका जो GST होगा, GST होगा वो लगेगा आपका पांच परसेंट से। लेकिन आपका सर्विस प्रोवाइडर अदर पर्सन है, सर्विस प्रोवाइडर अदर पर्सन है, तो चेक करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा रिसिपिएंट कौन है, चेक करना पड़ेगा रिसिपिएंट कौन है। अगर रिसिपिएंट आपका बॉडी कॉर्पोरेट है, रिसिपिएंट आपका बॉडी कॉर्पोरेट है, तो यहां पे रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा और GST लगेगा पांच परसेंट से। लेकिन अगर रिसिपिएंट भी अदर पर्सन है, रिसिपिएंट भी अदर पर्सन है, तो इस केस में, इस केस में आपका एफसीएम लगेगा फाइव परसेंट से।
इस केस में आपका एफसीएम लगेगा 5% से। तो अगर आपका supplier is willing to take full ITC तो बात ही खत्म, रिवर्स चार्ज लगेगा ही नहीं, एफसीएम लगेगा 12% से। लेकिन सप्लायर फुल आईटीसी लेना नहीं चाहता, सप्लायर फुल आईटीसी लेना नहीं चाहता, सप्लायर लिमिटेड आईटीसी ले रहा है, लिमिटेड आईटीसी ले रहा है, तो चेक कर लो सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट है कि अदर पर्सन है। अगर तो बॉडी कॉर्पोरेट है एफसीएम लगा दो, अगर बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है लेकिन रिसिपिएंट बॉडी कॉर्पोरेट है तो आरसीएम लगा दो, और सप्लायर बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है और रिसिपिएंट भी बॉडी कॉर्पोरेट नहीं है तो एफसीएम लगा दो 5% से। ठीक है, तो यहां पर आपको बेसिकली थोड़ा बहुत रट्टाफिकेशन करना पड़ेगा कि कब एफसीएम लगेगा, कब आरसीएम लगेगा, कब आपके पास क्या सिनेरियो निकल कर आएगा। ठीक है जी, एक बार इसको रीड कर लेना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसके बाद नॉट सो इंपॉर्टेंट एक बार रीड कर लेना। ठीक है, नॉट सो इंपॉर्टेंट एक बार रीड कर लेना। सर्विसेज ऑफ लेंडिंग। इसके बाद अगर अगर एक नॉन टैक्सेबल टेरिटरी से टैक्सेबल टेरिटरी पे सर्विस आ रही है, अगर एक नॉन टैक्सेबल टेरिटरी से टैक्सेबल टेरिटरी पे सर्विस आ रही है, यानी कि इंपोर्ट हो रहा है सर्विसेज का, यानी कि इंपोर्ट हो रहा है सर्विसेज का, तो इंपोर्ट अगर हो रहा है सर्विसेज का तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म पे जो रिसिपिएंट है उसको GST पे करना पड़ता है। लेकिन अगर आपने जो सर्विसेज इंपोर्ट करी है वो पर्सनल पर्पस के लिए है, अगर वो पर्सनल पर्पस के लिए है तो उस केस में वो एग्जेम्प्ट हो जाती है, वहां पर GST एप्लीकेबल नहीं होती। मतलब अगर आपने इंपोर्ट करी है सर्विसेज किसी बिजनेस पर्पस के लिए तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में जो रजिस्टर्ड व्यक्ति होता है उसे यहां पर क्या करना पड़ता है, GST पे करना पड़ता है। Right, so this is all about all about reverse charge. आपको रिवर्स चार्ज ऑन गुड्स नहीं पढ़ना है, आपके पास केवल और केवल सर्विसेज निकल कर आती हैं, goods is not into your syllabus. Right my friend, right. इसी के साथ हमारा जो जी GST है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म वाला, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। राइट। चलिए बच्चों, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा next topic payment of tax. इसके अंदर हम लोग को केवल दो सेक्शन पढ़ने हैं, एक सेक्शन नंबर 49 और एक सेक्शन नंबर 50। मेनली इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आता है 8 नंबर वाला, लेकिन आपके पास यहां पर जो प्रोविजन है 49 के और 50 के वो बहुत ही ईजी है। इंटरेस्ट का कैलकुलेशन जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो without wasting any time let's start with the section. Section number 49, payment of tax, interest, penalty and other amount. इसका सब सेक्शन 1 कहता है कि सर आप कोई भी डिपॉजिट करोगे GST का तो वो पेमेंट आपको कैसे करनी है, वो पेमेंट आपको ऑनलाइन मोड से करनी है। मतलब आपको नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करना है, आपको नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करना है, debit card credit card use करने हैं, एनईएफटी यूज करना है, आरटीजीएस यूज करना है, यूपीआई आईएमपीएस यूज करना है। इन तरीकों से आपको आपका पेमेंट करना है। मतलब आप किसी बैंक में जाकर पैसा जमा नहीं कर सकते, आपको जो पेमेंट करनी है वो ऑनलाइन ही करनी है। लेकिन अगर किसी एक टैक्स पीरियड की आपकी टैक्स लायबिलिटी टेन थाउजेंड रुपीज को एक्सीड नहीं करती, अगर किसी एक टैक्स पीरियड की आपकी टैक्स लायबिलिटी टेन थाउजेंड रुपीज को एक्सीड नहीं करती, तो उस केस में आप ओवर द काउंटर बैंक में जाके चालान भर के आप कैश डिपॉजिट बैंक में कर सकते हो, राइट। तो दस हजार रुपए तक का पेमेंट है तो वो आप कैश में कर दो, लेकिन दस हजार से ज्यादा का पेमेंट है GST का तो वो पेमेंट आपका ऑनलाइन मोड से ही होगा। अब ये जो दस हजार रुपए वाली रिस्ट्रिक्शन है ये आपकी एप्लीकेबल नहीं होगी अगर आपको जो पेमेंट करनी है वो पेमेंट करने वाला व्यक्ति गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है। अगर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को GST का पेमेंट करना है तो वो कितना भी पेमेंट कैश में कर सकती है ओवर द काउंटर, उसके लिए ऑनलाइन पेमेंट करना मैंडेटरी नहीं है। अगर आपसे टैक्स का पैसा ड्यू हो रहा है because of investigation, because of scrutiny, because of assessment, demand and recovery खड़ी हो गई, इंस्पेक्शन हुआ, तो उस केस में आपसे कितना भी पैसा कैश में रिकवर किया जा सकता है। उस केस में ऑनलाइन पेमेंट की बात नहीं होगी। भाई चोर को पकड़ लिया है तो अब टैक्स का पैसा रिकवर करना है, जैसे मिलता है लेना, ऑनलाइन में ही क्यों वेट करेंगे? बात समझा कि नहीं? तो अगर प्रॉपर ऑफिसर ने प्रॉपर ऑफिसर ने रिकवर करे हैं आउटस्टैंडिंग ड्यूज किसी इन्वेस्टिगेशन के थ्रू, एनफोर्समेंट एक्टिविटी के थ्रू, तो उस केस में रिस्ट्रिक्शन नहीं लगेगी। प्रॉपर ऑफिसर और एनी अदर ऑथराइज्ड ऑफिसर अगर आउटस्टैंडिंग ड्यूज को रिकवर कर रहे हैं किसी भी पर्सन से, तो उस केस में आपका पैसा कैसे भी रिकवर किया जा सकता है। इसके बाद आपका जो आईटीसी है, इनपुट टैक्स क्रेडिट, जो आपने पढ़ा था सेक्शन 16, 17, 18 में, आपका जो आईटीसी है, आपका सेल्फ असेस्ड आईटीसी, जितना आईटीसी आपके हिसाब से मिलना चाहिए। अब हमारे हिसाब से कितना आईटीसी मिलना चाहिए? जितना आपका आईटीसी टू बी में आ रहा है उतना ही तो आईटीसी आप ले सकते हो। जितना आईटीसी टू बी में आ रहा है उतना ही आईटीसी तो आप ले सकते हो, तो वो आईटीसी आपको दे दिया जाएगा। लेकिन अगर मान लो बाय चांस आपने टू बी से ज्यादा आईटीसी क्लेम कर लिया, तो क्या वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिल जाएगा। अगर आप टू बी से ज्यादा आईटीसी भी क्लेम करते हो तो वो भी मिल जाएगा, क्योंकि सेल्फ असेसमेंट बेसिस पे मिलता है। लेकिन कल को जब स्क्रूटनी होगी, जब रिटर्न वेरिफिकेशन होगा, टू ए, टू बी और थ्री बी को जब वेरीफाई किया जाएगा तो गड़बड़ मिल जाएगी, मिसमैच मिल जाएगा। और जब मिसमैचिंग होगी आपकी टू ए की और आपके थ्री बी की, तो आपके पास नोटिस आएगी, आपसे डिमांड रिकवर करी जाएगी। The input tax credit as self assessed in the return of a registered person. कौन सी रिटर्न? कौन सी रिटर्न? Three B. <clears throat> कौन सी रिटर्न? थ्री बी वाली रिटर्न। तो जो थ्री बी की रिटर्न में आपका सेल्फ असेस्ड है, जो थ्री बी की रिटर्न में आपका सेल्फ असेस्ड है, वो आपका क्रेडिट कर दिया जाएगा आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के अंदर, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद आपके पास इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में जो पैसा है उस पैसे का आप इस्तेमाल कर सकते हो अपना आउटवर्ड टैक्स पे करने के लिए। आपका आउटवर्ड टैक्स पे करने के लिए जो टैक्स आपको पे करना है आउटवर्ड वाला, उसमें आप यूटिलाइज कर सकते हो। यह बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, यह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है कि आप आईटीसी का यूटिलाइजेशन केवल और केवल आउटपुट टैक्स में कर सकते हो। जो आपकी आउटपुट टैक्स है, जो आपको पे करनी है under FCM forward charge mechanism के तहत, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म के तहत आपको जो टैक्स पे करना है, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म के तहत जो आपको टैक्स पे करना है, उस टैक्स को पे करने के लिए आप आईटीसी का यूज कर सकते हो। सर जो आउटपुट टैक्स आरसीएम में पे करना है आपके रिसिपिएंट को, क्या उसके लिए आईटीसी मिलेगा? नहीं। सर क्या इंटरेस्ट पेनल्टी फीस के लिए हम आईटीसी का यूज कर सकते हैं? नहीं। अगर आपको इंटरेस्ट पेनल्टी फीस वगैरह देना है आप आईटीसी यूज नहीं कर सकते। आईटीसी का इस्तेमाल केवल और केवल आउटपुट टैक्स के लिए होगा जो आपको पे करना है अंडर फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म। इसके बाद आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जो पैसा पड़ा हुआ है, आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में जो पैसा पड़ा हुआ है, उस पैसे का इस्तेमाल आप किसी भी टैक्स की पेमेंट को करने के लिए कर सकते हो, चाहे वो टैक्स का पैसा हो, इंटरेस्ट का पैसा हो, पेनल्टी का पैसा हो, फीस का पैसा हो, कोई भी अमाउंट हो। मतलब GST के अंदर आपका कोई भी ड्यू है, GST के अंदर अगर आपका कोई भी ड्यू है, उस ड्यू को पे करने के लिए आप इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद सरकार कहती है कि जो आपके पास आईटीसी है उसे आपको यूटिलाइज करने का एक सेट ऑर्डर है, वो फॉलो करना पड़ेगा। सबसे पहले, सबसे पहले आप किसका आईटीसी उठाओगे बेटा? सर सबसे पहले अगर मैं ऑर्डर की बात करूं, सबसे पहले अगर मैं ऑर्डर की बात करूं तो आप किसका आईटीसी उठाओगे? सर ऑर्डर में आप सबसे पहले आईजीएसटी को उठाओगे। आप आईजीएसटी का आईटीसी उठाओगे और आईजीएसटी के आईटीसी से सबसे पहले आप जो आईजीएसटी का आउटपुट टैक्स है वो पे करोगे। और ये पे करने के बाद अगर आपके पास बैलेंस बच जाए आईजीएसटी के आईटीसी में, तो उसको आप इस्तेमाल करोगे आउटपुट सीजीएसटी को पे करने में या फिर आउटपुट एसजीएसटी को पे करने में, यूटीजीएसटी को पे करने में, in any order, in any order, in any order. मतलब, मतलब मान लीजिए आपके पास आईजीएसटी का आईटीसी पड़ा है, मान लीजिए आपके पास आईजीएसटी का आईटीसी पड़ा है एक लाख रुपए का।
आपके पास आउटपुट आईजीएसटी है देने को, सपोज कर लो तीस हजार रुपए की। आपके पास आउटपुट में सीजीएसटी पड़ा है सत्तर हजार रुपए का जो आपको पे करना है, या मैं कहता हूं साठ हजार रुपए का आपको पे करना है, और आपको आउटपुट में एसजीएसटी पे करना है साठ हजार रुपए का। ठीक है जी। तो सबसे पहले सबसे पहले आप इस एक लाख में से थर्टी थाउजेंड यूटिलाइज करोगे, इसमें से थर्टी थाउजेंड आप यूटिलाइज करोगे फॉर आउटपुट आईजीएसटी। इस एक लाख में से इस एक लाख में से आप थर्टी थाउजेंड यूटिलाइज करोगे आउटपुट आईजीएसटी को पे करने के लिए। अब आपके पास बैलेंस बचेगा सेवेंटी थाउजेंड। एक लाख में से तीस हजार यूज हो गए, बैलेंस बचेगा सेवेंटी थाउजेंड। बैलेंस का जो सेवेंटी थाउजेंड है, बैलेंस का जो सेवेंटी थाउजेंड है उसका आप इस्तेमाल करोगे इनको पे करने में, इनको पे करने में। जो बैलेंस सेवेंटी थाउजेंड है उससे आप सीजीएसटी और एसजीएसटी को पे करोगे किसी भी ऑर्डर में। आप ऐसा कर सकते हो कि सत्तर में से सिक्सटी आप यूज कर सकते हो सीजीएसटी को पे करने में और टेन थाउजेंड आप यूज कर सकते हो एसजीएसटी को पे करने में। आप ऐसा भी कर सकते हो कि सत्तर में से थर्टी फाइव थाउजेंड का सीजीएसटी और थर्टी फाइव थाउजेंड का एसजीएसटी पे कर दो। आप ऐसा भी कर सकते हो कि टेन थाउजेंड का सीजीएसटी और आपका सिक्सटी थाउजेंड का एसजीएसटी पे कर दो। आप ऐसा कर सकते हो इसका ट्वेंटी इसका फिफ्टी, मतलब कोई भी आपको तरीका समझ में आए आप वो यूज कर सकते हो, कैसे भी हो जाएगा। तो ऑर्डर में सबसे पहले आप आईजीएसटी का आईटीसी उठाओगे, इसके बाद आप आईजीएसटी के बाद सीजीएसटी का आईटीसी उठाओगे। सीजीएसटी का आईटीसी सबसे पहले आउटपुट सीजीएसटी में यूज होगा और उसके बाद आपका सीजीएसटी का आईटीसी आउटपुट एसजीएसटी में यूज होगा, सॉरी आउटपुट आईजीएसटी में यूज होगा। सीजीएसटी को कभी भी आईजीएसटी, सॉरी सीजीएसटी को कभी भी एसजीएसटी पे करने के लिए यूज नहीं कर सकते। आप सीजीएसटी का क्रेडिट, आप सीजीएसटी का क्रेडिट कभी भी आउटपुट एसजीएसटी के लिए या फिर आउटपुट यूटीजीएसटी के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। सर इसके लिए आप कभी भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। Same goes with same goes with तीसरा जो आप उठाओगे वो आप उठाओगे एसजीएसटी का आईटीसी। तीसरा आप उठाओगे एसजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी का आईटीसी, और इससे सबसे पहले आप पे करोगे आउटपुट एसजीएसटी या फिर यूटीजीएसटी।
और जो बैलेंस आपके पास बचेगा उस बैलेंस से आप पे करोगे आउटपुट आईजीएसटी, यानी कि आप एसजीएसटी के आईटीसी से आउटपुट सीजीएसटी पे नहीं कर सकते, ये आपको कतई अलाउड नहीं है। तो ये ऑर्डर आपको फॉलो करके चलना है। सबसे पहले आप उठाएंगे आईजीएसटी का आईटीसी, फिर आप उठाएंगे सीजीएसटी का आईटीसी, फिर आप उठाएंगे यूटीजीएसटी और एसजीएसटी का आईटीसी। ठीक है सर। अच्छा, ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया कि जो बैलेंस है in the electronic cash ledger और credit ledger after the payment of tax, interest, penalty, fee और any other amount under this act और the rules made thereunder may be refunded in accordance with the provision of section 54। Section 54 refund की बात करता है, सेक्शन 54 रिफंड की बात करता है। तो अगर आपको अपनी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी पे करने के बाद क्रेडिट लेजर में कुछ पैसा बच जाए, कैश लेजर में कुछ पैसा बच जाए, तो उस पैसे को आप क्या कर सकते हो, रिफंड कर सकते हो। आप रिफंड क्लेम कर लो सेक्शन 54 के अंदर, अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर और क्रेडिट लेजर में कोई बैलेंस बच जाए तो। इसके बाद कहता है कि जितनी भी आपकी लाइबिलिटीज है जो आपको पे करनी है गवर्नमेंट को, चाहे वो सीजीएसटी हो, एसजीएसटी हो, यूटीजीएसटी हो, कंपनसेशन सेस हो, इंटरेस्ट हो, पेनल्टी हो, फीस हो, फाइन हो, जो भी अमाउंट आपको गवर्नमेंट को पे करनी है उसे आपका मेंटेन किया जाता है इलेक्ट्रॉनिक लाइबिलिटी रजिस्टर में। तीन तरीके के रजिस्टर होते हैं, लाइबिलिटी रजिस्टर, इसमें लाइबिलिटी मेंटेन होती है, कैश लेजर, इसके अंदर जो भी आप कैश डिपॉजिट करते हो वो जाता है, क्रेडिट लेजर के अंदर आपका आईटीसी जाता है। ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन पॉइंट नंबर 8 आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि सर आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी है वो किस ऑर्डर में आपकी सेट ऑफ होगी। Every taxable person shall discharge his tax and other dues under this act or the rules made thereunder in the following order. तो आपकी टैक्स लाइबिलिटी किस, किस ऑर्डर में डिस्चार्ज होगी, तो डिस्चार्ज का ऑर्डर दिया गया है। सरकार कहती है सबसे पहले आपका सेल्फ असेस टैक्स जाएगा, सबसे पहले आपका सेल्फ असेस टैक्स जाएगा जो कि जो कि प्रीवियस टैक्स पीरियड का है, जो आपका प्रीवियस टैक्स पीरियड का है। तो अगर पिछले टैक्स पीरियड का, जैसे मान लो अक्टूबर चल रहा है, सितंबर का अगर कोई आपका पेमेंट बाकी है तो अक्टूबर में जब आप पेमेंट करोगे तो उस पेमेंट में से पहले सितंबर का पेमेंट एडजस्ट होगा, फिर आपका जो सेल्फ असेस टैक्स है करंट टैक्स पीरियड का वो एडजस्ट होगा। तो अगर मान लो सितंबर का कोई पैसा बाकी है और मैंने अक्टूबर में पैसा जमा किया, तो इस पैसे से पहले सितंबर का ड्यू क्लियर होगा और उसके बाद अक्टूबर का ड्यू क्लियर होगा। और इसके बाद अगर कोई डिमांड रिकवरी है तो वो आपकी रिकवर होगी 73 और 74 में। ठीक है, 73 और 74 की कोई डिमांड रिकवरी है फिर वो आपकी डिस्चार्ज होगी। तो सबसे पहले क्या डिस्चार्ज होगा, पिछले टैक्स पीरियड का आपका सेल्फ असेस टैक्स, फिर करंट टैक्स पीरियड का आपका जो सेल्फ असेस टैक्स है, और फिर आपका, फिर आपका 73 और 74 का डिमांड।
इसके बाद कहता है कि every person who has paid the tax on the goods और सर्विसेज अंडर दिस एक्ट, अगर आपने इस एक्ट के अंदर टैक्सेस पे करे हैं तो यह माना जाएगा कि सर आपने अपना बर्डन जो है वो पास ऑन कर दिया है सामने वाले व्यक्ति के ऊपर, रिसिपिएंट के ऊपर, अपने कस्टमर के ऊपर। क्यों? क्योंकि कल को अगर रिफंड निकलने की बात आएगी तो रिफंड आपको नहीं मिलेगा। यहां पे क्या एप्लीकेबल होता है? यहां पे doctrine of unjust enrichment applicable होता है। यहां पर doctrine of unjust enrichment applicable होता है कि सर आपका जो GST है वो इनडायरेक्ट टैक्स है, तो in the absence of information, जब तक आप कॉन्ट्रेरी प्रूव ना कर दो, जब तक आप कॉन्ट्रेरी प्रूव ना कर दो तब तक यह माना जाएगा, तब तक यह माना जाएगा कि आपने टैक्स का बर्डन क्या कर दिया है, सामने वाले पे शिफ्ट कर दिया है। मतलब जो GST का पैसा आपने गवर्नमेंट को जमा किया है वो आपने रिसिपिएंट से कलेक्ट करने के बाद जमा किया है। तो कल को अगर रिफंड की बारी आएगी, कोई रिफंड निकलेगा तो वो रिफंड का पैसा आपको नहीं मिलेगा क्योंकि आपने बर्डन बियर ही नहीं किया, बर्डन तो आपके कस्टमर ने बियर किया। और अगर कस्टमर अवेलेबल नहीं हुआ तो वो रिफंड का पैसा कहां पे ट्रांसफर कर दिया जाता है? कंज्यूमर वेलफेयर फंड में, मतलब कंज्यूमर के प्रोटेक्शन के ऊपर वो पैसा खर्च किया जाता है। लेकिन अगर आप ये प्रूव कर दो कि सर मैंने तो टैक्स का पैसा रिकवर किया ही नहीं रिसिपिएंट से, ये टैक्स का पैसा मैंने अपनी पॉकेट से आपको जमा किया था क्योंकि रिफंड आना था, मुझे पता है आज नहीं तो कल इस पर रिफंड बनता है, इसीलिए मैंने अपने कस्टमर से टैक्स का पैसा लिया ही नहीं था, ये मैंने अपनी पॉकेट में से पे करा है, तो ऐसे केस में, ऐसे केस में गवर्नमेंट आपको रिफंड ग्रांट कर देगी। ठीक है। For the purpose of this section, for the section 49, date of credit on the account of government कब माना जाएगा? जिस दिन आपका पैसा आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में डेबिट हुआ है, सॉरी क्रेडिट हुआ है। मान लो आपने पेमेंट करी, आपने पेमेंट करी 10 अक्टूबर 2023 को, आपका बैंक अकाउंट डेबिट हो गया, 10 अक्टूबर को आपका बैंक अकाउंट क्रेडिट हो गया, लेकिन आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में पैसा 11 तारीख को आया, 11 तारीख को आपका इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर क्रेडिट हुआ। ठीक है, तो यह माना जाएगा कि आपने पेमेंट 10 तारीख को नहीं करी, यह माना जाएगा आपने पेमेंट 11 तारीख को करी। जिस दिन गवर्नमेंट को पैसा रिसीव होगा और वो आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में रिफ्लेक्ट होगा, वो दिन माना जाएगा कि आपने पेमेंट करी है। जिस दिन आपके बैंक से पैसा डेबिट हो गया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जिस दिन पैसा इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में आएगा उससे फर्क पड़ता है। तो आपके लिए जो डेट ऑफ पेमेंट है वो मानी जाती है जिस दिन आपके अकाउंट में पैसा आता है कैश लेजर में। जिस दिन आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर अकाउंट में पैसा आता है उस दिन माना जाता है कि आपने पेमेंट करी है।
The expression tax dues means the tax payable under this act and does not include interest, fees and penalty and other dues. तो जब टैक्स ड्यूज की बात होगी तो टैक्स ड्यूज का मतलब CGST, SGST, IGST, UTGST. Other dues, interest, penalty, fees and fine tax due की डेफिनेशन में नहीं आते। जहां पे टैक्स ड्यू लिखा है उसका मतलब केवल टैक्स पेबल। इसके बाद हमारे पास तीन तरीके के लेजर हैं, electronic cash ledger, electronic credit ledger और electronic liability ledger. Electronic cash ledger कैसे काम करता है सर? जब भी आप कोई ऑनलाइन पेमेंट डिपॉजिट करते हो या ओवर द काउंटर आप पैसा डिपॉजिट करते हो तो वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्रेडिट कर दिया जाता है। वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्या कर दिया जाता है? क्रेडिट कर दिया जाता है। आपका जो टीडीएस कटा है अंडर सेक्शन 51, ये आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में क्रेडिट कर दिया जाता है। आपका जो टीसीएस कलेक्ट हुआ है अंडर सेक्शन 52, वो आपका कैश लेजर में क्रेडिट कर दिया जाता है। ये टीडीएस और टीसीएस अंडर GST है, इनकम टैक्स वाले मत समझ लेना। GST के अंदर भी टीडीएस और टीसीएस होता है, ठीक है। तो जो आपका टीडीएस और टीसीएस है अंडर GST, वो जो कटा है वो भी आपके कैश लेजर में क्रेडिट हो जाएगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप कैश लेजर का इस्तेमाल किसी भी पेमेंट के लिए कर सकते हैं, चाहे टैक्स के लिए, चाहे इंटरेस्ट के लिए, चाहे पेनल्टी के लिए, चाहे फीस के लिए, चाहे अदर अमाउंट के लिए। तो जब आप जब आप पेमेंट करेंगे, जब आप पेमेंट करेंगे तो आपका इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर क्या हो जाएगा? डेबिट हो जाएगा। तो जब आप लायबिलिटी को पे करोगे आपका कैश लेजर डेबिट हो जाएगा, और जब आप पैसा डिपॉजिट करोगे तो आपका कैश लेजर क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास हमारे पास GST के अंदर मेजर और माइनर हेड होते हैं। GST के अंदर हमारे पास मेजर और माइनर हेड होते हैं। मेजर हेड क्या है? आपके टैक्सेस, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, सेस। और जो माइनर हेड है वो है आईजीएसटी का टैक्स, आईजीएसटी का इंटरेस्ट, आईजीएसटी की पेनल्टी, आईजीएसटी की फीस, आईजीएसटी का अदर अमाउंट। सिमिलरली सीजीएसटी का टैक्स, सीजीएसटी का इंटरेस्ट, सीजीएसटी की पेनल्टी, सीजीएसटी की फीस, सीजीएसटी का अदर ड्यूज। तो ये आपके पास मेजर हेड है, ये आपके पास माइनर हेड है। एक ही चलान के थ्रू, एक ही चलान के थ्रू आप क्या कर सकते हो, आप अपने सारे के सारे जो टैक्सेस हैं, CGST, IGST, SGST, UTGST, cess, सब पे कर सकते हो। आपको अलग अलग चलान भरने की जरूरत नहीं है, आप सिंगल चलान के थ्रू, आप सिंगल चलान के थ्रू इनका पेमेंट कर सकते हो। अब मान लो आपका आईजीएसटी का टैक्स बनता था, मान लो आपका आईजीएसटी का टैक्स बनता था, आईजीएसटी का टैक्स बनता था पंद्रह हजार, लेकिन आपने डिपॉजिट कर दिए, आपने डिपॉजिट कर दिए मान लेते हैं बीस हजार।
आपका सीजीएसटी का टैक्स बनता था मान लेते हैं बीस हजार, लेकिन आपने सीजीएसटी के डिपॉजिट करे पंद्रह हजार। तो ऐसे केस में क्या हो सकता है कि आपने अगर पांच हजार रुपए आईजीएसटी के जमा कर रखे हैं तो उनको हम सीजीएसटी की लायबिलिटी को पे करने के लिए यूज कर सकते हैं। सीजीएसटी में टैक्स ज्यादा आना है लेकिन डिपॉजिट कम हुआ है, आईजीएसटी में टैक्स कम है लेकिन डिपॉजिट ज्यादा हुआ है। तो अगर आपने किसी हेड में ज्यादा पेमेंट कर दी है और किसी हेड में अगर आपने कम पेमेंट करी है, तो जहां पर आपने ज्यादा पेमेंट करी है उसको आप यूटिलाइज कर सकते हो जहां पर आपने कम पेमेंट करी है। Cross utilization of fund across the major और माइनर हेड इज अलाउड. ऐसा हो सकता है कि आपने चालान भरते वक्त बताया हो कि टैक्स के दस हजार देने हैं, इंटरेस्ट के दो हजार देने हैं, पेनल्टी के एक हजार देने हैं, लेकिन ऐसा हुआ, ऐसा हुआ एक्चुअल में ऐसा हुआ कि आपको टैक्स के ग्यारह हजार देने थे, आपको इंटरेस्ट के, इंटरेस्ट के दो हजार देने थे और आपको पेनल्टी देनी ही नहीं थी। मतलब आपको टैक्स के दस हजार देने थे, सॉरी टैक्स के आपको ग्यारह हजार देने थे, लेकिन आपने दस हजार जमा किए। पेनल्टी में आपको एक भी रुपया नहीं देना था, आपने हजार रुपए जमा करे। तो आप इस हजार रुपए की पेनल्टी के अमाउंट को यूटिलाइज कर सकते हो टैक्स का पेमेंट करने के लिए। तो क्रॉस यूटिलाइजेशन हेड्स के बीच में भी अलाउड है और क्रॉस यूटिलाइजेशन माइनर हेड्स के बीच में भी अलाउड है। मतलब किसी भी हेड की पेमेंट कहीं पर भी एडजस्ट करी जा सकती है, क्रॉस यूटिलाइजेशन आपको अलाउड है। आपको बस एक चालान भरना होता है GST PMT zero nine. जब आप GST PMT zero nine भरते हो तो आप इससे क्या कर सकते हो, क्रॉस यूटिलाइजेशन कर सकते हो। जब आपने GST PMT zero nine form भरा तो आप ट्रांसफर कर सकते हो erroneous deposit under any minor head of a major head to any other minor head of the same और द अदर मेजर हेड। मतलब आप इस फॉर्म के थ्रू क्रॉस यूटिलाइजेशन कर सकते हो for the any amount already lying unutilized under the minor head in the electronic cash ledger. कुल मिलाकर कहने का मतलब कि अगर चालान भरते वक्त आपने कोई अमाउंट किसी पर्टिकुलर हेड के अंदर ज्यादा भर दी जबकि वहां कम होनी चाहिए थी, और किसी हेड में कम भर दी जहां पर ज्यादा होनी चाहिए थी, तो आप क्रॉस यूटिलाइजेशन करके अपनी इस लायबिलिटी को क्या कर सकते हो, सेट ऑफ कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो। अब आप सभी को पता है, आप सभी को पता है कि अगर मान लो मेरा यूपी में ऑफिस है तो मेरा यूपी में भी रजिस्ट्रेशन हुआ होगा, मेरा अगर एमपी में ऑफिस है तो मेरा एमपी में भी रजिस्ट्रेशन हुआ होगा। तो यूपी के लिए, यूपी के लिए मुझे अलग से अपनी रिटर्न्स फाइल करनी है, मुझे अलग से इसका पेमेंट करना है। सिमिलरली एमपी के लिए मुझे अलग से रिटर्न फाइल करनी है और मुझे इसका अलग से पेमेंट करना है। सेंट्रलाइज सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता। अब मान लो मेरी जो GST यूपी की लायबिलिटी थी मेरी यूपी की लायबिलिटी थी पंद्रह हजार रुपए, लेकिन मैंने चलान के थ्रू डिपॉजिट कर रखे हैं अठारह हजार रुपए। मेरी एमपी की लायबिलिटी है अठारह हजार रुपए, लेकिन मैंने गलती से जमा कर रखे हैं पंद्रह हजार रुपए। तो मैंने यूपी में एक्सेस तीन हजार रुपए जमा किया हुआ है और मैंने एमपी में तीन हजार रुपए कम जमा किया हुआ है। तो क्या मैं ऐसा कर सकता हूं कि यूपी में जो मैंने एक्सेस पैसा जमा किया है उससे मैं एमपी की लायबिलिटी को सेट ऑफ कर दूं? क्या ऐसा हो सकता है? पहले नहीं हो सकता था, लेकिन अब हो सकता है। कहता है कि registered person may transfer any amount of tax interest penalty to any other amount available in his e cash ledger to e cash ledger of deemed distinct person. Deemed distinct person. तो जो मेरा यूपी का रजिस्ट्रेशन है और जो मेरा एमपी का रजिस्ट्रेशन है, ये आपस में क्या है? ये आपस में डिस्टिंक्ट पर्सन है। तो अगर मेरे पास इधर कैश लेजर में ज्यादा पैसे हैं और इधर मेरे पास कैश लेजर में कम पैसे हैं, तो मैं यूपी के कैश लेजर से एमपी के कैश लेजर में तीन हजार रुपए क्या कर सकता हूं, ट्रांसफर कर सकता हूं। कह रहा है कि above transfer can be done through the form GST PMT zero nine. तो मैं ये पीएमटी जीरो नाइन से कर सकता हूं। मतलब यूपी के ही चलान में अगर विद इन द चलान मेजर और माइनर हेड में कोई डेफिशिएंसी है, कुछ लोचा लपाटा है, तो वो आपका एडजस्ट हो सकता है। और यूपी और एमपी में अगर एक्सेस और डेफिसिट है, यूपी में एक्सेस है, एमपी में डेफिसिट है, यूपी के कैश लेजर में ज्यादा पैसा पड़ा है, एमपी के कैश लेजर में कम पैसा पड़ा है, तो मैं यूपी के कैश लेजर से पैसा ट्रांसफर कर सकता हूं एमपी के कैश लेजर में, बशर्ते मेरे पास यूपी में कोई लायबिलिटी नहीं होनी चाहिए। However, no such transfer shall be allowed if the said registered person has any unpaid liability in his liability ledger. तो यूपी के लायबिलिटी लेजर में अगर कोई लायबिलिटी नहीं है, यूपी के लायबिलिटी लेजर में अगर कोई लायबिलिटी नहीं है, तो यूपी के कैश लेजर में जो एक्सेस पैसा पड़ा है उसे एमपी के कैश लेजर में ट्रांसफर किया जा सकता है। ठीक है, इसके बाद आता है electronic liability register. Electronic liability register को डेबिट किया जाता है उस अमाउंट से जो आपसे ड्यू है। आपसे कौन सी अमाउंट ड्यू है? टैक्स का पैसा, इंटरेस्ट का पैसा, लेट फीस का पैसा, कोई भी अमाउंट जो आपने, ये सेल्फ असेस था, जो सेल्फ असेस था, आप कह रहे हो कि आपको जो टैक्स का पैसा देना है, इंटरेस्ट का पैसा देना है, अथॉरिटी के हिसाब से, असेसिंग अथॉरिटी के हिसाब से आपसे जो टैक्स का पैसा लेना निकलता है, इंटरेस्ट का पैसा लेना निकलता है, पेनल्टी का पैसा लेना निकलता है, वो सारी चीजें डेबिट कर दी जाएंगी। मतलब वो पैसा जो आप खुद क्लेम कर रहे हो टैक्स का, इंटरेस्ट का, पेनल्टी का, कि हमें देना है गवर्नमेंट को, वो लायबिलिटी लेजर में आ जाएगा। जो गवर्नमेंट ने 73 और 74 में आपके अगेंस्ट डिमांड खड़ी करी है, वो पैसा भी आपका लायबिलिटी लेजर में डेबिट कर दिया जाएगा।
और जब आप इसका पेमेंट करोगे, टैक्स का पेमेंट, टैक्स का पेमेंट आप क्रेडिट लेजर से कर सकते हो, तो आपका क्रेडिट लेजर से जब पेमेंट होगा तो आपकी लायबिलिटी क्रेडिट हो जाएगी। जब कैश लेजर से पेमेंट होगा तो आपकी लायबिलिटी क्रेडिट हो जाएगी। ये हमारे लेजर्स हैं जो गवर्नमेंट मेंटेन कर रही है। हमारी जो लायबिलिटी है वो गवर्नमेंट के लिए रिसीट है। मुझे जो पैसा देना है गवर्नमेंट को वो गवर्नमेंट के लिए रिसीट है। We are debtors for the government and for us government is creditor. Government के लिए हम डेटर हैं, तो गवर्नमेंट हमारे बैलेंस को डेबिट करेगी और जब उसको पैसा मिल जाएगा तो वो क्रेडिट करेगी। हमें गवर्नमेंट को पैसा देना है तो हम गवर्नमेंट को बुक्स में क्रेडिट करेंगे, लेकिन जब पे कर देंगे तो गवर्नमेंट को डेबिट करेंगे। तो ये जो लायबिलिटी लेजर है ये हम मेंटेन नहीं कर रहे, ये गवर्नमेंट मेंटेन कर रही है। तो liability ledger is nothing but same as debtors account, it is same as debtors account. Government ने अपने डेटर का अकाउंट बनाया और गवर्नमेंट के डेटर कौन है? हम। गवर्नमेंट को हमसे पैसा लेना है, तो गवर्नमेंट को जो हमसे पैसा लेना है वो हमारे पास लायबिलिटी लेजर में डेबिट हो जाता है, और जब हम गवर्नमेंट को पेमेंट कर देते हैं तो लायबिलिटी लेजर को क्रेडिट कर दिया जाता है। पेमेंट कैसे करेंगे? कैश लेजर से और क्रेडिट लेजर से। पेमेंट करने के हमारे पास दो ही मोड है, हम कैश लेजर से पेमेंट कर सकते हैं और हम क्रेडिट लेजर से पेमेंट कर सकते हैं। अब क्रेडिट लेजर में क्या होगा सर? क्रेडिट लेजर में, क्रेडिट लेजर में, क्रेडिट लेजर में, क्रेडिट लेजर में जब आप, जब आप, जब आप credit ledger, credit ledger, cash ledger, credit ledger गायब हो गया, चलो कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूं। Credit ledger, credit ledger, credit ledger, credit ledger, electronic credit ledger. जब आप आईटीसी क्लेम करोगे, जब आईटीसी क्लेम करोगे तो आपका क्रेडिट लेजर क्रेडिट कर दिया जाएगा। ठीक है, ये जो आपने आईटीसी क्लेम किया है as per GSTR three B, as per GSTR three B, आपने जो आईटीसी क्लेम करा है उससे ये डेबिट हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा, और ये डेबिट होगा जब आप अपना टैक्स ड्यू पे कर दोगे, जब आप अपना टैक्स ड्यू पेड कर दोगे, मतलब आपने आईटीसी क्या कर लिया, क्लेम कर लिया, या मैं कह लूं कि आपने आईटीसी क्या कर लिया, एडजस्ट कर लिया, आपने आईटीसी एडजस्ट कर लिया, तो आपका क्रेडिट लेजर क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। ठीक है जी, सिंपल है। ठीक है, चलो credit ledger, electronic credit ledger shall be maintain in the PMT zero two. Each registered person eligible for ITC under the common portal and can claim the ITC under the act and credited to the said ledger. तो आपका जो आईटीसी है वो आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में क्रेडिट कर दिया जाएगा। आपके ईसीएल को डेबिट किया जाएगा जब आप अपनी लायबिलिटी को पे करोगे। आप आईटीसी का यूटिलाइजेशन नहीं कर सकते, can not be utilise for the tax payable under RCM. जो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स देना है उसको पे करने के लिए आप आईटीसी को एडजस्ट नहीं कर सकते। तो मतलब जो आपने इनवर्ड सप्लाई ली है, जो आपने इनवर्ड सप्लाई ली है जिसपे आपको आरसीएम में टैक्स देना है, उस टैक्स को पे करने के लिए आप आईटीसी कभी भी क्लेम नहीं कर सकते। Where a registered person has claimed the refund of the tax which has been wrongly paid or in excess through the electronic credit ledger, the said refund, if found admissible, will be credited to the electronic credit ledger. तो कह रहा है कि अगर आपने ज्यादा क्रेडिट ले लिया है तो उस केस में जो एक्सेस क्रेडिट आपको दिया गया है, मतलब रिफंड दिया गया है, वो रिफंड आपका वापस से ऐड कर दिया जाएगा। नॉट सो इंपॉर्टेंट, आप इसको इग्नोर करो। आपके पास क्रेडिट लेजर, लाइबिलिटी लेजर बनाने को नहीं आने वाले, उसके लिए आप परेशान मत हो। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो यहां पर निकल कर आ रहा है वो निकल कर आ रहा है सेक्शन नंबर 50। वो आपके पास निकल कर आ रहा है सेक्शन नंबर 50। सेक्शन नंबर 50 क्या कहता है ये मैं आपको ऐसे समझाता हूं, इसको बुक से रीड करने की जरूरत नहीं है। सेक्शन नंबर 50 क्या कहता है? सेक्शन नंबर 50, सेक्शन नंबर 50 आपसे कह रहा है कि अगर आपने अगर आपने अपना रिटर्न आपने अपना return and tax late deposit किया है, आपने अपना रिटर्न और टैक्स लेट डिपॉजिट किया है, तो ऐसे केस में आपको इंटरेस्ट लगेगा at the rate of 18% per annum, 18% per annum for the delay, for the delayed period. ITC interest लगेगा at the rate of at the rate of 18% per annum for the delayed period on net tax payable, on the net tax payable. Net tax payable का मतलब, नेट टैक्स पेबल का मतलब, नेट टैक्स पेबल का मतलब आपका जो आउटपुट टैक्स है, आपका जो आउटपुट टैक्स है, आपका जो आउटपुट टैक्स है माइनस आईटीसी, माइनस आईटीसी। मतलब जैसे मान लीजिए, मान लीजिए आपका आपका सितंबर का रिटर्न कब जाता है? आपका सितंबर का रिटर्न जाता है ट्वेंटियथ अक्टूबर तक, ट्वेंटियथ अक्टूबर तक ये ड्यू डेट है, ये रिटर्न फाइल करने की और टैक्सेस जमा करने की ड्यू डेट है। कितने रुपए का टैक्स जाना था सर? मान लीजिए आपका आउटपुट टैक्स था, आपका आउटपुट टैक्स था एक लाख रुपए का और आपके पास आईटीसी था मान लेते हैं तीस हजार रुपए का, आईटीसी था आपके पास तीस हजार रुपए का, यानी कि नेट टैक्स जो आपको देना था वो देना था सेवेंटी थाउजेंड रुपीज का। आपने क्या किया, आपने अपना टैक्स पे करा, आपने अपना टैक्स पे करा, लेट सपोज बीस अक्टूबर को जाना था, आपने ये पे करा पंद्रह जनवरी को, पंद्रह जनवरी को आपने डिपॉजिट करा सितंबर का टैक्स।
डिपॉजिट करा सितंबर का टैक्स, तो आपका डीले कितना हो गया बेटा, डीले कितना हो गया सर? अक्टूबर के लगभग लगभग 11 दिन, नवंबर के 30 दिन, दिसंबर के 31 डेज और जनवरी के 15 दिन, जनवरी के 15 दिन। टोटल डीले कितना हो गया सर? 11 प्लस 30 41, 41 प्लस 15 56, 56 प्लस 30 87, 88 डेज का डीले हो गया। तो इस केस में जो नेट टैक्स पेबल है 70,000 का आपको 18% देना पड़ेगा फॉर 88 डेज, फॉर 88 डेज। 70,000 का आपको 18% देना पड़ेगा, 70,000 का 18% देना पड़ेगा फॉर 88 डेज। ये आ रहा है 3038, आपको 3038 रुपीस का इंटरेस्ट गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके पास आपके पास रिटर्न एंड टैक्स आपने टाइमली जमा कर दिया था, आपके पास डिमांड आई है, आपके पास डिमांड आई है, डिमांड आई है मान लेते हैं सेक्शन 73 के अंदर और सेक्शन 74 के अंदर डिमांड आई है, ठीक है, आपने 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 टैक्स की चोरी करी है और अब आपके पास 73 और 74 में डिमांड आई है कि आपसे टैक्स का पैसा बनता है, आपसे टैक्स का पैसा बनता है। तो अगर आपके पास डिमांड आई है तो ऐसे केस में आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा at the rate of 18% per annum for the delayed payment, for the delayed period on output tax liability, यानी कि आप आईटीसी जो है वो क्लेम नहीं कर सकते। तो जैसे मान लेते हैं आपने आपने सितंबर का आपने सितंबर का सेल्फ असेस्ड सत्तर हजार रुपए 15 जनवरी को जमा कर दिया। अब सरकार ने आपसे कहा कि सर सितंबर का जो टैक्स था वो अंडर पेड था, आपका सितंबर का टैक्स जो था वो अंडर पेड था by rupees by rupees fifty thousand, by rupees fifty thousand. तो ऐसे केस पे इस पूरे फिफ्टीन थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड पे आपको 18% पर एनम देना पड़ेगा। अब मान लीजिए आपने ये फिफ्टी थाउजेंड रुपीज जाके जमा करे 15 मई को, आपने 15 मई को जमा करे, तो अब आपको 18% देना पड़ेगा। आपके पास 21 अक्टूबर से 15 मई तक कितना डिले हो गया सर? आपके पास अक्टूबर के 11, नवंबर के 30, दिसंबर के 31, जनवरी के 31, फरवरी के 28, मान के चल रहा हूं लीप ईयर नहीं है, मार्च के 31, अप्रैल के 30 और आपके पास मई के 15। टोटल कितने दिन का डिले हो गया सर? 11 plus 30 plus 31 plus 31 plus 28 plus 31 plus 30 plus 15, total आपके पास 207 दिन का डिले हो गया। यानी कि जो पचास हजार रुपए हैं आपके, उस पचास हजार पे आपको 18% का ब्याज देना पड़ेगा 207 दिनों के लिए।
207 दिनों के लिए। तो 50,000 का 18% इंटू 207 डिवाइडेड बाय 365 यानी कि 5104, 5104। ठीक है, रीड करवा दूं। Every person who is liable to pay tax fails to pay the tax or any part thereof to the government within the period prescribed, जो आपको ड्यू डेट दी गई है, ड्यू डेट तक अगर आपने टैक्स नहीं दिया तो आपको for the period for which आपका टैक्स अनपेड रहेगा उस पीरियड के लिए अपने आप से आपको 18% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट देना पड़ेगा। प्रोवाइडेड that आपका जो इंटरेस्ट है on the tax payable in respect of the supplies made during a tax period and declared in the return, मतलब जो आपने डिक्लेयर करी रिटर्न में, मतलब जो सेल्फ असेस्ड है, जो सेल्फ असेस्ड टैक्स है, तो जो इंटरेस्ट है on the tax payable made during a tax period and declared in the return for the said period furnished after the due date, आपने रिटर्न फर्निश करी आफ्टर द ड्यू डेट, मतलब कि आपका जो सेल्फ असेस्ड टैक्स है अगर वो आपने लेट जमा किया, रिटर्न लेट फाइल करी, टैक्स आपने लेट जमा किया, तो ऐसे केस में आपको जो इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा उस पैसे पे जो आपने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में से दिया है। आपको इंटरेस्ट लगेगा उस पैसे पे जो आपने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से दिया है। तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से जो पेमेंट जाती है वो आफ्टर क्लेमिंग आईटीसी जाती है। आईटीसी क्लेम करने के बाद जो पैसा है वो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से जाता है। However, where such return is furnished after the commencement of any proceedings, आपके अगेंस्ट 73 और 74 की प्रोसीडिंग्स चालू हो गई हैं और उसके बाद आपने रिटर्न फाइल करी, 73 और 74 की प्रोसीडिंग्स चालू हो गई हैं और उसके बाद आपने रिटर्न फाइल करी, तो ऐसे केस में इंटरेस्ट आपसे कलेक्ट किया जाएगा आउटपुट टैक्स लायबिलिटी पे, that is before claiming the ITC. मतलब खुद से अगर आप रिटर्न फाइल करते हो लेकिन लेट फाइल करते हो तो नेट टैक्स लायबिलिटी पे इंटरेस्ट लगता है, लेकिन 73 और 74 का नोटिस आने के बाद आप रिटर्न फाइल करते हो, 73 74 का नोटिस आने के बाद आप टैक्स का पेमेंट करते हो, तो उस केस में आपको आउटपुट टैक्स लायबिलिटी पे इंटरेस्ट लगता है, आपको आईटीसी का एडजस्टमेंट नहीं मिलता। ठीक है, इसके बाद सरकार कहती है कि अगर आपने इंटरेस्ट रॉन्गली अवेल और रॉन्गली यूटिलाइज कर लिया है, रॉन्गली अवेल रॉन्गली यूटिलाइज कर लिया है, तो सेक्शन 50 में लिखा है कि मैक्सिमम रेट 24% का लगेगा, लेकिन अभी तक सरकार ने इस पे 18% ही नोटिफाई किया है। कुल मिलाकर कहने का मतलब आपको जो दिमाग में रखना है कि सर अगर आपने टैक्सेस की चोरी करी और आपने टैक्सेस का लेट पेमेंट करा तो उस केस पे आपको डिलेड पीरियड के लिए 18% का इंटरेस्ट देना है। उस केस में आपको 18% का इंटरेस्ट देके चलना है। आपके पास एक ही इंटरेस्ट रेट इफेक्टिव पे है, दैट इज 18%। टैक्स लेट पे करा 18%, 73 74 में डिमांड आई 18%, आईटीसी गलत क्लेम कर लिया, रिवर्स किया, इंटरेस्ट लगेगा 18%। गलत टैक्स लायबिलिटी रिड्यूस कर ली, बाद में रिकवर करी गई, इंटरेस्ट लगेगा at the rate of 18%। Example देखते हैं। मिस्टर आलोक है, एक रजिस्टर्ड सप्लायर है टैक्सेबल गुड्स के। इन्होंने फाइल करी अपनी three B for the month of Jan 2023 on fifteenth April 23। इन्होंने जीएसटीआर थ्री बी जनवरी महीने की, जो कि चली जानी चाहिए थी ट्वेंटियथ ऑफ फेब तक, जो कि चली जानी चाहिए थी ट्वेंटियथ ऑफ फेब तक, ट्वेंटियथ फेब 23 तक चली जानी चाहिए थी, जो आपने जमा करी है 15 अप्रैल 23 को। Prescribe due date twentieth Feb थी। The amount of net GST payable in cash, इनको जो कैश में GST देना था वो था 36,500, जो इन्होंने पे करा 15 अप्रैल को। तो आपने रिटर्न लेट फाइल करा और आपने टैक्स का पेमेंट लेट करा। आपने डीले कितना किया है? आपने डीले किया है 21 फरवरी से 15 अप्रैल तक का। टोटल 54 डेज का आपने डीले करा है। 36,500 पे 18% का इंटरेस्ट लगेगा 54 डेज के हिसाब से 972। एबीसी लिमिटेड ने अपनी रिटर्न फाइल कर दी थ्री बी की for the month of July within the due date, मतलब आपने जुलाई की रिटर्न 20 अगस्त तक फाइल कर दी है, ठीक है। Post filing the return, post filing the return आपको पता लगता है registered person has notice during the September that the tax due for the month of July have been short paid for rupees चालीस हजार। आप रिटर्न फाइल कर चुके हो, रिटर्न फाइल करने के बाद आपको पता लगता है कि आपने शॉर्ट टैक्स पे करा है चालीस हजार रुपए का। रिटर्न फाइल करने के बाद आपको पता लग रहा है कि आपने चालीस हजार रुपए का टैक्स कम पे करा है। आपने ये शॉर्टफॉल चालीस हजार रुपए की सितंबर के महीने में पे करी। सितंबर का महीने की जो पेमेंट जाती है वो अक्टूबर में जाती है, सितंबर के महीने की पेमेंट अक्टूबर में जाती है। तो आपने ये चालीस हजार रुपए जो 20 अगस्त को जाने चाहिए थे, ये चालीस हजार रुपए आपने 20 अक्टूबर को जमा करे। कैश लेजर से तीस हजार, क्रेडिट लेजर से दस हजार। इंटरेस्ट कितने पे लगेगा? इंटरेस्ट तीस हजार पे लगेगा कि इंटरेस्ट चालीस हजार पे लगेगा? सर रिटर्न फाइल हो चुकी है, रिटर्न फाइल करने के बाद अगर टैक्स का पेमेंट होगा तो सर आपका जो इंटरेस्ट लगेगा वो आपकी टैक्स लायबिलिटी पे लगेगा। आपका जो इंटरेस्ट लगेगा वो आपके टैक्स लायबिलिटी पे लगेगा, यानी कि चालीस हजार रुपए पे। आपका 20 अगस्त तक पेमेंट जाना चाहिए था, 21 अगस्त से इंटरेस्ट लगना शुरू होगा, 20 अक्टूबर तक इंटरेस्ट लगेगा, टोटल 61 डेज का। चालीस हजार पे 18% देना पड़ेगा आपको 61 डेज के लिए 1203 रुपए। क्लियर है जी? क्लियर है? So this is all about payment of tax, इसको भी हमने कंप्लीट कर लिया है। चलिए बच्चों, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं नया चैप्टर जिसका नाम है tax invoice e-way bill. Tax invoice के अंदर मेन सेक्शन है सेक्शन नंबर 31, वो मैंने आप लोगों को कवर अप करवा दिया है along with time of supply. इसके अलावा छोटी मोटी बातें हैं वो आप लोग सेल्फ से भी करोगे तो हो जाएगा, क्योंकि उसमें समझाने लायक कुछ है नहीं।
ई इनवॉइसिंग की जो लिमिट है वो अच्छे से याद कर लेना, और मेन है इसके अंदर ई वे बिल जो मैं आपको इस वीडियो में कवर करा दूंगा। इसके अलावा एक चैप्टर हमारे पास रिटर्न्स का पेंडिंग है। I would suggest you कि अगर मैं रिटर्न का वन शॉट भी बनाऊंगा तो लगभग लगभग उतना ही टाइम लगेगा जितना कि हमारा रेगुलर क्लास में लगता है। तो मैं आपको यही एडवाइस देना चाहूंगा कि आप उसको instead of one shot revision उसे आप कवर अप कर लो हमारी क्लास वीडियो के साथ, राइट। तो उस चैप्टर को वहां से टेकअप कर लो। अब जल्दी से हम लोग स्टार्ट करते हैं with the e way bill, right.
E way bill आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसको स्टार्ट करें उससे पहले इसका बैकग्राउंड समझ लेते हैं एंड then हम इसके प्रोविजंस को रीड कर लेंगे कि ये कहना क्या चाहता है और हमसे क्या एक्सपेक्टेशन रखता है। ठीक है मित्रों, किसकी बात करने जा रहे हैं सर? हम लोग बात करने जा रहे हैं ई वे बिल की। ई वे बिल, आ जाइए। ई वे बिल, अगर आप इसके नाम को देखो तो इसके नाम में ही इसका मीनिंग छुपा हुआ है। E way bill, electronic way bill. E way bill is what? Electronic way bill. Way क्या होता है? What is way? Electronic way bill. Sir ये बिल, ये बिल एक तरीके का डॉक्यूमेंट है, ये एक डॉक्यूमेंट है जो हम जनरेट करते हैं ऑन GST पोर्टल। ये एक डॉक्यूमेंट है जो हम जनरेट करते हैं ऑन GST पोर्टल। ये डॉक्यूमेंट का काम क्या है सर? ये डॉक्यूमेंट का काम है इन्फॉर्म करना गवर्नमेंट को, इन्फॉर्म करना गवर्नमेंट को regarding the movement of goods. जब आप गुड्स की मूवमेंट करते हो एक जगह से दूसरी जगह, जब आप गुड्स की मूवमेंट करते हो एक जगह से दूसरी जगह, उस मूवमेंट की इंफॉर्मेशन सरकार को देना, इसको बोलते हैं ई वे बिल। तो ई वे बिल एक डॉक्यूमेंट है, ई वे बिल एक डॉक्यूमेंट है जिसमें आप सरकार को इन्फॉर्म करते हो regarding the movement of goods. आप वे बताते हो कि सर कहां से गुड्स कहां जा रहे हैं। आप इस वे में, इस वे में आप सरकार को बताते हो कि सर गुड्स का ओरिजिन कहां है और गुड्स का डेस्टिनेशन कहां है, गुड्स का ओरिजिन कहां है और गुड्स का डेस्टिनेशन कहां है। सर ये सरकार ने क्यों किया? सरकार ने ये इसलिए किया, ई वे बिल क्यों लाया गया, उसका एक रीजन है ताकि हम फेक इनवॉइसेस को कर्ब कर सकें।
फेक इनवॉइसेस को हम लोग क्या कर सके, कर्ब कर सके, उसके लिए सरकार ने प्रोविजन लाया ईवे बिल का। फेक इनवॉइसेस क्या होती हैं सर? जहां पर इनवॉइसेस इशू कर दी जाती हैं, जहां पर इनवॉइसेस इशू कर दी जाती हैं without, without supply of goods, आपने कोई भी गुड्स सप्लाई नहीं करे लेकिन आपने इनवॉइस इशू कर दी। सर इससे क्या होगा? इससे यह होगा कि रिसिपिएंट को इस फेक इनवॉइस के बेसिस पे आईटीसी मिल जाएगा। इस फेक इनवॉइस के बेसिस पे रिसिपिएंट को क्या मिल जाएगा? आईटीसी मिल जाएगा। मैं बिल्कुल एक सत्य घटना आपको बता रहा हूं। मेरे घर के पास एक सज्जन रहते हैं, इनका नाम मैं बदल देता हूं। मेरे घर के पास एक सज्जन रहते हैं मिस्टर एक्स। ओल्ड रिजीम में जब वैट हुआ करता था तो पता है ये क्या करते थे? ओल्ड रिजीम में जब वैट हुआ करता था, सीएसटी हुआ करता था, तो इन्होंने बहुत सारी फर्म्स, बहुत सारी फर्म्स रजिस्टर करा रखी थी। अलग-अलग नाम से इन्होंने फर्म्स को रजिस्टर करा रखा था, राइट। कुछ अपने नाम पे, कुछ बेटे के नाम पे, कुछ वाइफ के नाम पे, कुछ बहू के नाम पर, अलग-अलग नाम से इन्होंने फर्म्स को रजिस्टर करा रखा था। इन फर्म्स का काम क्या था? इन फर्म्स का काम था फेक इनवॉइसेस इशू करना। इन फर्म्स का काम क्या था? फेक इनवॉइसेस इशू करना। होता क्या था, जैसे मान लो कोई माल है, लेट से इलेक्ट्रॉनिक के गुड्स जा रहे हैं इस ट्रक में, इलेक्ट्रॉनिक आइटम जा रहा है इस ट्रक में, और ये आइटम जो जा रहा है विदाउट, विदाउट बिल जा रहा है, ठीक है। टीवी वगैरह है यहाँ पे, एसी वगैरह है इस, इस ट्रक के अंदर, और ये जो माल जा रहा है बेटा ये विदाउट बिल जा रहा है। विदाउट बिल जा रहा है मतलब सर ब्लैक का माल है, ब्लैक का माल है। ये सेल हमें सरकार को रिपोर्ट नहीं करनी थी, बिना बिल का ये माल जा रहा है। रास्ते में क्या होता था, रास्ते में हमको वैट ऑफिसर्स मिल गए, सेल्स टैक्स ऑफिसर जिनको बोलते हैं। रास्ते में हमें सेल्स टैक्स ऑफिसर मिल जाते थे, और सेल्स टैक्स ऑफिसर क्या करते थे, सेल्स टैक्स ऑफिसर जब इस ट्रक की, इस ट्रक की रोक के इंस्पेक्शंस करते थे तो उनको दिखता था कि माल तो जा रहा है, माल कितने का जा रहा है, 50 लाख रुपए का माल जा रहा है, 50 लाख रुपए का माल जा रहा है, लेकिन बिल नहीं है, इस माल का कोई भी बिल नहीं है। तो यहां पर मौका दिया जाता था कि आप हमको बिल प्रेजेंट करिए कि भाई ये कहां से आ रहा है माल, किसने बेचा है, इसका बिल प्रेजेंट करिए। तो यहां पर क्या होता था, ये मिस्टर एक्स क्या करते थे, फेक इनवॉइस इशू कर देते थे। जैसे मान लो ये माल जो है वो जेठालाल का है, ये माल किसका है, ये टीवी और एसी जो है ये जेठालाल का है, ठीक है। ये माल किसका है, जेठालाल का है।
तो जेठालाल का ये माल सीज हो रहा है, जेठालाल का ये माल सीज हो जाएगा। अगर जेठालाल बिल प्रेजेंट नहीं करेगा तो ये माल क्या हो जाएगा, सीज हो जाएगा। अब जेठालाल क्योंकि ये माल ब्लैक में खरीद रहा था, उसने इसके लिए, उसने इसके लिए ब्लैक में पेमेंट करी थी, कच्चे में पेमेंट करी थी, इसको उसका कोई बिल नहीं मिला। जब आप ब्लैक में पेमेंट करते हो तो आपको इसका कोई बिल नहीं मिलता, तो ब्लैक में पेमेंट करी गई थी, इसका हमें कोई बिल नहीं मिला। हम इसको ट्रांसपोर्ट कर रहे थे, रास्ते में सेल्स टैक्स ऑफिसर मिले, उन्होंने गाड़ी को रोककर गाड़ी को चेक किया तो वहां पर 50 लाख का माल तो मिला लेकिन बिल नहीं मिला। अब इन्होंने इसको टाइम दिया कि बेटा एक या दो दिन का टाइम है, जल्दी से तुम हमको प्रेजेंट करो इसका बिल, ये जो माल तुम दिखा रहे हो कि तुमने खरीदा है इसका बिल कहां है। तो ये जेठालाल मिस्टर एक्स के पास जाते हैं और मिस्टर एक्स क्या करते हैं, इनको फेक Invoice दे देते हैं। सर मिस्टर एक्स का क्या फायदा है? मिस्टर एक्स का फायदा है जेठालाल से मिस्टर एक्स को कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ अमाउंट मिल जाएगी। जेठालाल इनको क्या करेंगे सर, जेठालाल इनको मान लेते हैं 6 लाख रुपए या 5 लाख रुपए दे देंगे और ये बदले में उसको क्या दे देंगे, फेक Invoice दे देंगे। ये बदले में उसे फेक Invoice दे देंगे 50 लाख रुपए की। इससे क्या होगा, जेठालाल का माल बच जाएगा और मिस्टर एक्स की बैठे बैठाए बिना माल बेचे 5 लाख रुपए की कमाई हो गई। अब आप कहेंगे कि सर इसको क्या करना पड़ेगा, इसको अपनी सेल दिखानी पड़ेगी 50 लाख की, इसको तो इनकम टैक्स भी लग जाएगा। तो राजा बेटा ये फर्जी, फर्जी फर्म्स होती थी, ये फर्जी फर्म्स होती थी, ये अपना कोई भी रिटर्न वगैरह फाइल नहीं करते थे। तो इस तरीके के गंदे गंदे लोग थे मार्केट में जो सरकार को चूना लगा रहे थे, सरकार को चूना लगा रहे थे, फर्जी इनवॉइसेस इशू कर रहे थे, जिससे क्या हो रहा था, जिससे, जिससे रिसिपिएंट को, रिसिपिएंट को या तो आईटीसी मिल जाता था, रिसिपिएंट को या तो आईटीसी मिल जाता था, या फिर रिसिपिएंट के गुड्स जो है वो सीज होने से बच जाते थे, रिसिपिएंट के गुड्स जो है वो सीज होने से बच जाते थे। तो सरकार ने कहा देखो ऐसा है, देखो ऐसा है कि जब भी, जब भी गुड्स का मूवमेंट होगा, जब भी गुड्स का मूवमेंट होगा तो ऑब्वियसली हमें उन गुड्स के मूवमेंट का Invoice तो देना ही देना है। आपने सप्लाई करी है, Invoice तो होना ही चाहिए। साथ के साथ उस मूवमेंट की जानकारी आपको हमें पहले से देनी पड़ेगी, आपको ई वे बिल जनरेट करना पड़ेगा। और रास्ते में जब आपको GST ऑफिसर मिलेंगे तो वो GST ऑफिसर्स, GST ऑफिसर्स क्या करेंगे, GST ऑफिसर्स आपके ट्रक पे जो माल है उसको चेक करेंगे, आपके ट्रक पे जो माल है वो उसको चेक करेंगे, उसकी इनवॉइस को चेक करेंगे और ई वे बिल चेक करेंगे। अगर इसमें से कोई भी एक चीज उनको ना मिली, या तो इनवॉइस ना मिला या तो ई वे बिल ना मिला, तो फिर ये GST ऑफिसर्स के पास पावर है कि वो इस पूरे के पूरे कन्वेंस को और गुड्स को, कन्वेंस को और गुड्स को दोनों को क्या कर सकता है, कन्वेंस को और गुड्स को दोनों को क्या कर सकता है, सीज कर सकता है। कन्वेंस और गुड्स बेटा दोनों क्या हो सकते हैं, सीज हो सकते हैं अगर इनवॉइस या फिर ई वे बिल नहीं मिलता है तो। आपको अपने गुड्स के मूवमेंट की जानकारी देनी है कि इसका ओरिजिन कहां से हो रहा है। लेट्स से गुड्स कानपुर से अगर दिल्ली जा रहे हैं तो हमें ई वे बिल के अंदर बताना पड़ेगा कि गुड्स का मूवमेंट कानपुर से शुरू हो रहा है और गुड्स का मूवमेंट जो है वो दिल्ली में जाके टर्मिनेट हो जाएगा, राइट। रास्ते में ऑन हाईवेज, ऑन रोड्स हमारे GST ऑफिसर्स बीच-बीच में क्या करते हैं, इंस्पेक्शन करते रहते हैं, ठीक है। ये जगह-जगह पर ट्रक्स को रोककर उसका इंस्पेक्शन करते हैं, चेक करते हैं कि जो माल जा रहा है और जो इनवॉइस है वो आपस में टैली कर रही है कि नहीं कर रही, कहीं कोई लोग, कहीं कोई लोग बिना बिलिंग के गुड्स को सप्लाई तो नहीं कर रहे। अगर ऐसा होगा तो सर गुड्स तो सीज होंगे ही होंगे, जिस कन्वेंस के अंदर, जिस ट्रक के अंदर इनको ट्रांसपोर्ट किया जा रहा होगा वो भी क्या हो जाएगा, लायबल टू सीजर हो जाएगा, उसको भी कॉन्फिस्केट किया जा सकता है, ठीक है जी। तो ई वे बिल क्या है? ई वे बिल गुड्स के मूवमेंट की जानकारी है। What is the meaning of e-way bill and why it is required? E-way bill is an electronic document generated on the GST portal evidencing the movement of goods. आप मूवमेंट ऑफ गुड्स की जानकारी देते हो, ठीक है। Section 68 mandates the government, mandates that the government may require the person in charge of a conveyance carrying any consignment of goods exceeding such amount as may be specified to carry with him such document and such devices as may be prescribed. Rule 138 prescribes e-way bill as the document to be carried for the consignment of the goods in the prescribed cases. तो जो इस ट्रक का ड्राइवर है, जो इस ट्रक का ड्राइवर है वो अपने साथ इनवॉइस और ई वे बिल दोनों कैरी करेगा, इनवॉइस और ई वे बिल दोनों कैरी करेगा। अब समझो, ई वे बिल के दो पार्ट रहते हैं। ई वे बिल जो होता है, ई वे बिल, ई वे बिल इसको E W B zero one बोलते हैं। ई वे बिल जिस डॉक्यूमेंट में इश्यू होता है, जिस फॉर्म में इश्यू होता है, उसको E W B zero one बोलते हैं। ई वे बिल के दो पार्ट होते हैं, ई वे बिल के दो पार्ट होते हैं। इसका एक होता है पार्ट ए। पार्ट ए के अंदर, पार्ट ए के अंदर हम लोग कंसाइनर की डिटेल्स देते हैं, कंसाइनर की डिटेल्स देते हैं। डिटेल्स का मतलब उसका नाम, उसका एड्रेस, उसका GST नंबर। हम लोग कंसाइनी की डिटेल्स देते हैं। कंसाइनी की डिटेल्स का मतलब सर कंसाइनी का नाम, एड्रेस और उसका GST नंबर। हम लोग गुड्स की डिटेल देते हैं। गुड्स की डिटेल बोले तो सर, गुड्स की डिटेल बोले तो कि गुड्स की वैल्यू कितनी है, गुड्स का एचएसएन कोड कितना है, गुड्स पे कौन सा GST रेट लगता है, ये सारी इंफॉर्मेशन हम देते हैं। इसके अलावा हम लोग क्या इंफॉर्मेशन देते हैं कि सर ओरिजिन कहां से हो रहा है, सर डेस्टिनेशन कहां पर है, ओरिजिन और डेस्टिनेशन के बीच में कितने किलोमीटर्स की जर्नी है, वो किलोमीटर्स भी हम लोग यहां पर क्या करते हैं, मेंशन करके चलते हैं। ये सारी इंफॉर्मेशन पार्ट ए में दी जाती है और इसका एक पार्ट बी भी होता है, और इसका एक पार्ट बी भी होता है। पार्ट बी में हम लोग ट्रांसपोर्टर की डिटेल लेते हैं। इसमें हम लोग सारी ट्रांसपोर्टर की डिटेल लेते हैं। जैसे अगर ट्रक से नंबर जा रहा है तो उस ट्रक का नंबर क्या है, व्हीकल का नंबर क्या है, जो ड्राइवर है उसका नाम क्या है, ड्राइवर का नाम क्या है, उसका लाइसेंस नंबर क्या है, ठीक है, उसका आधार नंबर क्या है, ये सारी चीजें हम लोग पार्ट बी के अंदर लेते हैं। तो पार्ट ए में हमारे पास गुड्स की डिटेल आ जाएगी, कंसाइनर कंसाइनी की डिटेल्स आ जाएगी, ओरिजिन डेस्टिनेशन की डिटेल आ जाएगी और पार्ट बी में ट्रांसपोर्टर की डिटेल आ जाएगी। मतलब गुड्स का मूवमेंट कमेंस होने से पहले ईवे बिल हम लोग को जनरेट करना होता है before the movement of goods, before the commencement of movement of goods. ठीक है, गुड्स का मूवमेंट कमेंस हो उससे पहले हमें ईवे बिल जनरेट करना होता है। मतलब मूवमेंट कमेंस होने से पहले सरकार के पास सारी जानकारी आ जाती है कि भाई कंसाइनर कौन है, कौन माल भेज रहा है, कंसाइनी कौन है, कौन माल रिसीव करने वाला है, उसका नाम, उसका पता, उसका GSTN वगैरह। गुड्स की डिटेल आ जाती है सर, जो गुड्स ट्रांसपोर्ट करे जा रहे हैं वो कौन से हैं, उनकी वैल्यू क्या है, उनका एचएसएन कोड क्या है, उन पे क्या GST लगता है। अच्छा, इवन इनवॉइस नंबर भी आप बताते हो, किस इनवॉइस के थ्रू, किस इनवॉइस के थ्रू ये जा रहा है, डेट ऑफ जर्नी क्या है, डेट ऑफ जर्नी क्या है, ये भी आप उसके अंदर मेंशन कर देते हो। ओरिजिन क्या है, डेस्टिनेशन क्या है, कितने किलोमीटर्स आप ट्रेवल करोगे, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें आप क्या करते हो, ये सारी चीजें आप ईवे बिल के अंदर सरकार को बताते हो कमेंसमेंट ऑफ मूवमेंट से पहले। मूवमेंट शुरू हो उससे पहले सरकार के पास ये सारी इंफॉर्मेशन रहती है। ऑनलाइन आप ये सारी इंफॉर्मेशन GST पोर्टल पे पहले से अपलोड करके चलते हो, राइट। अच्छा, सर क्या हर बार हमें ई वे बिल जनरेट करना है? क्या एवरी मूवमेंट, एवरी मूवमेंट के लिए हमें ई वे बिल जनरेट करना है? तो ई वे बिल आपको जनरेट करना पड़ता है। ई वे बिल की रिक्वायरमेंट आती है जब आपके कंसाइनमेंट की वैल्यू एक्सीड करती है फिफ्टी थाउजेंड को। जब आपके कंसाइनमेंट की वैल्यू एक्सीड करती है फिफ्टी थाउजेंड को। और कंसाइनमेंट की वैल्यू का मतलब क्या होता है सर? कंसाइनमेंट वैल्यू का मतलब होता है आपकी value of supply of taxable goods, ठीक है, टैक्सेबल गुड्स की value of supply plus GST, taxable goods की value of supply plus GST, plus GST, इसको मिलाकर, इसको मिलाकर हमारे पास क्या बनती है? Consignment value. इसको मिलाकर हमारे पास क्या बनती है सर? इसको मिलाकर हमारे पास बनती है कंसाइनमेंट वैल्यू। एवरीवन, तो कंसाइनमेंट वैल्यू के अंदर दो चीजें आएंगी, एक आएगा आपके पास टैक्सेबल गुड्स की जो वैल्यू ऑफ सप्लाई है और जो आपका GST का रेट है, वो आपकी दोनों चीजों को मिलाकर चेक किया जाता है। अच्छा, अगर मान लो कोई व्यक्ति है, मान लो कोई व्यक्ति है मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स है, ये टैक्सेबल सप्लाई भी करते हैं और ये एग्जेम्प्ट सप्लाई भी करते हैं। इन्होंने इनवॉइस इशू किया और उसमें बताया कि टैक्सेबल सप्लाई जो है वो तीस हजार रुपए की है और आपकी जो एग्जेम्प्ट सप्लाई है, आपकी जो एग्जेम्प्ट सप्लाई है वो पच्चीस हजार रुपए की है। GST जो है वो बारह परसेंट की लगेगी ऑन थर्टी थाउजेंड। GST जो है वो बारह परसेंट की लगेगी ऑन थर्टी थाउजेंड। थर्टी थाउजेंड पे क्यों लगेगी? क्योंकि सर, क्योंकि सर, क्योंकि सर आपकी टैक्सेबल सप्लाई तीस हजार की है, तो ये हो गया तीन हजार छह सौ रुपए, टोटल मिलाकर हो गया fifty eight thousand six hundred rupees. तो आपकी invoice fifty eight thousand six hundred rupees की है, लेकिन अगर आप यहां पे कंसाइनमेंट वैल्यू निकालोगे तो आपकी कंसाइनमेंट वैल्यू कितनी आएगी? आपकी कंसाइनमेंट वैल्यू निकल कर आएगी थर्टी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तीस हजार रुपए की टैक्सेबल सप्लाई और तीन हजार छह सौ रुपए का GST, आपकी कंसाइनमेंट वैल्यू निकल कर आएगी थर्टी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। क्या यहां पर ई वे बिल की रिक्वायरमेंट है? नो, यहां पे कोई भी ई वे बिल की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो सरकार कहती है कि ई वे बिल की रिक्वायरमेंट तब है जब कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार से ज्यादा है। मतलब सरकार कह रही है कि up to fifty thousand, up to fifty thousand हम चीजों को ट्रैक नहीं करेंगे, कोई बात नहीं, लेकिन पचास हजार रुपए से ज्यादा का सामान अगर तुम मूव करोगे, पचास हजार से ज्यादा का सामान अगर तुम मूव करोगे तो उसको हम ट्रैक करके चलेंगे, उसका हमें रिपोर्ट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अच्छा, ई वे बिल कौन जनरेट करेगा? कंसाइनर जनरेट करेगा कि कंसाइनी?
ई वे बिल कौन जनरेट करेगा? सर ई वे बिल जनरेट करेगा वो व्यक्ति, वो व्यक्ति जो कॉज करेगा मूवमेंट ऑफ गुड्स, जो भी मूवमेंट लेकर आएगा। अगर सप्लायर रिस्पॉन्सिबल है गुड्स में मूवमेंट के लिए तो सप्लायर को ई वे बिल जनरेट करना पड़ेगा। अगर रिसिपिएंट रिस्पॉन्सिबल है मूवमेंट लाने के लिए तो उस केस में रिसिपिएंट जो है वो आपका ई वे बिल जनरेट करेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो मिस्टर एक्स कहते हैं कि उन्होंने सप्लाई करे हैं गुड्स, सप्लाई करे हैं goods worth of rupees one lakh, worth of rupees one lakh to mister Y and agrees to deliver goods at factory of mister Y, और एग्री कर रहा है कि उसको वो डिलीवर करेगा at the factory of mister Y. तो यहां पे मूवमेंट किसने कॉज करी है? यहां पर मूवमेंट किसने कॉज करी है? सर यहां पर मूवमेंट कॉज करी है मिस्टर एक्स ने, और मिस्टर एक्स ही क्या हो जाएंगे यहां पर लायबल होंगे for generation of e way bill, liable है फॉर ई वे बिल जनरेशन, ये ही लायबल है फॉर ई वे बिल जनरेशन। लेकिन अगर, अगर मैं आपसे ये कहूं कि मिस्टर एक्स कहते हैं, मिस्टर एक्स हैं, इन्होंने सप्लाई करे हैं goods to mister Y worth of rupees one lakh and delivered it at his factory, delivered at his shop कर देते हैं, delivered at his shop. Mister Y will transport goods to his factory. अब यहां पर मिस्टर वाई खुद अपने गुड्स को मूव कर रहे हैं। मिस्टर एक्स ने सेल करी और मिस्टर एक्स ने कहा कि भाई देख ऐसा है, मैं तेरे को माल अपनी शॉप पे डिलीवर करूंगा, तुझे इसको अपनी फैक्ट्री लेके जाना है, अपने घर लेके जाना है, अपनी गर्लफ्रेंड के घर लेके जाना है, अपनी मम्मी के घर लेके जाना है, ये तेरी हेडेक है, मेरी हेडेक नहीं है। मैं तेरे को गुड्स अपनी शॉप पे डिलीवर कर दूंगा, इसके बाद तुझे उसे आगे जहां पर भी लेके जाना है ये तेरी जिम्मेदारी है, तू इसको ट्रांसपोर्ट करेगा। तो यहां पर मिस्टर वाई मूवमेंट लेकर आ रहे हैं। यहां पे मूवमेंट किसने कॉज करी है? यहां पे मूवमेंट कॉज करी है, यहां पे मूवमेंट कॉज करी है बाय मिस्टर वाई, और मिस्टर वाई क्या करेंगे? ई वे बिल जनरेट करेंगे।
बात समझ में आ गई? चलिए, when it is required to be generated, कब ई वे बिल जनरेट करना है? E way bill is mandatory in case of movement of goods of the consignment value exceeds 50,000। जब आपकी कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार रुपए से ज्यादा है तो it becomes mandatory for you to generate the e way bill. Mandatory हो जाएगा जब आपकी कंसाइनमेंट की वैल्यू पचास हजार को एक्सीड करेगी। अच्छा, मूवमेंट का रीजन कुछ भी हो सकता है। मूवमेंट का रीजन सप्लाई हो सकती है, मूवमेंट का रीजन अदर देन सप्लाई भी हो सकता है। मूवमेंट का रीजन सप्लाई भी हो सकता है, मूवमेंट का रीजन अदर देन सप्लाई भी हो सकता है। सर अदर देन सप्लाई कैसे मूवमेंट हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। जैसे मान लीजिए, मान लीजिए other than supply, movement other than supply, movement other than supply, supply के अलावा कैसे मूवमेंट हो सकती है उसके कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको देना चाहता हूं। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए हम गुड्स को भेज रहे हैं जॉब वर्कर के पास for the job work, goods sent to job worker, goods sent to job worker for a job. हमने कोई जॉब के लिए, कोई जॉब के लिए जॉब वर्कर के पास गुड्स भेजे। जैसे ये पेन है, ये पेन बन के तैयार हो गया, लेकिन इसके ऊपर एप्पल प्रिंट होना है, इसके ऊपर एप्पल प्रिंट होना है, और वो प्रिंट होने के लिए हमने इसको भेजा लेट से मिस्टर वाई के पास, जो कि हमारे जॉब वर्कर हैं। हमने गुड्स वाई को बेचे थोड़े ना है, हमने इन गुड्स को अपनी फैक्ट्री से रिमूव किया है जॉब वर्कर के पास, ताकि जॉब वर्कर इसके ऊपर एप्पल प्रिंट कर सके। तो प्रिंटिंग प्रोसेस के लिए ये फैक्ट्री से बाहर निकले हैं और जॉब वर्कर के पास जा रहे हैं। तो सरकार कहती है कि अगर आप जॉब वर्कर के पास गुड्स को भेज रहे हो तो मूवमेंट तो आ रही है ना, एक जगह से दूसरी जगह पर गुड्स तो जा रहे हैं ना, तो अगर इसकी कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार रुपए से ज्यादा की है तो आपको यहां पर ई वे बिल जनरेट करना पड़ेगा। अच्छा, दूसरा क्या हो सकता है सर? स्टॉक ट्रांसफर। हम हमारी एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में माल भेज रहे हैं, हमारी एक ब्रांच कानपुर में है, दूसरी ब्रांच लखनऊ में है, हम कानपुर से लखनऊ स्टॉक ट्रांसफर कर रहे हैं, क्या हमें ई वे बिल जनरेट करना पड़ेगा? करना पड़ेगा, मूवमेंट आ रही है। सर सर्विस प्रोवाइडर हैं आप, आप सर्विस प्रोवाइडर हैं और सर्विस प्रोवाइडर सर्विसेज देने के लिए अपनी प्लांट एंड मशीनरी को मूव कर रहा है एक जगह से। सर्विस प्रोवाइडर है और आप असेट को मूव कर रहे हो, असेट को मूव कर रहे हो from one place to another, from one place to another For for providing services, for providing services. आपने देखा होगा कि जैसे मान लो आजकल एक कंपनी है अर्बन क्लैप करके, अर्बन कंपनी करके, अर्बन कंपनी बहुत सारी सर्विसेज देती है। तो जैसे मुझे अपना एसी की सर्विसिंग करवानी थी, मुझे अपनी एसी की सर्विसिंग करवानी थी। अब ये लोग जब आए एसी की सर्विस करने, अर्बन कंपनी से मैंने लोगों को बुलाया, तो अर्बन कंपनी से दो सज्जन आए, ठीक है, और ये सज्जन अपने साथ अपने साथ वाटर प्रेशर मशीन लेकर आए। वाटर प्रेशर मशीन क्या करती है सर, एकदम प्रेशर से पानी को छोड़ती है, जो क्लीनिंग पर्पस में काम आता है। वाटर प्रेशर मशीन अपने साथ लेकर आए for cleaning AC, for cleaning AC. तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर गुड्स का मूवमेंट हो रहा है कि नहीं, यहां पर गुड्स का मूवमेंट हो रहा है कि नहीं? ये तो बहुत छोटा एग्जांपल दिया है मैंने आपको। ये वाटर प्रेशर मशीन तो पचास हजार से कम की होगी, लेकिन मान लो मुझे पचास एसी सर्विस करवाने थे, मुझे पचास एसी सर्विस कराने थे और मेरे पास दस लोग आए, मेरे पास दस लोग आए अर्बन कंपनी से, मेरे पास दस लोग आए, ठीक है, अर्बन कंपनी से मेरे पास दस लोग आए और ये दस लोग मेरे पचास एसी की सर्विस करेंगे और ये अपने साथ, ये अपने साथ दस वाटर प्रेशर मशीन लेकर आए, ये अपने साथ दस वाटर प्रेशर मशीन लेकर आए। एक मशीन की कीमत, एक मशीन की कीमत पच्चीस हजार रुपए की है, एक मशीन की कीमत पच्चीस हजार रुपए की है, तो दस मशीनों की कीमत कितनी हो गई, ढाई लाख। तो सर ढाई लाख रुपए की मशीनें, ढाई लाख रुपए की मशीनें कस्टमर की साइट पर भेजी गई हैं ताकि कस्टमर के पचास एसी की सर्विसिंग करी जाए, ताकि कस्टमर के पचास एसी की सर्विसिंग करी जा सके। तो यहां पे अर्बन कंपनी जब इन वाटर प्रेशर मशीन्स को मूव करेगी तो उसको क्या करना पड़ेगा, ई वे बिल जनरेट करना पड़ेगा, राइट। तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं जहां पर सप्लाई नहीं होती लेकिन फिर भी मूवमेंट निकल कर आती है, फिर भी मूवमेंट निकल कर आती है। ठीक है जी, क्या बोल रहा है आपसे, अगर आपका मूवमेंट का रीजन सप्लाई है तब भी ई वे बिल जनरेट होगा, मूवमेंट का रीजन अदर देन सप्लाई है तब भी आपका ई वे बिल जनरेट होगा। अगर आपने इनवर्ट सप्लाई ली है अनरजिस्टर्ड पर्सन से, तो जो रजिस्टर्ड पर्सन है causing the movement of goods shall furnish the information relating to the said goods in the part A of the GST EWB zero one before the commencement of such movement. अगर आपने गुड्स खरीदे हैं किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन से, आप रजिस्टर्ड हो, आप रजिस्टर्ड हो और आपने गुड्स खरीदे हैं अनरजिस्टर्ड पर्सन से, तो इस केस में आपको इस मूवमेंट की जानकारी सरकार को देनी पड़ेगी। तो जैसे मान लेते हैं मिस्टर एक्स हैं, ये अनरजिस्टर्ड है, ये अनरजिस्टर्ड पर्सन है, इन्होंने गुड्स को सप्लाई किया है, इन्होंने गुड्स को सप्लाई किया है, मान लेते हैं मिस्टर वाई को, और मिस्टर वाई जो है रजिस्टर्ड पर्सन है। यहां पर यह माना जाएगा, यहां पर यह माना जाएगा, ये डीम किया जाएगा कि मूवमेंट किसने कॉज करी है, ये डीम किया जाएगा कि मूवमेंट कॉज करी है by registered person that is mister Y. ये माना जाएगा कि मूवमेंट किसने कॉज करी है, मूवमेंट कॉज करी है एक registered person that is mister Y. और मिस्टर वाई को क्या करना पड़ेगा राजा बेटा, मिस्टर वाई को यहां पर ईवे बिल जनरेट करना पड़ेगा। मिस्टर वाई को यहां पर क्या करना पड़ेगा, ईवे बिल जनरेट करना पड़ेगा। तो यहां पर ईवे बिल कब जनरेट करना है सर, ईवे बिल जनरेट करना है जब कंसाइनमेंट वैल्यू, ईवे बिल कब जनरेट करना है, ईवे बिल जनरेट करना है जब कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार रुपए से ज्यादा हो, पचास हजार से ज्यादा हो और गुड्स का मूवमेंट हो रहा हो। कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार से ज्यादा हो, गुड्स का मूवमेंट हो रहा हो। मूवमेंट के तीन कारण हो सकते हैं सर। मूवमेंट, मूवमेंट का रीजन सप्लाई हो सकता है, मूवमेंट का रीजन अदर देन सप्लाई हो सकता है, मूवमेंट का रीजन अदर देन सप्लाई हो सकता है। मूवमेंट का रीजन ये हो सकता है कि अनरजिस्टर्ड पर्सन ने माल बेचा है रजिस्टर्ड पर्सन को, तो रजिस्टर्ड पर्सन को क्या करना पड़ेगा, इस मूवमेंट की जानकारी सरकार को देनी पड़ेगी। अब इस पचास हजार रुपए वाली बात के दो एक्सेप्शंस हैं। पचास हजार रुपए वाली बात के दो एक्सेप्शंस हैं, मतलब कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार को एक्सीड करे चाहे ना करे, दो केसेस में ईवे बिल जनरेट करना मैंडेटरी हो जाएगा। नॉर्मली हमें ईवे बिल जनरेट करना होता है जब कंसाइनमेंट की वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा हो। नॉर्मली हमें ईवे बिल जनरेट करना होता है जब कंसाइनमेंट की वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा हो। लेकिन कुछ केसेस ऐसे हैं, बेसिकली दो ही केसेस ऐसे हैं जहां पर ईवे बिल जनरेट करना क्या हो जाता है, जहां पर ईवे बिल जनरेट करना मैंडेटरी हो जाता है। पहला, जब आप इंटर स्टेट ट्रांसफर करते हो गुड्स जॉब वर्कर को, जब आप इंटर स्टेट गुड्स को ट्रांसफर करते हो जॉब वर्कर को, तो it is mandatory for you to generate the e-way bill. इसके बाद जब आप इंटर स्टेट ट्रांसफर करते हो हैंडीक्राफ्ट गुड्स का, जहां पर आपको एग्जेम्पशन मिली हुई है रजिस्ट्रेशन ऑब्टेन करने के लिए, आपको सेक्शन 24 पढ़ाया गया था, आपको सेक्शन नंबर 24 पढ़ाया गया था कंपलसरी रजिस्ट्रेशन। वहां पर पहला पॉइंट पढ़ाया गया था inter state supply of goods. अगर आप इंटर स्टेट गुड्स का सप्लाई करते हो तो it is compulsory for you to take the registration. वहां पर एक एक्सेप्शन दिया गया था कि अगर आप हैंडीक्राफ्ट गुड्स में डील करते हो और उनका इंटर स्टेट सप्लाई करते हो तो आपको कंपलसरी रजिस्ट्रेशन नहीं लेना, बशर्ते आपके पास पैन होना चाहिए और आपने अपने इस मूवमेंट का ईवे बिल जनरेट किया होना चाहिए।
तो अगर आपने सेक्शन 24 में एग्जेम्पशन क्लेम करी है inter state supply of handicraft goods करने के बावजूद आपने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया एज पर सेक्शन नंबर 24, तो उस केस में ई वे बिल जनरेट करना मैंडेटरी होता है, चाहे आपकी कंसाइनमेंट की वैल्यू कितनी भी हो। तो दो केसेस निकल कर आ रहे हैं जहां पे मैंडेटरी, मैंडेटरी ई वे बिल है, मैंडेटरी ई वे बिल है। जनरली, जनरली, जनरली जब आपकी कंसाइनमेंट की वैल्यू एक्सीड करे 50,000 को तो मैंडेटरी हो जाता है ई वे बिल जनरेट करना। स्पेशल केसेस, स्पेशल केसेस पहला, जब आप इंटर स्टेट, इंटर स्टेट ट्रांसफर करते हो, इंटर स्टेट ट्रांसफर करते हो गुड्स टू जॉब वर्कर, जब आप इंटर स्टेट गुड्स को ट्रांसफर करते हो जॉब वर्कर को, मतलब आपका जॉब वर्कर दूसरे स्टेट में है, जॉब वर्क के लिए गुड्स दूसरे स्टेट में जा रहे हैं, तो यहां पर कंसाइनमेंट वैल्यू इररिलेवेंट हो जाती है। इसके बाद अगर आप इंटर स्टेट सप्लाई कर रहे हो ऑफ हैंडीक्राफ्ट गुड्स, अगर आप इंटर स्टेट सप्लाई कर रहे हो हैंडीक्राफ्ट गुड्स और आपको एग्जेम्पशन मिली है, आपको एग्जेम्पशन मिली है अंडर सेक्शन 24, आपको एग्जेम्पशन मिली है अंडर सेक्शन 24 रजिस्ट्रेशन लेने के लिए, आपको रजिस्ट्रेशन लेने के लिए एग्जेम्प्ट किया गया था, आपने इंटर स्टेट सप्लाई किया है ऑफ हैंडीक्राफ्ट गुड्स प्लस आपको एग्जेम्पशन मिली है सेक्शन 24 में, तो ई वे बिल जनरेट करना मैंडेटरी हो जाता है, कंसाइनमेंट वैल्यू मैटर नहीं करती। तो जनरली हमें ई वे बिल जनरेट करना होता है जब कंसाइनमेंट वैल्यू 50,000 से ज्यादा हो। स्पेशल केसेस में अगर हमने इंटर स्टेट ट्रांसफर किया है गुड्स जॉब वर्कर को तो कंसाइनमेंट वैल्यू मैटर नहीं करती। इंटर स्टेट में अगर हमने सप्लाई करे हैं हैंडीक्राफ्ट गुड्स जहां पर हमको एग्जेम्पशन मिली थी सेक्शन 24 में, कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेने से हमको छूट मिल गई थी, तो वो इसी कंडीशन पे मिली थी कि हम अपने इस सप्लाई के लिए ई वे बिल जनरेट करेंगे, राइट। चलिए, कंसाइनमेंट वैल्यू में क्या क्या आएगा। Consignment value of goods shall be determined in accordance with the provision of section 15. Section 15 में क्या आता है? वैल्यू ऑफ सप्लाई। तो आपकी जो वैल्यू ऑफ सप्लाई है वो आनी चाहिए, जो कि डिक्लेयर्ड करी गई है इनवॉइस में, बिल ऑफ सप्लाई में, डिलीवरी चालान में, एज द केस में भी, issued in the respect of the said consignment. It also includes taxes under the GST, तो जो GST है वो भी इंक्लूड करा जाता है। It shall not include the value of the exempt supply of goods where the invoice is issued in respect of both exempt and taxable supply of goods. तो इसमें अपन इंक्लूड नहीं करते हैं value of exempt supply. Already मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू बता दिया था कि कंसाइनमेंट वैल्यू में क्या-क्या आता है। कंसाइनमेंट वैल्यू में दो चीजें आती हैं, एक आता है टैक्सेबल गुड्स की वैल्यू ऑफ सप्लाई और एक आता है GST.
कभी भी इन दोनों चीजों के अलावा तीसरी चीज कंसाइनमेंट वैल्यू का पार्ट नहीं बनती। इन दोनों चीज के अलावा तीसरी चीज कभी भी कंसाइनमेंट वैल्यू का पार्ट नहीं बनती। तो अगर आपने Invoice में एक ही Invoice में टैक्सेबल सप्लाई भी करी है, एक ही Invoice में आपने एग्जेम्प्ट सप्लाई भी करी है, तो आपकी कंसाइनमेंट वैल्यू के अंदर हम हमारी टैक्सेबल सप्लाई को लेते हैं और GST को लेते हैं, हम एग्जेम्प्ट सप्लाई को कभी भी कंसीडर नहीं करते, ठीक है। और अगर कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार से ज्यादा होगी तभी ई वे बिल जनरेट होगा, अदरवाइज आपको ई वे बिल यहां पर जनरेट नहीं करना है। Who causes the movement of goods, कौन मूवमेंट लेकर आता है? Who causes the movement of goods? अगर सप्लायर रजिस्टर्ड है, सप्लायर रजिस्टर्ड है और वो अंडरटेक कर रहा है कि वो गुड्स को ट्रांसपोर्ट करेगा, तो ये माना जाएगा कि मूवमेंट लेकर आया है सप्लायर। और अगर रिसिपिएंट अरेंज करता है ट्रांसपोर्ट, तो ये माना जाता है रिसिपिएंट लेकर आया है मूवमेंट। तो ये बात भी मैंने आपको समझाई कि अगर एक्स ने गुड्स को सप्लाई किया और एक्स ये जिम्मेदारी लेता है कि वो वाई की फैक्ट्री तक माल को पहुंचाएगा, तो इसका मतलब मूवमेंट कॉज करी है एक्स ने और एक्स को ई वे बिल जनरेट करना पड़ेगा। लेकिन अगर एक्स सप्लाई कर देता है गुड्स अपने प्रीमाइसेस पे और वाई ट्रांसपोर्ट को अरेंज करता है अपनी फैक्ट्री तक, तो यहां पर मूवमेंट लेकर आया है रिसिपिएंट यानी कि वाई, तो यहां पे ई वे बिल कौन जनरेट करेगा? मिस्टर वाई जो है वो ई वे बिल जनरेट करेंगे। यहां तक की बातें मैंने आपको बता दी हैं, right. Information to be furnished in the e-way bill. Part A to be furnished by the registered person who is causing the movement of goods, and part B is to be furnished by the person who is transporting the goods. तो क्या बोल रहा है कि पार्ट ए कौन भरेगा? सर पार्ट ए वो बंदा भरेगा जो मूवमेंट कॉज कर रहा है, और पार्ट बी कौन भरेगा? सर पार्ट बी ट्रांसपोर्टर भरेगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ई वे बिल के अंदर दो पार्ट्स रहते हैं, ई वे बिल के अंदर दो पार्ट्स रहते हैं, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में कंसाइनर की डिटेल, कंसाइनी की डिटेल, गुड्स की detail, origin, destination, kilometre, invoice number, date of journey, ये सारी इंफॉर्मेशन जनरली कौन भरता है? जनरली ये भरता है person causing the movement of goods. जो बंदा गुड्स का मूवमेंट कॉज कर रहा है वो बंदा पार्ट ए भरेगा। तो अगर आपका सप्लायर मूवमेंट कॉज कर रहा है तो पार्ट ए भरने की जिम्मेदारी सप्लायर की, अगर रिसिपिएंट मूवमेंट कॉज कर रहा है तो पार्ट ए भरने की जिम्मेदारी रिसिपिएंट की। और पार्ट बी की डिटेल कि भाई कौन सी गाड़ी में माल जा रहा है, ड्राइवर की डिटेल, ये कौन भरेगा? सर ये ट्रांसपोर्टर भरेगा। तो मान लो X Y Z, X Y Z transporter के थ्रू एक्स वाई जेड ट्रांसपोर्टर के थ्रू अगर आप माल ट्रांसपोर्ट कर रहे हो तो सर कौन से व्हीकल में माल जाएगा ये तो ट्रांसपोर्टर को पता है ना। अपन क्या करते हैं, अपन तो बोल देते हैं, अपन ने फोन लगाया एक्स वाई जेड ट्रांसपोर्टर के यहाँ और वहां बाबू भैया बैठे थे, बाबू भैया माल जाना है कानपुर से दिल्ली, तो बाबू भैया क्या कहेंगे, हाँ ठीक है माल भिजवा दो या मैं आ जाता हूं फैक्ट्री और माल लोड कर लूंगा। अब होगा क्या, बाबू भैया को पता रहेगा कि कौन से ट्रक में माल जाएगा, बाबू भैया को पता रहेगा कि कौन सा ड्राइवर माल लेके जाएगा। तो बाबू भैया क्या करेंगे, बाबू भैया इस ईवे बिल को, जो पार्ट बी है, इस ईवे बिल का जो पार्ट बी है वो बाबू भैया क्या करेंगे, फिल कर देंगे कौन से व्हीकल में माल जाने वाला है और क्या ड्राइवर की डिटेल्स हैं, राइट। अच्छा आगे क्या बोलता है, However, information in the part A may be furnished by the transporter if so authorized. कह रहा है कि पार्ट ए की इंफॉर्मेशन भी ट्रांसपोर्टर भर सकता है अगर person causing the movement of goods authorise कर दे ट्रांसपोर्टर को। सर ट्रांसपोर्टर पार्ट ए कैसे भर देगा, उसे क्या पता होगा कंसाइनर कौन है, कंसाइनी कौन है, उसे क्या पता होगा ओरिजिन डेस्टिनेशन क्या है, उसे कैसे पता होगा गुड्स की वैल्यू क्या है। बेटा पता होगा, अगर तुम्हें कल वाली क्लास ध्यान है तो मैंने तुमको बताया था कि tax invoice ट्रिप्लीकेट में बनती है, tax invoice ट्रिप्लीकेट में बनती है और इसकी जो डुप्लीकेट कॉपी होती है, जो सेकंड कॉपी होती है, वो किसके पास होती है सर, इसकी सेकंड कॉपी ट्रांसपोर्टर के पास होती है। और इनवॉइस के अंदर क्लियरली लिखा होता है कि कंसाइनर कौन है, कंसाइनी कौन है, आपके गुड्स कौन से हैं, उनका एचएसएन क्या है, उनका वैल्यू क्या है, उनके ऊपर GST रेट क्या है, ये सारी चीजें मेंशन होती हैं इनवॉइस पे। तो इनवॉइस के बेसिस पे हम ट्रांसपोर्टर को ऑथराइज कर सकते हैं, वो ट्रांसपोर्टर क्या कर देगा, पार्ट ए भी भर देगा। तो ट्रांसपोर्टर अपने GST नंबर से लॉगिन करेगा, अपने GST नंबर से लॉगिन करेगा और पार्ट ए पार्ट बी दोनों इंफॉर्मेशन क्या कर देगा, भर देगा। और अगर माल ई कॉमर्स के थ्रू आ रहा है, जैसे आप फ्लिपकार्ट के थ्रू गुड्स को सेल करते हो, आप कुरियर एजेंसी के थ्रू अपने गुड्स को डिस्पैच करते हो, तो आप ई कॉमर्स या फिर कुरियर एजेंसी को ऑथराइज कर सकते हो कि वो आपके लिए पार्ट ए की इंफॉर्मेशन क्या कर दे, फिल कर दे, क्योंकि आपने डुप्लीकेट कॉपी इनको प्रोवाइड कर रखी होगी, ये उस duplicate copy of tax invoice के बेसिस पे पार्ट ए की इंफॉर्मेशन फिल कर देंगे। However, e-way bill generation facility is blocked. आप ई-वे बिल जनरेट नहीं कर पाएंगे। E-way bill generation facility is blocked, is blocked in respect of any outward movement of goods. आप कोई भी आउटवर्ड मूवमेंट ऑफ गुड्स के लिए, आउटवर्ड मूवमेंट ऑफ गुड्स के लिए, इनवर्ड के लिए नहीं, आउटवर्ड मूवमेंट ऑफ गुड्स के लिए, मतलब अपनी, अपनी आउटवर्ड सप्लाई के लिए।
अपनी आउटवर्ड सप्लाई के लिए, राइट, आप अपनी आउटवर्ड सप्लाई के लिए ईवे बिल जनरेट नहीं कर पाएंगे, आप आउटवर्ड मूवमेंट नहीं कर पाएंगे, इनवर्ड मूवमेंट हो सकती है, इनवर्ड मूवमेंट हो सकती है, माल खरीद सकते हो लेकिन माल बेच नहीं पाओगे। ईवे बिल आपका ब्लॉक कर दिया है। कब ब्लॉक किया है? A person paying tax under the composition has not furnished the statement for payment for self-assessed tax for two consecutive quarter. आपने पिछले दो क्वार्टर का टैक्स जमा नहीं किया। अगर आपने पिछले दो क्वार्टर का टैक्स जमा नहीं किया तो आपका e-way bill generation facility block कर दिया जाएगा और ईवे बिल जनरेट नहीं होगा तो पचास हजार से ज्यादा कंसाइनमेंट वाला माल, पचास हजार से ज्यादा कंसाइनमेंट वाला माल आप मूव नहीं कर पाएंगे एक जगह से दूसरी जगह। बिना ईवे बिल के अगर मूवमेंट करते हुए पकड़े गए तो सर गुड्स आपके कॉन्फिस्केट हो जाएंगे, राइट। तो सर अगर आपने कंपोजिशन स्कीम ले रखी है और आपने लगातार दो क्वार्टर का टैक्स पे नहीं किया है तो उस केस में आपकी ईवे बिल जनरेशन फैसिलिटी को ब्लॉक कर दिया जाएगा। Person paying tax under the regular scheme, अगर आप रेगुलर स्कीम में हो, अगर आप रेगुलर स्कीम में हो और आपने रिटर्न्स नहीं भरी हैं पिछले दो कॉन्जिक्यूटिव मंथ्स की, पिछले दो महीने की रिटर्न्स अगर आपने नहीं भरी हैं तो आपकी ईवे जनरेशन फैसिलिटी ब्लॉक हो जाएगी। पर्सन अगर रेगुलर स्कीम में टैक्स पे कर रहा है और उसने GST R one नहीं भरा पिछले दो महीने का या फिर दो क्वार्टर का, एज the case may be, तो बाबू अगर आप कॉम्पोजिशन स्कीम में हो और आपने पिछले दो क्वार्टर की स्टेटमेंट फाइल नहीं करी है, टैक्सेस आपने पे नहीं करे हैं, तो उस केस में आपका, उस केस में आपका, अ, e-way bill generation facility block कर दी जाएगी। नॉर्मल स्कीम में हो और आपने अपनी G S T R three B, यहां पे कौन सी रिटर्न की बात हो रही है, G S T R three B, अपने अपना G S T R three B दो कॉन्सिक्यूटिव मंथ्स का या क्वार्टर का नहीं भरा, या क्वार्टर का नहीं भरा, तो आपका ईवे जनरेशन फैसिलिटी ब्लॉक हो जाएगा। आपने पिछले दो महीने या दो क्वार्टर का G S T R one नहीं भरा तो भी आपका ईवे बिल फैसिलिटी ब्लॉक कर दिया जाएगा। However, the commissioner may on the receipt of application from the registered person in the prescribed form on the sufficient cause being shown and the for the reasons to be recorded in writing by the order allow, allow the person to fill the part A of form GSTB EWB zero one. तो कह रहा है कि कमिश्नर के पास पावर है, कमिश्नर के पास या फिर जुरिस्डिक्शनल कमिश्नर के पास पावर है कि वो आपको अलाउ कर दे इन मिस्टेक्स के बाद भी, इन डिफॉल्ट्स के बाद भी, इन डिफॉल्ट्स के बाद भी वो चाहे तो आपको अलाउ कर सकता है, वो चाहे तो आपको अलाउ कर सकता है अपना G S T E W B zero one furnish करने के लिए, बशर्ते आप उसको सफिशिएंट रीजंस दे दो कि भाई क्यों आपने ये डिफॉल्ट करे हैं।
आप सफिशिएंट रीजंस दे दो। फॉर एग्जांपल लेट से मैंने पिछले दो महीने की अपनी रिटर्न फाइल नहीं करी। क्यों फाइल नहीं करी? क्योंकि सर मेरा बहुत क्लोज रिलेटिव हॉस्पिटल में एडमिटेड था दिल्ली में, और पिछले दो महीने से मैं दिल्ली में हूं, राइट। मुझे सुध-बुध ही नहीं है कब दिन हो रही है कब रात हो रहा है, मैं उसकी सेवा में लगा हुआ हूं। वहां पर मैं अपनी रिटर्न्स फाइल नहीं कर पाया, वहां पर मैं अपनी रिटर्न्स फाइल नहीं कर पाया, इसकी वजह से मेरा ई वे बिल ब्लॉक हो गया। तो मैंने कमिश्नर से रिक्वेस्ट करी कि भाई ये तो ह्यूमन ग्राउंड है, अब मेरा कोई क्लोज रिलेटिव बीमार पड़ा है तो वहां पे मैं लीगल कंप्लायंसेस थोड़ा ना करूंगा, वहां पर तो मैं उसकी जान बचाऊंगा पहले, तो मैं वहां पे व्यस्त था, आपने मेरी ई वे बिल फैसिलिटी ब्लॉक कर दी, आप इसे जल्दी से खोल दीजिए, मैं रिटर्न्स को भी फाइल कर दूंगा। तो अगर मैं कमिश्नर को सेटिस्फाई कर देता हूं, रीजंस दे देता हूं, जस्टिफाई कर देता हूं कि इन मिस्टेक्स का, इन डिफेक्ट्स का क्या कारण है, और कमिश्नर या फिर ज्यूरिसडिक्शनल कमिश्नर को मेरी बात समझ में आ जाती है, तो वो मुझे अलाउ कर देगा। ठीक है। An order rejecting the said request shall not be passed without giving said person a reasonable opportunity of being heard. तो अगर मान लो मैंने एप्लीकेशन दी कमिश्नर को और कमिश्नर कहता है भाई इसकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं कर सकते, तो अगर उसे मेरी एप्लीकेशन रिजेक्ट करनी है तो उसे पहले मुझे एक reasonable opportunity of being heard देनी पड़ेगी, उसको मुझे मेरी बात रखने का मौका देना पड़ेगा। बिना मेरी बात का सुने, बिना मेरी बात को सुने वो मेरी इस एप्लीकेशन को रिजेक्ट नहीं कर सकता। कुल मिलाकर कहने का मतलब यहां पर हमने क्या पढ़ा कि पार्ट ए कौन भरेगा, पार्ट ए बनेगा वो व्यक्ति जो मूवमेंट लेकर आ रहा है। पार्ट बी कौन भरेगा, ट्रांसपोर्टर। पार्ट ए ट्रांसपोर्टर भर सकता है अगर हम उसको ऑथराइज कर दें। Part A e commerce operator और आपकी कुरियर एजेंसी भर सकती है अगर उनके थ्रू ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है और हम उनको ऑथराइज कर दें। इसके बाद ईवे ईवे बिल की जो फैसिलिटी है वो ब्लॉक कर दी जाएगी आउटवर्ड सप्लाई के लिए, इनवर्ड के लिए ब्लॉक नहीं होगी, इनवर्ड के लिए ब्लॉक नहीं होगी, आउटवर्ड के लिए ब्लॉक हो जाएगी। जैसे मान लो मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स है, इन्होंने डिफॉल्ट कर रखा है, तो ये जो आउटवर्ड मूवमेंट करेंगे वहां पर ये ई वे बिल जनरेट नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर कोई इनवर्ड सप्लाई है, कोई इनवर्ड सप्लाई है तो उसके लिए ई वे बिल जनरेट हो सकता है। अगर इन्होंने कोई माल खरीदा है और ये मूवमेंट लेकर आ रहे हैं, इन्होंने कोई माल खरीदा है और ये मूवमेंट लेकर आ रहे हैं, तो ये इनवर्ड सप्लाई के लिए, इनवर्ड सप्लाई के लिए ई वे बिल जनरेट कर सकते हैं। इनवर्ड सप्लाई के लिए ई वे बिल जनरेट हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आउटवर्ड के लिए नहीं हो सकता, आउटवर्ड के लिए नहीं हो सकता, राइट। अच्छा, इसके बाद कह रहा है कि सर कौन जनरेट करेगा ई वे बिल, तो मैंने आपको बता दिया है ई वे बिल कौन जनरेट करेगा, जो भी बंदा मूवमेंट लेकर आएगा वो बंदा रिस्पॉन्सिबल है ई वे बिल जनरेट करने के लिए। E way bill is to be generated by registered consignor और consignee if the transportation is being done in own or hired conveyance or by railway or by air or by vessel. कैसे भी आप ट्रांसपोर्टेशन करो, आप बाय रोड लेकर आ रहे हो, बाय रेलवे ला रहे हो, बाय एयर, बाय वेसल, जैसे भी लेकर आ रहे हो, आपको ई वे बिल जनरेट करना है। या फिर ट्रांसपोर्टर को ई वे बिल जनरेट करना है अगर हम उसको ऑथराइज कर देते हैं तो। Where neither the consignor nor the consignee generates the e-way bill and the value of good is more than 50,000, it shall be the responsibility of the transporter to generate it. अब समझो मेरी बात को, ई वे बिल कौन जनरेट करेगा? तो सबसे पहले बोला कि ई वे बिल वो जनरेट करेगा। ई वे बिल कौन जनरेट करेगा सर? ई वे बिल जनरेट करेगा या तो कंसाइनर, ई वे बिल जनरेट करेगा या तो कंसाइनर अगर कंसाइनर ने मूवमेंट लाई है, या तो कंसाइनी अगर कंसाइनी ने मूवमेंट लाई है, या तो ट्रांसपोर्टर अगर हमने इसको ऑथराइज कर दिया है, अगर हमने इसको ऑथराइज कर दिया है। लेकिन अगर किसी ने भी जनरेट नहीं किया, कंसाइनर ने भी जनरेट नहीं किया, कंसाइनी ने भी जनरेट नहीं किया, तो उस केस में क्या होगा? तो सर उस केस में ट्रांसपोर्टर की जिम्मेदारी बनती है। ट्रांसपोर्टर अगर अपने कन्वेंस में, ट्रांसपोर्टर अगर अपने कन्वेंस में पचास हजार रुपए से ज्यादा कंसाइनमेंट वैल्यू का माल लेकर जा रहा है, ट्रांसपोर्टर अगर अपने व्हीकल में, अपने कन्वेंस में पचास हजार रुपए से ज्यादा का माल लेकर जा रहा है, तो ट्रांसपोर्टर की यह जिम्मेदारी बनती है कि ई वे बिल होना चाहिए। बिना ई वे बिल की गाड़ी अगर रास्ते में चल रही है, बिना ई वे बिल की गाड़ी अगर रास्ते में चल रही है और रास्ते में GST ऑफिसर आपको टकरा गए, तो सर गुड्स तो कॉन्फिस्केट होंगे ही, उसके साथ साथ आपका कन्वेंस भी कॉन्फिस्केट हो जाएगा। तो ये ट्रांसपोर्टर की जिम्मेदारी है। अगर कंसाइनर ने जनरेट नहीं किया, कंसाइनी ने जनरेट नहीं किया, तो ट्रांसपोर्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर वो अपने कन्वेंस में पचास हजार रुपए से ज्यादा का माल लेकर जा रहा है तो ई वे बिल होना चाहिए। इन दोनों ने अगर जनरेट नहीं किया तो transporter has to generate the e-way bill. बिना ई वे बिल की गाड़ी अगर रास्ते में मिल गई तो सर आपका माल तो कॉन्फिस्केट होगा ही, साथ के साथ आपका जो कन्वेंस है वो भी कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा। Other points, goods transported by railway shall be delivered only on the production of e-way bill. अगर आपने रेलगाड़ी, छुक छुक गाड़ी से माल भेजा है, अगर आपने छुक छुक गाड़ी से माल भेजा है तो सर आपको, आपको रेलवे स्टेशन पे, रेलवे स्टेशन पे गुड्स हैंडओवर तभी करे जाएंगे जब आप ई वे बिल प्रेजेंट करेंगे। अगर छुक छुक गाड़ी से माल गया है, अगर छुक छुक गाड़ी से माल गया है तो छुक छुक गाड़ी वाला माल आपको रेलवे स्टेशन में तभी हैंडओवर किया जाएगा जब आप ई वे बिल प्रेजेंट करेंगे। बिना ई वे बिल के सर आपको रेलवेज में गुड्स हैंडओवर नहीं करे जाएंगे। E-way bill can be generated even if the consignment value is less than 50,000. अगर कंसाइनमेंट वैल्यू पचास हजार को एक्सीड करती है तो ये मैंडेटरी हो जाता है, लेकिन अगर पचास हजार से कम है तो मैंडेटरी नहीं है, आप चाहो तो जनरेट कर सकते हो, सरकार आपको मना नहीं करेगी। पचास हजार से कम के केस में आप चाहो तो जनरेट कर सकते हो।
Details of conveyance may not be furnished in the part B. तो नॉर्मली क्या होता है कि मूवमेंट से पहले नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली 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 क्या होता है, नॉर्मली ऐसा होता है कि ई वे बिल के दो पार्ट हैं, आपको मूवमेंट से पहले पार्ट ए और पार्ट बी दोनों फिल करने होते हैं। आपको पार्ट ए और पार्ट बी दोनों क्या करने होते हैं, फिल करने होते हैं। लेकिन अगर मान लो सप्लायर के प्रीमाइसेस से ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस तक, सप्लायर के प्रीमाइसेस से ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस तक की दूरी अगर अप टू 50 किलोमीटर तक की है, अगर सप्लायर के प्रीमाइसेस से ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस तक की दूरी अगर अप टू 50 किलोमीटर तक की है प्लस विद इन द स्टेट है, अप टू 50 किलोमीटर है प्लस विद इन द स्टेट है, तो ऐसे केस में आप पार्ट ए भर दो, पार्ट बी अगर आपने नहीं भी भरा तो भी काम चल जाएगा। अब मान लो सप्लायर कानपुर का है, ट्रांसपोर्टर भी कानपुर का है, तो सप्लायर ने ट्रांसपोर्टर के पास तक माल पहुंचा दिया, सप्लायर ने ट्रांसपोर्टर के पास तक माल पहुंचा दिया। ये जो डिस्टेंस है between the supplier's premises and transporter premises वो 50 किलोमीटर तक की है। ये सप्लायर की फैक्ट्री है, ये सप्लायर की फैक्ट्री है, ये ट्रांसपोर्टर का ऑफिस है जहां पर बाहर बहुत सारे ट्रक खड़े हुए हैं। तो सप्लायर ने क्या किया, ट्रांसपोर्टर के पास तक माल पहुंचा दिया। सप्लायर के प्रीमाइसेस ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस की जो दूरी है वो अप टू 50 किलोमीटर तक की है, विद इन द स्टेट है, तो सप्लायर पार्ट ए की इंफॉर्मेशन फर्निश कर सकता है, पार्ट बी की इंफॉर्मेशन ब्लैंक छोड़ देगा। अब ट्रांसपोर्टर यहां से माल दिल्ली पहुंचा रहा है, ट्रांसपोर्टर यहां से माल दिल्ली पहुंचा रहा है, ठीक है बेटा, ट्रांसपोर्टर यहां से माल दिल्ली पहुंचा रहा है, तो दिल्ली में ट्रांसपोर्टर तक पहुंच रहा है, दिल्ली में ट्रांसपोर्टर का ऑफिस है, वहां तक ये माल जा रहा है ट्रक्स पे, वहां पर ये माल किस पे जा रहा है, ट्रक्स पे जा रहा है, ठीक है बेटा। अब यहां पर क्या होगा, यहां पर जिस भी ट्रक पे माल लोड किया जाएगा, यहां पर जिस भी ट्रक पे माल लोड किया जाएगा उस ट्रक की सारी इंफॉर्मेशन पार्ट बी में डाल दी जाएगी कि भाई कौन से ट्रक पे माल जा रहा है, कौन सा ड्राइवर माल लेके जा रहा है, ये सारी इंफॉर्मेशन यहां पर भर दी जाएगी। कहां पर, ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस पे। अब यहां से गुड्स यहां पर पहुंचा दिए गए। अब यहां से जब रिसिपिएंट के यहां तक गुड्स पहुंचाए जाएंगे, यहां से जब रिसिपिएंट के पास तक गुड्स पहुंचाए जाएंगे, अगर ये डिस्टेंस भी अप टू 50 किलोमीटर है, ये डिस्टेंस भी अप टू 50 किलोमीटर है और ये भी विद इन द स्टेट है, ये भी विद इन द स्टेट है, तो पार्ट ए की इंफॉर्मेशन रखी जाएगी, पार्ट बी की इंफॉर्मेशन हटा दी जाएगी। भाई ऑब्वियस है क्या होगा सर, यहां पर एक लोडर पे माल आया होगा, एक लोडर पे माल आया होगा, इस लोडर की इंफॉर्मेशन पार्ट बी में देने की जरूरत नहीं है। यहां पर मेन ट्रक पे जो माल लोड होगा उसकी इंफॉर्मेशन पार्ट बी में आ जाएगी, उसकी इंफॉर्मेशन पार्ट बी में आ जाएगी। अब दिल्ली ट्रांसपोर्टर के पास माल पहुंच गया, रिसिपिएंट यहां पर आता है, माल उठाता है और छोटे लोडर में अपने प्रीमाइसेस पर ले जाता है। तो इस छोटे लोडर की इंफॉर्मेशन हमें ई वे बिल में देने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो सप्लायर के प्रीमाइसेस से ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस तक, सप्लायर के प्रीमाइसेस से ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस तक अगर डिस्टेंस अप टू 50 किलोमीटर है, विद इन द स्टेट है, तो पार्ट बी भरने की जरूरत नहीं है। ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस से रिसिपिएंट के प्रीमाइसेस की दूरी अगर 50 किलोमीटर तक की है, विद इन द स्टेट है, तो पार्ट बी भरने की जरूरत नहीं है। In case of intra state movement, intra state मतलब within the state, in case of intra state movement up to 50 kilometres from the place of business of consignor to the place of business of transporter for further transportation, और for the place of business of transporter finally to the place of business of the consignee, अगर हमारा with in the state movement हो रहा है अप टू 50 किलोमीटर, तो पार्ट बी भरने की जरूरत नहीं है, सिर्फ पार्ट ए भर के काम चल जाएगा। फिर से बोल रहा हूं, सप्लायर के प्रीमाइसेस से ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस की दूरी 50 kilometre within the state, part A भर दीजिए, पार्ट बी भरने की जरूरत नहीं है। यहां से मेन गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन होगा, कानपुर से दिल्ली गुड्स पहुंचा दिए जाएंगे। तो जब यहां से मूवमेंट स्टार्ट होगी, ट्रांसपोर्टर के पास से जब मूवमेंट स्टार्ट होगी दिल्ली के लिए, तो हम पार्ट बी में इंफॉर्मेशन भर देंगे, क्योंकि यहां पर हमको पता लग जाएगा कि सर कौन से ट्रक में माल जाएगा और ड्राइवर का नाम क्या होगा। दिल्ली ट्रांसपोर्टर तक माल पहुंच चुका है, यहां से माल फाइनली डिलीवर होना है रिसिपिएंट के प्रीमाइसेस तक, लोडर चेंज हो रहा है, तो यहां पर अगर डिस्टेंस ट्रांसपोर्टर के प्रीमाइसेस से रिसिपिएंट के प्रीमाइसेस तक 50 किलोमीटर का है, विद इन द स्टेट है, तो पार्ट ए भर दिया जाएगा और पार्ट बी खाली छोड़ दिया जाएगा। इसके बाद आता है transfer of goods to another conveyance. कई बार क्या होता है, गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है ट्रक पे और ट्रक का रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है। ठीक है, लेट से ये ट्रक नंबर ये ट्रक नंबर 2503 से माल जा रहा था, इस ट्रक का एक्सीडेंट हो जाता है, इस ट्रक का एक्सीडेंट हो जाता है और यहां से माल एक नए कन्वेंस में लोड करके भेजा जाता है आगे, एक नया ट्रक भेजा जाता है और उस पे माल लोड किया जाता है। ये ट्रक नंबर 2542 है। तो सर अगर इस ट्रक पे माल भेजा जा रहा था, इस ट्रक का एक्सीडेंट हो जाता है और माल को एक नए ट्रक पे लोड किया जाता है और फर्दर ट्रांसपोर्टेशन जो है अब वो नए वाले ट्रक से होगी। माल कानपुर से दिल्ली जा रहा था, माल कानपुर से दिल्ली जा रहा था, इटावा में इसका एक्सीडेंट हो गया। कानपुर से जब दिल्ली जाओ तो रास्ते में इटावा पड़ता है, इटावा में इस ट्रक का एक्सीडेंट हो गया। ट्रांसपोर्टर ने एक नया ट्रक भेजा, यहां से माल निकालकर इस नए वाले ट्रक पे डाला गया, यहां से माल निकालकर इस नए वाले ट्रक में माल डाला गया और इस नए वाले ट्रक का जो ड्राइवर है वो माल को आगे दिल्ली तक लेकर जाएगा। तो सरकार कहती है सर अगर आपके ट्रक का एक्सीडेंट हो गया या और किसी भी रीजन से अगर आप व्हीकल शिफ्ट कर रहे हो, आप 2503 नंबर व्हीकल से 2542 वाले व्हीकल पे अगर शिफ्ट कर रहे हो तो गुड्स को मूव करने से पहले, गुड्स को अनलोड करके दूसरे व्हीकल पे लोड करने से पहले आपको पार्ट बी को क्या करना पड़ेगा, अमेंड करना पड़ेगा, अपडेट करना पड़ेगा। ठीक है, क्या बोलता है, in such cases the transporter और the generator of e-way bill shall update, shall update the new vehicle number in the part B of the e-way bill before such transfer and further the movement of the goods. तो नए ट्रक में ट्रांसफर करने से पहले या फिर नए ट्रक का मूवमेंट कमेंस करने से पहले आपको अपना ई वे बिल अपडेट करना है, इस नए व्हीकल नंबर को आपको पार्ट बी में मेंशन करके चलना है। ठीक है, अब आता है consolidated e-way bill in the case of road transport. इसको आप लोग यहां से रीड कर लेना, मैं आपको समझा दे रहा हूं कि यह है क्या। मान लेते हैं मिस्टर एक्स हैं, ये ट्रांसपोर्टर है, मिस्टर एक्स है, ये ट्रांसपोर्टर है, इनके ट्रक में तीन लोगों का माल जा रहा है या चार लोगों का माल जा रहा है, इनके ट्रक पे चार लोगों का माल जा रहा है, इनमें ए का माल जा रहा है, इसमें बी का माल जा रहा है, इसमें बी का माल जा रहा है, इसमें सी का भी माल जा रहा है और इसमें डी का माल भी जा रहा है। ठीक है, चार लोग इस ट्रक से माल को भेज रहे हैं। ये सारा माल कहां जाना है, दिल्ली में जाना है, ये सारा माल दिल्ली में जाना है। ठीक है, ये कानपुर से ट्रक चलेगा दिल्ली की तरफ, कानपुर से ट्रक चलेगा दिल्ली की तरफ। का इस ट्रक का ओनर कौन है सर, इस ट्रक का ओनर है मिस्टर एक्स। ए का जो माल है उसकी कंसाइनमेंट वैल्यू पच्चीस हजार रुपए की है।
बी का जो माल है उसकी कंसाइनमेंट वैल्यू तीस हजार रुपए की है। सी का जो माल है उसकी consignment value thirty five thousand rupees की है। डी का जो माल है उसकी कंसाइनमेंट वैल्यू पंद्रह हजार रुपए की है। अब जरा सोच के बताओ, क्या ए बी सी डी इन लोगों ने ईवे बिल जनरेट किया होगा? नहीं, इनको ईवे बिल जनरेट नहीं करना है क्योंकि कंसाइनमेंट वैल्यू जो है वो फिफ्टी थाउजेंड से कम की है। सर ए की पच्चीस है, बी की तीस है, सी की थर्टी फाइव है, डी की फिफ्टीन है, तो इन लोगों ने ईवे बिल जनरेट नहीं करे होंगे। लेकिन इस ट्रक पे जो माल जा रहा है वो कितने का है सर? पच्चीस प्लस तीस पचपन, पचपन प्लस थर्टी फाइव नाइनटी, नाइनटी प्लस फिफ्टीन एक लाख पांच हजार। इस ट्रक में जो माल जा रहा है वो एक लाख पांच हजार रुपए का माल जा रहा है। पचास हजार से ज्यादा कंसाइनमेंट वैल्यू वाला माल अगर एक ट्रक में जा रहा है तो भाई साहब ईवे बिल तो होना चाहिए। तो अब यहां पे ट्रांसपोर्टर को क्या करना पड़ेगा सर? ट्रांसपोर्टर को एक ही इनवॉइस के बेसिस पे, एक ही इनवॉइस के बेसिस पे ईवे बिल जनरेट करना पड़ेगा। सपोज करो इसका ईवे बिल जनरेट हुआ टू जीरो फोर टू। ट्रांसपोर्टर क्या करेगा, एक ही इनवॉइस के बेसिस पे, एक ही इनवॉइस के बेसिस पे उसका ईवे बिल जनरेट करेगा जो कि है टू जीरो फोर टू। फिर वो बी की इनवॉइस के बेसिस पे बी का ईवे बिल जनरेट करेगा जिसका इनवॉइस नंबर हो जाएगा, मान लो ईवे बिल का नंबर हो गया टू जीरो फोर थ्री। वो सी के लिए भी ईवे बिल जनरेट करेगा जिसकी कीमत, जिसका नंबर हो जाएगा टू जीरो फोर फोर। डी के लिए भी ईवे बिल जनरेट करेगा जिसका नंबर हो गया टू जीरो फोर फाइव। क्योंकि ये चार लोगों के लिए माल लेकर जा रहा है, ये ए के लिए, बी के लिए, सी के लिए, डी के लिए, चार लोगों के लिए माल लेकर जा रहा है। और इंडिविजुअली देखा जाए तो इन कंसाइनर्स का, इन कंसाइनर्स का जो कंसाइनमेंट वैल्यू है वो फिफ्टी थाउजेंड से कम है, फिफ्टी थाउजेंड से कम है, तो ए ने, बी ने, सी ने और डी ने कोई ईवे बिल जनरेट नहीं किया होगा। लेकिन क्योंकि ट्रक पे एक लाख पांच हजार रुपए का माल है और ये ट्रक अगर बिना ईवे बिल के चलेगा तो सर गुड्स तो कॉन्फिस्केट होंगे ही, ट्रक भी कॉन्फिस्केट हो जाएगा। तो ट्रांसपोर्टर की जिम्मेदारी बनती है कि वो ईवे बिल जनरेट करे। अब ए का ईवे बिल अलग जनरेट होगा क्योंकि कंसाइनर अलग होगा, कंसाइनी अलग होगा। बी का ईवे बिल अलग जनरेट होगा, कंसाइनर कंसाइनी अलग अलग है। सी का ईवे बिल अलग जनरेट होगा, कंसाइनर कंसाइनी अलग अलग है। डी का ईवे बिल अलग अलग जनरेट होगा, कंसाइनर कंसाइनी अलग है। भले माल दिल्ली में जा रहा है लेकिन ये दिल्ली में अलग अलग लोगों के लिए हो सकता है। हो सकता है ए का माल ई के पास जाना हो, बी का माल एफ के पास जाना हो, सी का माल जी के पास जाना हो, डी का माल एच के पास जाना हो। तो कंसाइनी अलग अलग हो सकते हैं, ये चारों कंसाइनी दिल्ली के हो सकते हैं।
दिल्ली तक माल पहुंचेगा, चारों कंसाइनी आएंगे और माल लेकर चले जाएंगे। लेकिन बाबू प्रॉब्लम ये आ रही है कि इस एक ट्रक पे पचास हजार से ज्यादा का माल है और हमारे पास ईवे बिल है नहीं, तो ट्रांसपोर्टर क्या करेगा, इनके इनवॉइसेस के बेसिस पे इनका रिस्पेक्टिव ईवे बिल जनरेट कर देगा और बाद में क्या करेगा, बाद में क्या करेगा, इन सब ईवे बिल को वो कंसोलिडेट कर लेगा। इन सब ईवे बिल को वो कंसोलिडेट करके एक सिंगल ईवे बिल बना लेगा, ईवे बिल जीरो। बात समझ में आ रहा है? ये सारे के सारे ईवे बिल जीरो वन थे, ये सारे के सारे ईवे बिल जीरो वन थे। तो पहले उसे क्या करना पड़ेगा, हर एक कंसाइनर के लिए, हर एक कंसाइनर के लिए ईवे बिल जनरेट करना पड़ेगा अलग अलग, और बाद में ये सारे ईवे बिल्स को वो कंसोलिडेट कर लेगा एक सिंगल ईवे बिल में। इस ईवे बिल में इन चारों इनवॉइसेस की डिटेल आ जाएगी। तो जो ये ड्राइवर होगा यहां पर, यहां पर जो ड्राइवर होगा इस ट्रक का, ये जो ड्राइवर होगा ये अपने साथ ईवे बिल जीरो टू कंसोलिडेटेड वाला ईवे बिल लेकर चलेगा। ठीक है जी, इसको आप देख लीजिएगा एक बारी। इसके बाद आता है cancellation of the e-way bill, कि ईवे बिल एक बार जनरेट हो गया तो क्या वो कैंसिल हो सकता है? The answer is yes, e-way bill को कैंसिल करा जा सकता है। E-way bill can be cancelled if either the goods are not transported और are not transported as per the details furnish. तो किन्हीं रीजनों से अगर आप गुड्स को ट्रांसपोर्ट नहीं कर रहे हो, आपका ऑर्डर कैंसिल हो गया या फिर आपका ऑर्डर मॉडिफाई हो गया, किसी भी रीजन से अगर आप गुड्स ट्रांसपोर्ट नहीं कर रहे हो या फिर आपके इनवॉइस की डिटेल मॉडिफाई हो रही है, चेंज हो रही है, तो आप अपने ईवे बिल को 24 घंटे के अंदर अंदर कैंसिल कर सकते हो। तो 24 घंटे के अंदर अंदर ईवे बिल को कैंसिल किया जा सकता है। जो ईवे बिल बनाया जाता है वो ईवे बिल को 24 घंटे के अंदर कैंसिल किया जा सकता है। जो ईवे बिल बनता है उसकी वैलिडिटी कितनी होती है, जो ईवे बिल बनता है उसकी वैलिडिटी कितनी होती है। अगर नॉर्मल कार्गो से माल जा रहा है तो आपको मिलता है एक दिन फॉर एवरी 200 किलोमीटर और पार्ट देयर ऑफ। हर 200 किलोमीटर और पार्ट ऑफ 200 किलोमीटर के लिए आपको एक दिन मिलता है। अगर ओवर डायमेंशनल कार्गो है तो आपको वन डे मिलता है फॉर एवरी 20 किलोमीटर और part thereof. Normal cargo और ओवर डायमेंशनल कार्गो क्या होता है, मैं आपको अगर यहां पर दिखा पाऊं। Over dimensional cargo, over dimensional cargo.
नॉर्मल कार्गो और ओवर डायमेंशनल कार्गो। देखो ये ओवर डायमेंशनल कार्गो है, आपने अक्सर रस्तों में देखा होगा, ये बड़े बड़े ट्रक्स होते हैं, इनमें 40 टायर लगे होते हैं। देखो ये बहुत बड़ा है, इसमें देखोगे अगर तो 40 टायर 50 टायर वाला एक ट्रक है, इसको बोलते हैं ओवर डायमेंशनल कार्गो। इसको क्या बोलते हैं? Over dimensional cargo. ये जो बड़ा कार्गो होता है, ओवर डायमेंशनल कार्गो होता है, ये धीरे धीरे चलता है, ये स्पीड धीरे रखता है, क्योंकि अगर ये ज्यादा तेज चलेगा तो सर एक्सीडेंट होने का डर रहता है। हल्का सा भी कोई गड्ढा आएगा, स्पीड ब्रेकर आएगा और स्पीड ज्यादा होगी तो ये व्हीकल डिसबैलेंस हो जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा। तो ये बहुत धीरे धीरे चलता है। सरकार ओवर डायमेंशनल कार्गो के लिए कहती है कि ये 20 किलोमीटर और पार्ट देयर ऑफ के लिए एक दिन के लिए वैलिड है, एक दिन के लिए वैलिड है, one day for every 20 kilometre और पार्ट देयर ऑफ। और अगर आपका नॉर्मल कार्गो है, मतलब जो नॉर्मल ट्रक वगैरह होते हैं, जो आपका नॉर्मल कार्गो होता है, जो नॉर्मल ट्रक होते हैं उनको बोलते हैं नॉर्मल कार्गो, ठीक है। जो आपने ट्रक नॉर्मली देखे हैं, ठीक है, ये कार्गो पेंट्स आ गई, ये हो गया नॉर्मल कार्गो ट्रक। ये जो है आपका, ये है आपका नॉर्मल कार्गो व्हीकल, ठीक है जी, ये हो गया आपका नॉर्मल कार्गो व्हीकल, ठीक है मालिक, ये हो गया आपका नॉर्मल कार्गो व्हीकल, क्लियर। तो नॉर्मल कार्गो व्हीकल के लिए सरकार बोलती है कि जो ई वे बिल है वो वैलिड होगा। नॉर्मल नॉर्मल कार्गो के लिए सरकार बोलती है, नॉर्मल कार्गो के लिए सरकार बोलती है कि आपको वन डे मिलेगा फॉर एवरी 200 किलोमीटर और part thereof, for every 200 kilometre और पार्ट देयर ऑफ, ठीक है। मतलब मतलब जैसे मान लो आपकी जो जर्नी है, आपकी जो जर्नी है वो 450 किलोमीटर की है, आपकी जर्नी जो है वो 450 किलोमीटर की है, तो इस 450 किलोमीटर को राउंड ऑफ कर दीजिए 200 किलोमीटर्स में, राउंड ऑफ कर दीजिए 200 किलोमीटर्स में, तो 450 किलोमीटर मतलब कि टोटल 600 किलोमीटर, 450 किलोमीटर मतलब 600 किलोमीटर। तो अगर आपको 450 किलोमीटर की जर्नी करनी है तो आपके पास 3 दिन है। आपका जो ई वे बिल आज जनरेट होगा वो 3 दिन तक वैलिड रहेगा। आज जो आपने ई वे बिल जनरेट किया वो 3 दिन तक वैलिड रहेगा। आपको हर एक दिन मिलता है फॉर एवरी 200 किलोमीटर्स। तो अगर आपको वैलिडिटी निकालनी है, अगर आपको वैलिडिटी निकालनी है ई वे बिल की, तो 450 किलोमीटर डिवाइडेड बाय 200 किलोमीटर।
ये आपके पास 2.25 डेज आएगा, तो 2.25 डेज को आप राउंड ऑफ करके 3 डेज कर देंगे। अगर आप 450 किलोमीटर की जगह 970 किलोमीटर जा रहे होते तो उस केस में आपकी वैलिडिटी कितनी होती? 970 किलोमीटर आपको जाना है, एक दिन मिलता है 200 किलोमीटर के लिए, तो 970 डिवाइड बाय 200, 4.85, 4.85 को राउंड ऑफ कर दिया जाएगा 5 डेज। मतलब पार्ट ऑफ 200 को, पार्ट ऑफ 200 को कंप्लीट डे मान लिया जाएगा। तो 450 में आप कितने देखोगे? 200, 200 और 50। ये 200 के लिए एक दिन मिल गया आपको, ये 200 के लिए एक दिन मिल गया आपको, ये पार्ट ऑफ 200 है, ये पार्ट ऑफ 200 के लिए भी एक दिन मिल गया आपको। 970 किलोमीटर है तो 200, 200, 200, 200 और 170। 200 के लिए एक दिन, 200 के लिए एक दिन, 200 के लिए एक दिन, 200 के लिए एक दिन। 170 पार्ट ऑफ 200 है, इसके लिए भी एक दिन। तो टोटल आपके पास कितने हो गए? 5 डेज हो गए। अगर ओवर डायमेंशनल कार्गो है, ओवर डायमेंशनल कार्गो है तो ये धीरे धीरे चलता है, एक दिन में 20 किलोमीटर चलता है, एक दिन में 20 किलोमीटर। ओवर डायमेंशनल कार्गो धीरे धीरे चलता है, एक दिन में 20 किलोमीटर। तो अगर आपको वन डे मिलता है फॉर 20 किलोमीटर और पार्ट देयर ऑफ, 20 किलोमीटर और पार्ट देयर ऑफ, तो मान लो आपको अगर ट्रैवल करना है, आपको जो डिस्टेंस है वो ट्रैवल करना है, मान लो 970 किलोमीटर, 970 किलोमीटर, तो आपकी वैलिडिटी कितनी होगी? 970 डिवाइड बाय 20, 970 डिवाइड बाय 20, 48.5, 48.5 को राउंड ऑफ करके 49 डेज। अगर आपको ट्रैवल करना हो, मान लीजिए, मान लीजिए 245 किलोमीटर, 245 किलोमीटर, तो वैलिडिटी कितनी होगी? 245 डिवाइड बाय 20, 245 डिवाइड बाय 20, 12.25, 12.25 राउंड ऑफ होके हो जाएगा आपका 13 डेज। अगर आपका मल्टी डायमेंशनल शिपमेंट है, मल्टी मॉडल शिपमेंट है, मल्टी मॉडल शिपमेंट है जिसमें एटलीस्ट 1 लाख शिप ट्रांसपोर्टेशन है। मल्टी मॉडल शिपमेंट क्या होता है सर? मल्टी मॉडल शिपमेंट होता है जिसमें कुछ जर्नी, कुछ जर्नी, जैसे मान लो आप पॉइंट ए से पॉइंट बी, आप पॉइंट ए से पॉइंट बी बाय रोड आ रहे हो।
पॉइंट बी से पॉइंट बी से पॉइंट सी आप सी रूट से आ रहे हो, पॉइंट ए से point C, sorry point B से पॉइंट सी आप सी रूट से आ रहे हो, और पॉइंट सी से पॉइंट डी आप बाय एयर आ रहे हो। तो इसको क्या बोल दिया, मल्टी मॉडल शिपमेंट। इसमें एक से ज्यादा मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज हो रहे हैं, जिसमें एक से ज्यादा मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज होते हैं, जिसमें एटलीस्ट वन लेग, इसको बोलते हैं लेग, ए टू बी ये one leg, B to C ये दूसरी लेग, सी टू डी ये तीसरी लेग। तो इसमें at least one leg sea route से होनी चाहिए, बाय शिप होनी चाहिए। तो अगर आपने मल्टी मॉडल शिपमेंट करा है in which at least one leg involves transportation by ship, तो यहां पर भी आपको वन डे मिलता है फॉर एवरी ट्वेंटी किलोमीटर और पार्ट देयर ऑफ। अब मान लीजिए आप ए से डी जर्नी करते हो और ए से डी आठ सौ नब्बे किलोमीटर है, ए से डी आठ सौ नब्बे किलोमीटर है, तो आपके ई वे बिल की वैलिडिटी कितनी होगी? आपके ई वे बिल की वैलिडिटी कितनी होगी? eight ninety kilometres divide by twenty kilometre, eight ninety divide by twenty, forty four point five days. forty four point five days को राउंड ऑफ कर दिया जाएगा, वैलिडिटी हो जाएगी आपकी 45 डेज। तो अगर आप नॉर्मल कार्गो से आते हो, नॉर्मल कार्गो से आते हो तो आपको वन डे मिलता है फॉर एवरी 200 किलोमीटर। अगर आप ओवर डायमेंशनल कार्गो से आते हो तो आपको वन डे मिलता है फॉर एवरी 20 किलोमीटर्स। अगर आप मल्टी मॉडल शिपमेंट करते हो, मल्टी मॉडल शिपमेंट करते हो तो इस केस में आपको वन डे मिलता है फॉर एवरी 20 किलोमीटर और पार्ट देयर ऑफ। ठीक है, पार्ट देयर ऑफ तीनों में है। ठीक है जी। अब बात करते हैं सर, अब बात करते हैं सर कि आपका ये वैलिडिटी शुरू कब से होती है, आपकी वैलिडिटी शुरू कब से होती है, मतलब आपका पहला दिन कब माना जाता है, पहला दिन कब खत्म माना जाता है। अब मेरी बात ध्यान से सुनने वाली है। आपका फर्स्ट डे कंप्लीट होता है, आपका फर्स्ट डे कंप्लीट होता है मिडनाइट ऑफ नेक्स्ट डे। आपका फर्स्ट डे कंप्लीट होता है मिडनाइट ऑफ नेक्स्ट डे, मतलब मतलब आपने ई वे बिल जनरेट किया, आपने ई वे बिल जनरेट किया on tenth July twenty three at eleven A M, at eleven A M. तो आपका फर्स्ट डे कब कंप्लीट होगा? आपका फर्स्ट डे कंप्लीट माना जाएगा, आपका फर्स्ट डे कंप्लीट होगा ऑन ऑन 12 AM, 12 AM, या मैं ऐसे बोलूं आपका फर्स्ट डे कंप्लीट होगा 11:59 PM of the next day, 11:59 PM of the next day. तो आपका 11th जुलाई 23 को एट 11:59 PM आपका फर्स्ट डे कंप्लीट माना जाएगा। आपका फर्स्ट डे कम कंप्लीट होगा अगले दिन के रात के 12 बजे, अगले दिन के रात के 12 बजे आपका पहला दिन कंप्लीट होगा। तो मान लीजिए आपने जर्नी करनी है, मान लीजिए आपने जर्नी करनी है 390 किलोमीटर की, आपने जर्नी करनी है 1390 किलोमीटर की, आपने जर्नी करनी है 1390 किलोमीटर की नॉर्मल कार्गो से। आपने ईवे बिल जनरेट किया, आपने ईवे बिल जनरेट किया, आपने ईवे बिल जनरेट किया 4 जून 23 को, आपने ईवे बिल जनरेट किया 4 जून 23 को। आपको बताना है वैलिडिटी क्या है ऑफ ईवे बिल, आपको बताना है वैलिडिटी क्या है ऑफ द ईवे बिल। तो आपको सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा कितने दिन के लिए वैलिड है। 1390 डिवाइड बाय 200, 1390 डिवाइड बाय 200, 6.95, 6.95 मतलब 7 डेज के लिए वैलिड है। आपका फर्स्ट डे कब कंप्लीट होगा? आपका फर्स्ट डे कब कंप्लीट होगा सर? आपका फर्स्ट डे कंप्लीट होगा 5 जून 23 को रात को 11 बजे। आपने जिस दिन ईवे बिल जनरेट किया है उस दिन तो खत्म नहीं होगा ना। पहला दिन कब कंप्लीट माना जाएगा? पहला दिन कंप्लीट माना जाएगा 5 तारीख को रात को 11 बजे। मान लो आपने 4 जून को जनरेट किया शाम को 4 बजे, आपने 4 जून को जनरेट किया शाम को 4 बजे, तो आपका पहला दिन कंप्लीट माना जाएगा 5 जून को रात को ग्यारह बज के उनसठ मिनट। अब 5 पहला दिन हो गया, दूसरा दिन आपका, दूसरा दिन हो गया आपका 6, तीसरा दिन हो गया आपका 7, फिर 8, फिर 9, फिर 10, फिर 11। यानी कि आपका ये ईवे बिल वैलिड है, ये आपका ईवे बिल वैलिड है up to eleventh, eleventh June 23, up to, up to 11 June 23 till, till ग्यारह बज के उनसठ मिनट, टिल ग्यारह बज के उनसठ मिनट। ठीक है जी। तो जो ईवे बिल आज जनरेट हुआ है, जो ईवे बिल आज जनरेट हुआ है, तो 4 तारीख को अगर ईवे बिल जनरेट हुआ है, यहां पे ईवे बिल जनरेट हुआ है 4 तारीख को, तो पहला, पहला दिन कंप्लीट होगा 5 तारीख को रात को 12 बजे।
पांच तारीख को रात को बारह बजे, मिडनाइट ट्वेल्व, पांच तारीख को रात को बारह बजे आपका पहला दिन कंप्लीट होगा, ठीक है। तो पांच तारीख को रात को ग्यारह बजे टिल 11:59 PM, टिल 11:59 PM। अब यहां से आप सात दिन देख लो, पांच जून से आपके सात दिन हो गए ग्यारह जून, पांच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है, ये आपके सेवन डेज कंप्लीट हो जाए। इसके बाद आता है एक्सेप्टेंस और rejection of the e-way bill. जब ईवे बिल जनरेट होता है, जब ईवे बिल जनरेट होता है तो कम्युनिकेशन जाती है। जैसे मान लो अगर सप्लायर ने ईवे बिल जनरेट करा है, सप्लायर ने जनरेट करा है ईवे बिल, तो इंफॉर्मेशन जाएगी, कम्युनिकेशन जाएगी किसके पास? ईवे बिल जनरेट करेगा कहां पे? GST पोर्टल पे। GST पोर्टल पे इसने ईवे बिल जनरेट किया तो GST पोर्टल कम्युनिकेशन भेजेगा रिसिपिएंट को कि तुम्हारे नाम से ईवे बिल जनरेट हुआ है। जब ये ईवे बिल जनरेट करा जाएगा तो इसमें कंसाइनर का नाम, कंसाइनी का नाम सब कुछ आएगा ना। तो सर मान लो सप्लायर कंसाइनर है, सप्लायर ने ईवे बिल जनरेट किया तो सप्लायर ने बताया होगा ना रिसिपिएंट के बारे में कि रिसिपिएंट कौन है। तो मान लो अगर सप्लायर राजू है और रिसिपिएंट अगर श्याम है, तो राजू ने जब ईवे बिल जनरेट किया होगा तो रिसिपिएंट में श्याम का नाम बताया होगा। तो GST पोर्टल कम्युनिकेशन भेजती है श्याम को कि तुम्हारे नाम से एक ईवे बिल जनरेट करा है राजू ने, राजू बता रहा है कि वो तुमको माल बेच रहा है, तुम्हें इस ईवे बिल को एक्सेप्ट या रिजेक्ट करना होता है और तुम्हारे पास इसके लिए 72 आवर्स होते हैं। तुम 72 आवर्स में इसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हो। अगर तुम कोई भी एक्शन नहीं लेते, अगर तुम कोई भी एक्शन नहीं लेते तो यह मान लिया जाता है कि आपका ईवे बिल क्या हो चुका है, एक्सेप्ट हो चुका है। तो अगर आपके पास कम्युनिकेशन आती है GST पोर्टल से तो आपको बहत्तर घंटे 72 आवर्स दिए जाते हैं, या फिर बिफोर द डिलीवरी, या फिर बिफोर द डिलीवरी, दोनों में जो भी अर्लियर है। अब मान लो डिलीवरी एक ही दिन में हो गई, डिलीवरी एक ही दिन में हो गई, तो फिर 72 आवर्स किस काम के? तो आपको नॉर्मली 72 आवर्स दिए जाते हैं और बिफोर द डिलीवरी, और बिफोर द डिलीवरी आप इसे एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हो। अगर आप कोई भी एक्शन नहीं लेते तो यह माना जाता है कि आपने इस ईवे बिल को एक्सेप्ट कर लिया है। तो अगर श्याम के नाम पे ईवे बिल बना है तो श्याम को 72 आवर्स या फिर गुड्स की डिलीवरी होने से पहले इस ईवे बिल को या तो एक्सेप्ट करना है या तो रिजेक्ट करना है। अगर श्याम कोई भी एक्शन नहीं लेता तो यह माना जाएगा कि ईवे बिल उसने एक्सेप्ट कर लिया है, ठीक है।
इसके बाद डॉक्यूमेंट्स और devices to be carried by a person in charge of a conveyance. तो जो ट्रांसपोर्टर है उसे क्या करना पड़ेगा, उसे अपने साथ ई वे बिल लेकर चलना पड़ेगा, ये मस्ट है, ठीक है। Verification of documents and conveyance, रास्ते में अगर GST ऑफिसर मिलते हैं तो वो आपके कन्वेंस को रोक सकते हैं और उस कन्वेंस की चेकिंग वगैरह कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं कि जो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए वो डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं कि नहीं, और अगर उनको सही रिपोर्ट नहीं मिलती तो वो आपका कन्वेंस कॉन्फिस्केट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद inspection and verification of goods, वही पॉइंट कि वो आपका कन्वेंस को रोक कर आपके गुड्स वगैरह को इंस्पेक्ट कर सकते हैं। इसको केवल और केवल एक बार रीड कर लेना, यहां से आपसे इंस्टीट्यूट कुछ नहीं पूछेगा, इनको जस्ट एक बार रीड कर लेना, ठीक है मालिक। इसके बाद आता है कौन सी ऐसी सिचुएशंस हैं जहां पर ई वे बिल आपको जनरेट नहीं करना, कौन सी ऐसी सिचुएशन है जहां पर ई वे बिल आपको जनरेट नहीं करना, इसे भी आपको रीड करना पड़ेगा। सर जैसे आप किसी नॉन मोटराइज्ड कन्वेंस से गुड्स को लेकर जा रहे हो, बैलगाड़ी पे अगर गुड्स जा रहे हैं, बैलगाड़ी पे अगर गुड्स जा रहे हैं, या फिर हाथ से चलने वाली गाड़ी पे अगर गुड्स जा रहे हैं, तो भले गुड्स की कीमत कितनी भी हो, आपको वहां पे ई वे बिल जनरेट नहीं करना। अगर आप पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स लेकर जा रहे हो, अल्कोहलिक लिकर लेकर जा रहे हो, तो उस केस में भी आपको ई वे बिल जनरेट नहीं करना। वो चीजें जो सप्लाई नहीं मानी जाती स्केड्यूल 3 में, अगर आप उनका ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हो तो उस केस में भी आपको ई वे बिल जनरेट नहीं करना, ठीक है। अगर डिफेंस का सामान जा रहा है तो उस केस में आपको ई वे बिल जनरेट नहीं करना, ठीक है। इसके बाद एम्प्टी कार्गो जा रहे हैं तो उस केस में भी ई वे बिल जनरेट नहीं करना। इसको जस्ट एक बार आप रीड कर लेना, यहां से भी इंस्टीट्यूट आपसे कुछ भी नहीं पूछता है। ज्वेलरी वगैरह लेकर जा रहे हो तो उस केस में भी ई वे बिल जनरेट नहीं करना। आप करेंसी लेकर जा रहे हो उस केस में भी ई वे बिल जनरेट नहीं करना। पोस्टल बैगेज लेकर जा रहे हो उस केस में भी आपको ई वे बिल जनरेट नहीं करना। जस्ट एक बार रीड कर लेना, यहां से कुछ भी नहीं आने वाला। सर ई वे बिल से कहां से आता है? ई वे बिल की वैलिडिटी से क्वेश्चन आता है, इसको अच्छे से कर लेना, ठीक है। इसके बाद ई वे बिल में कंसाइनमेंट वैल्यू पे क्वेश्चन आता है, कंसाइनमेंट वैल्यू पे क्वेश्चन आता है कि ई वे बिल की रिक्वायरमेंट है कि नहीं, इसको अच्छे से कर लेना। बाकी और कुछ इसमें इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। जितनी चीजें आपके काम की थी मैंने तसल्ली पूर्वक आराम से विद एग्जाम्पल्स आप लोग को समझा दी हैं।